Hello everyone, a very good morning to all of you. Welcome to the Law Entrance channel of Adda247. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जो CLAT 2024 का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सबको मालूम है 3 दिसंबर 2023 को CLAT का पेपर है और बहुत कम समय बाकी है CLAT के पेपर में। और अभी तक CLAT का एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे ओपन है। 3 नवंबर CLAT एप्लीकेशन का लास्ट डेट है। तो आप में से जो भी यहाँ पे एस्पिरेंट हैं जिनका ट्वेल्थ हो चुका है या जो ट्वेल्थ में अभी हैं, तो आप सब लोग CLAT का फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि इसका जो काउंसलिंग है, इसका जो सेशन है वो अगले साल जुलाई 2024 से आप लोग का शुरू होगा। तो यहाँ पे जो भी एस्पिरेंट है, ये सेशन आप लोग का बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं यहाँ पे आप लोग की लीगल मेंटोर, Legal Reasoning का जितना भी टॉपिक आता है, जो भी आप लोग का सिलेबस है, आज सारे सिलेबस का यहाँ पे डिस्कशन होगा। और हम लोग यहाँ पे जो मेन मोटिव है मेरा पैसेज बेस्ड क्वेश्चन, जिससे कि बच्चे बहुत घबराते हैं, तो आज हम एक पैसेज, दो पैसेज, तीन पैसेज नहीं बल्कि बहुत सारे पैसेज हम लोग करेंगे आप लोग का Legal Reasoning. मैंने आपको पहले ही बोला है Legal Reasoning में अब जो आप लोग का मेन सब्जेक्ट है उसमें से क्वेश्चंस बहुत कम आते हैं, लेकिन जो आप लोग का अदर लीगल सब्जेक्ट्स है इसमें से क्वेश्चंस आप लोग के बहुत आते हैं। तो जो भी यहाँ पे मेरे एस्पिरेंट है सबको Nikkita Mam का गुड मॉर्निंग। तो चलिए, नवरातन चल रहा है, माँ अम्बे के आशीर्वाद से हम लोग अपना यहाँ पे सेशन यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं। ओके कामिनी, <coughs> सब लोग यहाँ पे रेडी हैं? तो फटाफट पहले सेशन को आप लोग शेयर कर दीजिए। सेशन को आप लोग अपने व्हाट्सएप, टेलीग्राम पे यहाँ पे शेयर कर दो। और एक आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, जैसा कि आप सब जानते हैं आप लोग का दशमी आने वाला है। सो इस उपलक्ष्य में यहाँ पे 80% का डिस्काउंट चल रहा है। तो अगर आप लोगों को CLAT का क्रैश कोर्स लेना है, क्रैश कोर्स मंडे से शुरू है, सेकेंड क्रैश कोर्स है, तो कॉन्सेप्ट को डिटेल में पढ़ना है, क्रैश कोर्स ले सकते हैं। जो 3 ईयर के बच्चे हैं जिनका बेसिक एम है CUET PG के थ्रू DU और BHU में जाना, तो आप लोग भी नेक्स्ट बैच ले सकते हैं जो कि आप लोग का 26 अक्टूबर से आ रहा है। तो यहाँ पे जितने भी एस्पिरेंट हैं, ये आप लोग का सेशन है। अगर आपको बैच कोई सा भी लेना है बेटा, तो आप लोग को सिर्फ कूपन कोड यहाँ पे यूज करना है Y391P।
Shall we start the session? तो चलिए सेशन को फटाफट शेयर करिएगा, सेशन को लाइक करिएगा और मेरे साथ पूरा छः घंटे तक आपको यहाँ पे बने रहना है। सबसे पहला, <clears throat> चाहे आप लोग कोई सा भी Legal Reasoning का एग्जाम देते हैं, चाहे CLAT का, एमएससीटी का भी डेट आ चुका है, सीयूईटी यूजी का डेट आ चुका है, सीयूईटी पीजी का डेट आ चुका है, कोई सा भी एग्जाम दो, ये आप लोग के लॉ के सब्जेक्ट्स हैं। बहुत ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए दिग्विजय, ठीक है। सो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स है बेटा, सबसे पहला आप लोगों का क्या है, और हर एक सब्जेक्ट का मैं बहुत क्रिस्प वे में आप लोगों के सामने कंटेंट लेके आई हूँ, उस कंटेंट को हम लोग पूरा पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग का आज का जो छः घंटे का प्लान है, सबसे पहले सारे सब्जेक्ट्स का हम लोग कंटेंट पढ़ेंगे, then we will focus on the passage based question, और आज हम लोग बहुत सारे पैसेज बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। <clears throat> देखिए, जो हम लोग का संविधान है, संविधान एक आप लोग का ऐसा बुक है ना, इसमें से किसी भी एग्जाम में आप लोगों का 60% बोला जाता है लीगल का सिलेबस आता है, और कॉन्स्टिट्यूशन में भी कौन सा इंपॉर्टेंट है ये सब हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। ओके सचिन, उसके बाद बेटा आप लोग का है लॉ ऑफ टॉट का subject, then law of contract, criminal law. Criminal law में आप लोग को बेसिकली पढ़ना होता है सिर्फ और सिर्फ आईपीसी। आईपीसी हम लोग का चेंज होने वाला है लेकिन विंटर सेशन के बाद, लेकिन आप लोगों के लिए जो CLAT 2024 के स्टूडेंट्स हैं, आप लोगों के लिए क्रिमिनल लॉ जो पुराना वाला है आप लोगों को उसी पे फोकस करना है। और लास्ट आप लोगों का अदर लीगल सब्जेक्ट है, तो मैं आप लोग को बोलूँगी आजकल 80% क्वेश्चन आप लोगों का अदर लीगल सब्जेक्ट से आता है, क्योंकि हम जानते हैं डे टू डे लाइफ में हमारे India में इतने सारे एक्ट हो रहे हैं, चाहे बच्चों से लेके चाहे वुमेन से लेके, तो इस एक्ट में डेली आप लोग का हर साल, हर आप लोग का दूसरे साल में नया एक्ट बनता है, तो उस नए एक्ट के ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, that is other legal subject, ठीक है। और उसके बाद आप लोग का अब वन बाय वन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला लॉ ऑफ टॉट होता क्या है, और बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये जितने भी आप लोग को कॉन्सेप्ट पढ़ाए जा रहे हैं सब आप लोग के फ्यूचर के एग्जाम में काम आएँगे। बिल्कुल बेटा, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स है, this is also important for the MSCT law aspirant, because MSCT में लॉ आता है, तो लॉ का जितना भी सिलेबस है सब यहाँ पे हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सबसे पहला टॉट। टॉट एक ऐसा सब्जेक्ट है क्लास जिसको हम क्या बोलते हैं, <coughs> दैट इज अनकोडिफाइड। जैसे जो आप लोग का कॉन्ट्रैक्ट होता है, आईपीसी होता है, इन सब में क्या होता है, सेक्शंस होते हैं, इनका बेयर एक्ट होता है। भाई बेयर एक्ट क्या होता है, जो हमारा पार्लियामेंट बनाता है, जिसमें हर एक चीज़ें आप लोगों की सिस्टमैटिक वाइज गिवन रहती हैं, राइट। तो जो टॉट है इसका कोई बेयर एक्ट नहीं है, टॉट में एक भी सेक्शन नहीं है। तो टॉट का जो लॉ का बुक है वो कहाँ से बना? टॉट का लॉ का बुक बना है इंग्लैंड के कॉमन लॉ से बना है। तो क्या मैंने बोला, इंग्लैंड का जो कॉमन लॉ है वहाँ से आप लोगों का टॉट का टॉपिक यहाँ पे लिया गया है। कॉमन लॉ क्या होता है? कॉमन लॉ इंग्लैंड में यूज होता था। इसका मतलब होता है <clears throat> जब किसी भी कस्टम को जो प्रैक्टिस के रूप में हम करते हैं, रीति रिवाज, जब ये आप लोगों का कस्टम लॉ बन जाता है, this is called common law. तो हमारे इंडिया में भी वो चीज़ अप्लाई होती है। किसी भी कस्टम को, सपोज हिंदू लॉ में आप लोगों का सप्तपदी था, सप्तपदी एक आप लोग का कस्टम था, लेकिन अब जाके आप लोगों का ये लॉ बन चुका है। तो यानी कि कॉमन लॉ जब जिसमें कस्टम्स फॉलो किए जाते हैं, जब कस्टम को लॉ में कन्वर्ट कर दिया जाता है, this is called what, common law. तो टॉट का ये थोड़ा सा स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो टॉट इज बेसिकली व्हाट, अगर मैं देखूँ तो टॉट सिविल रॉन्ग है। सिविल रॉन्ग का मतलब क्या होता है, जहाँ पे जो कोई सा भी केस होता है वो एक्स वर्सेस वाई का केस होता है। यानी कि जो आप लोग के सिविल मैटर होते हैं ना, टॉट में अधिकतर, I am not saying all, tort में अधिकतर जो आप लोगों के केसेस होते हैं वो पर्सन वर्सेस पर्सन होते हैं, क्योंकि इसको सिविल रॉन्ग बोला जाता है। और मैंने आपको पहले ही बताया है जो सिविल रॉन्ग होता है तीन चीज़ों से सिविल केसेस आते हैं, जड़, जोरू, ज़मीन। जड़ मतलब पैसा, भाई भाई के बीच पैसों का बंटवारा हो रहा है, लड़ाई हो गई, कोर्ट के पास गया मामला। जोरू बीवी, हस्बैंड वाइफ का मामला, और लास्ट इज ज़मीन, प्रॉपर्टी को लेके। तो सिविल मैटर आप लोगों का बेसिकली इन्हीं तीनों से अराइज होता है। तो ये आप लोगों का क्या है, टॉट एक सिविल रॉन्ग है। लेकिन जैसे टॉट में एक क्वेश्चन अराइज होता है, जो आप लोग का टॉट में सिविल रॉन्ग होता है, क्या उसमें इंसान का इंटेंशन होता है? जैसे जब मैं सपोज किसी का मर्डर करने जा रही हूँ, तो जब मैं मर्डर करने जा रही हूँ तो मेरा एक क्रिमिनल माइंड होगा ना कि मुझे उस पर्सन का मर्डर करना है। लेकिन टॉट में जब कोई भी क्राइम होता है तो याद रखिएगा जनरली इंटेंशन इज एब्सेंट।
क्या बोला मैंने? इंटेंशन आप लोगों का एब्सेंट होता है, लेकिन क्लास एक्सेप्शन हमेशा है। एक्सेप्शन का मतलब है टॉर्ट में कुछ कुछ ऐसे भी केसेस हैं जहाँ पे आप लोग का इंटेंशन होता है, जैसे assault, battery, false imprisonment etcetera. Is that okay? तो ये आप लोगों का टॉर्ट का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था कि टॉर्ट का लॉ का बुक होता क्या है, ठीक है। अब देखिए, अगर मैं असेंशियल पॉइंट्स की बात करूं टॉर्ट का, तो तीन असेंशियल पॉइंट्स होते हैं। किसी भी टॉर्ट में अराइज होने के लिए रॉन्गफुल एक्ट होना चाहिए, देन लीगल डैमेज होना चाहिए और लीगल रेमेडी होना चाहिए। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि टॉर्ट में मैं जितने भी आप लोगों के सामने ये रॉन्गफुल एक्ट लेके आई हूँ, हर रॉन्गफुल एक्ट में ये तीन असेंशियल पॉइंट्स होना बहुत ज़रूरी है। Is that okay? तो जैसे अर्चना, रॉन्गफुल एक्ट, भाई देखो टॉर्ट में बेसिकली क्या होता है, डिफेंडेंट होता है और प्लेंटिफ होता है। तो रॉन्गफुल एक्ट करता कौन है? रॉन्गफुल एक्ट आप लोगों का डिफेंडेंट करता है। किसके साथ करता है? प्लेंटिफ के साथ करता है। तो यानी कि जब प्लेंटिफ के साथ रॉन्गफुल एक्ट होता है तो केस कौन फाइल करेगा? Plaintiff. So plaintiff versus defendant. Defendant क्या करेगा? अपने आप को बचाएगा। तो अगर आप लोगों के लीगल फैक्ट में या आप लोगों के केस स्टडी में प्रिंसिपल और डिफेंडेंट आता है तो कंफ्यूज मत होना कि प्रिंसिपल, सॉरी, प्लेंटिफ का मतलब क्या होता है और डिफेंडेंट का मतलब क्या होता है। एमएससीटी में ये वाले बच्चों वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एमएससीटी में गन बेटा ये बच्चों वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। The person who file the case what, that is called plaintiff, and the person to whom we are filing the case that is called defendant. Okay, so plaintiff defendant. Legal damage किसके साथ हो रहा है? प्लेंटिफ के साथ। लीगल रेमेडी कौन मांगेगा? प्लेंटिफ मांगेगा। दैट्स इट। तो ये आप लोग का असेंशियल पॉइंट्स है। अब अगर मैं लीगल डैमेज बोलूं बेटा, तो लीगल डैमेज आप लोगों के दो तरह के होते हैं। सबसे पहला आप लोगों का है इंजूरिया साइन डैमनम और दूसरा है आप लोगों का डैमनम साइन इंजूरिया। जो स्टूडेंट यहाँ पे सिंसियरली क्लास अटेंड करेगा क्लास, ट्रस्ट मी कृष्ण बेटा, पूरा लीगल का एक एक कॉन्सेप्ट आपको मैं रिवाइज कराऊंगी, क्योंकि आज के बाद जैसा कि Nikkita Mam हमेशा से बोलते आ रही हैं, कॉन्सेप्ट लीगल का नहीं पढ़ना। कल से फुल फोकस्ड वे में आप लोगों को मॉक पेपर यहाँ पे देना है। दिन में अभी अक्टूबर खत्म होने वाला है, दो दो मॉक दीजिए और नवंबर में एक दिन में तीन मॉक पेपर आपको देना है, कैसे भी करके। जिसने ये बात मानी उसका सिलेक्शन डन है, और जो रटंत विद्या करता रहेगा नवंबर तक मॉक पेपर छुएगा नहीं। आप लोग अपना सिलेक्शन अभी से मत मानना।
Is that okay? तो यहाँ पे बेटा दो तरह का आप लोग का लीगल डैमेज होता है। इंजूरिया सैम डमनम, इसका फेमस केस क्या है आप लोग का, एस्पे वर्सेस वाइट। तो एस्पे वर्सेस वाइट में क्या होता है, इसको मैं वोटिंग केस से जाना जाता है। वोटिंग केस का मतलब एक पर्सन वोट देने जा रहा था, उसको वोट देने नहीं दिया गया, जिसको वोट देने जा रहा था वो पार्टी विन हो गया। इन दैट केस जो वोट देने जा रहा था उसका लीगल राइट वॉयलेट हुआ है, और अगर मेरा लीगल राइट वॉयलेट होता है I can file the case, I can file the case. तो टॉट में आपको मालूम है ना, हर एक आप लोगों का जो टॉपिक है उसके फेमस केस है, वो सब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। दूसरा क्या है, damnum sine injuria. So what is damnum sine injuria? Damage हुआ लेकिन कोई इंजरी नहीं हुआ। जैसे सबसे फेमस केस इसका ग्लाउचेस्टर ग्रामर स्कूल केस। एक स्कूल था, उसके सामने दूसरा स्कूल खुलता है, दूसरा स्कूल बहुत बेनिफिट कर रहा है जिससे कि पहले स्कूल को लॉस होता है, बट इस लॉस के लिए आपका पहला स्कूल केस फाइल नहीं कर सकता। क्यों? भाई मेरी प्रॉपर्टी है, मेरी मर्जी, मैं स्टूडेंट का फीस कितना भी रखूं। भाई बच्चे अगर तुम्हारे कोचिंग से, तुम्हारे स्कूल से मेरे स्कूल में आ रहे हैं तो ये तुम्हारी गलती है, तुम अच्छा अपना टीचर्स नहीं रखे होगे। सो इसमें लॉस खूब हो रहा है, फाइनेंशियल लॉस, लेकिन इस फाइनेंशियल लॉस के लिए जो आप लोग का स्कूल टू है दैट इज नॉट लायबल। तो ये क्या आप लोग का है, डैमनम साइन इंजूरिया। इसका famous case Gloucester grammar school case. Is that okay? उसके बाद क्लास ध्यान रखिएगा, आप लोग का टॉट में जो डैमेज होता है ना, जैसे प्लेंटिफ, देखो सिविल केसेस में क्या होता है, सिविल केसेस में जो पनिशमेंट मिलता है ना वो कोई जेल का सजा नहीं मिलता। सिविल केसेस में जो पनिशमेंट मिलता है आप लोगों का वो सिंपली क्या होता है, अनलिक्विडेटेड डैमेजेस होता है। तो डैमेजेस का मतलब क्या होता है, दैट इज कंपनसेशन। और जो टॉट में डैमेजेस होता है, क्योंकि टॉट भी आप लोग का बेसिकली सिविल रॉन्ग है, और सिविल रॉन्ग में हम क्या करते हैं, डैमेजेस का डिमांड करते हैं, कंपनसेशन का डिमांड करते हैं। टॉट में damages is not calculated, tort में डैमेजेस इज नॉट कैलकुलेटेड। जैसे शोर शराबा हो रहा है मेरे फ्लैट में, ऊपर जो साहिल है बारह महीने में बारह बर्थडे मनाता है, ओके, मुझे डिस्टर्बेंस हो रहा है, तो क्या इस डिस्टर्बेंस के लिए जब मैं केस फाइल करूंगी तो मैं क्या बोलूंगी, मुझे एक करोड़ चाहिए, मुझे पचास लाख चाहिए। तो टॉट में जो डैमेजेस होता है दैट इज अनलिक्विडेटेड, क्वेश्चन के फॉर्म में आ सकता है। तो what is unliquidated, that can not be calculated. Otherwise मैं कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाऊंगी, उन सब में आप लोगों का कैलकुलेटेड होता है।
Is that okay class? तो ये आप लोग का क्या है, this is your introduction of the what, this one. Okay, complete. Now what is strict and absolute liability? बहुत ध्यान से कंसंट्रेशन के साथ करिए, क्योंकि ये आगे के जो एक घंटा क्लास है सिर्फ कॉन्सेप्ट हम समझेंगे, उसके बाद हमारा क्वेश्चन का सिलसिला जारी होगा। ठीक है गन बेटा, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी और एब्सोल्यूट लायबिलिटी टॉट का बहुत फेमस टॉपिक जिसमें से क्वेश्चन आप लोग के आते हैं। मैं आपको ये भी बताऊंगी लास्ट में टॉट में इन टॉपिक्स में से किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों का। Is that okay? अब देखिए स्ट्रिक्ट लायबिलिटी क्या है आप लोग का, इसका फेमस केस है आप लोगों का व्हाट, रेलेंड वर्सेस फ्लेचर। और एब्सोल्यूट लायबिलिटी का फेमस केस क्या है, MC Mehta versus Union of India. और एक और फेमस केस है that is Bhopal gas tragedy. तो रेलेंड वर्सेस फ्लेचर में क्या होता है, एक वाटर रिजर्वियर डिफेंडेंट बनवाता है, वाटर रिजर्वियर का पानी जो है वो प्लेंटिफ के कोल माइन में चला जाता है जब कंप्लीट बन जाता है। अब प्लेंटिफ ने क्या किया, उसको रॉन्गफुल एक्ट हुआ ना, तो उसने क्या किया, डिफेंडेंट पे केस फाइल कर दिया। डिफेंडेंट पे केस फाइल कर दिया तो भाई जब मामला कोर्ट में गया, कोर्ट ने क्या बोला, कोर्ट ने बोला देखिए जो आप लोग का डिफेंडेंट था, डिफेंडेंट भाई साहब, आपने जो ये वाटर रिजर्वियर ओपन किया है ना, ये एक अननेचुरल लैंड में किया है। इस वाटर रिजर्वियर से आपका पानी एस्केप हुआ जिससे कि प्लेंटिफ का कोल माइन डैमेज हुआ। तो इन्हीं असेंशियल पॉइंट्स को लेके हमारा स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट बना। तो टॉट में आप लोगों के जितने भी टॉपिक्स हैं ना क्लास, ये सारे टॉपिक्स का फेमस केस है और इसी फेमस केस से आप लोगों का ये टॉट के टॉपिक्स अराइज हुए। Is that okay? तो यहाँ पे स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में रेलेंड वर्सेस फ्लेचर, और जब आप लोग का एब्सोल्यूट लायबिलिटी का बात आया, जैसे स्ट्रिक्ट में क्या होता है, स्ट्रिक्ट में आप लोगों के पांच एक्सेप्शंस हैं। स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में आप लोगों के पांच क्या है, एक्सेप्शंस है, ठीक है। लेकिन एब्सोल्यूट लायबिलिटी में एक भी एक्सेप्शन नहीं है, यानी कि स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में डिफेंडेंट चाहे तो अपने आप को बचा सकता है अगर वो पांच एक्सेप्शन को प्रूफ कर दे। वो पांच एक्सेप्शन मैं आप लोगों को यहाँ पे पढ़ाऊंगी, वो पांच एक्सेप्शन आप लोगों को मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगी, ठीक है। उसके बाद आप लोग का जो एब्सोल्यूट लायबिलिटी है, एब्सोल्यूट लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट हमारे इंडिया में अराइज हुआ। इंडिया में MC Mehta versus Union of India का केस अराइज हुआ, जिसको कि ओलियम गैस लीकेज के नाम से जाना जाता है। ओके, अब इस केस में क्या हुआ, ओलियम गैस लीक हुआ, कई सारे लोग मारे गए। स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में क्या था, प्लेंटिफ का सिर्फ कोल माइन बर्बाद हुआ था। तो जब कोर्ट ने, जब कोर्ट में ये ओलियम गैस लीकेज का, जिसको कि एमसी मेहता भी कहते हैं, जब ये केस अराइज हुआ तो कोर्ट ने क्या किया, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट रेफर किया।
लेकिन कोर्ट ने सोचा कि हमारे यहाँ तो इस केस में यार कई सारे लोग क्या हुए हैं, डैमेज हुए हैं, कई सारे लोगों को इंजरी हुआ है। सो, इस केस में क्या हुआ, कोर्ट ने एक नया लायबिलिटी अराइज किया, that is called absolute liability. और एब्सोल्यूट लायबिलिटी में आप लोगों का एक भी क्या है, not even a single exceptions are there जिससे कि डिफेंडेंट बच जाए। तो ये होता है दोनों में आप लोगों का basic difference. Is that okay? तो ये आप लोग का क्या है, एमसी मेहता। और भोपाल गैस आप लोग जानते ही हैं, one of the famous case of absolute liability. इस केस को हाईएस्ट कंपनसेशन अवार्ड केस से जाना जाता है। Is that okay? तो यहाँ पे भोपाल गैस में भाई 1984 की बात है, 2-3 दिसंबर, M I C gas, that is methyl isocyanide gas का लीकेज हुआ, जिससे बहुत सारे लोग मारे गए, मतलब ओलियम गैस से भी ज़्यादा। और इस गैस का इतना इफेक्ट पड़ा कि जो लोग, जो बच्चे पैदा भी हो रहे थे उनको भी ये चीज़ झेलना पड़ा। So this is what Bhopal gas tragedy case. Okay, now what is vicarious liability? Vicarious liability का मतलब होता है करे कोई भरे कोई। जैसे वाइकेरियस लायबिलिटी में मास्टर सर्वेंट, सर्वेंट की गलती का मास्टर लायबल, एजेंट की गलती का प्रिंसिपल लायबल। भाई जो एजेंट है, जो सर्वेंट है, वो अपने अपने मालिक के अंडर में काम कर रहे हैं और आपने मालिक के अंडर में काम किया, अगर कुछ भी इफेक्ट, कुछ भी इंजरी हुआ, दे आर लायबल, क्योंकि यही आप लोग का कॉन्सेप्ट है। इसका एक लीगल मैक्सिम है, कोई फैकेट पर नहीं, क्यों फैकेट पर एलियम फैकेट पर से। इसका मतलब क्या होता है, जो किसी के अंडर में काम करता है या जो किसी के डायरेक्शन में काम करता है, in that case the owner will be liable. Exactly flex वाइटी बेटा, बिल्कुल सही कहा आपने, ठीक है। तो ये आप लोगों का क्या है, वाइकेरियस लायबिलिटी। और वाइकेरियस लायबिलिटी में ध्यान दीजिएगा, हम स्टेट को भी या सेंटर को भी लायबल ठहरा सकते हैं अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 300 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। हमारा संविधान का आर्टिकल 300 बोलता है कि आप चाहें तो स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर या सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर क्या कर सकते हैं, केस फाइल कर सकते हैं। Is that okay? और इसमें आप लोगों का दो चीज़ है, स्टेट का सोवरेन फंक्शन और स्टेट का नॉन सोवरेन फंक्शन। बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों के बहुत इंपॉर्टेंट है। What is sovereign function? Sovereign function में आप लोगों का जो स्टेट होता है दैट इज नॉट लायबल, और नॉन सोवरेन में आप लोगों का जो स्टेट होता है दैट इज लायबल। सोवरेन फंक्शन का मतलब जैसे पीस या सिक्योरिटी बनाए रखने के लिए कुछ चीज़ करना, वॉर, ये सब चीज़ में अगर आपका गवर्नमेंट कुछ कर रहा है, कुछ अगर डैमेज हो गया, you can not file the case. लेकिन इन सब केस में नॉन सोवरेन फंक्शन का मतलब है सरकार की गाड़ी चल रही है, किसी को एयरपोर्ट पहुंचा रही है, या आर्मी के ट्रक से सब्जी जा रहा है, एक्सीडेंट हो गया, स्टेट इज लायबल। तो ये आप लोग का है। Is that okay? Now what is negligence? देखो बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आप लोगों के। Now what is negligence? बेटा नेग्लिजेंस का मतलब होता है लापरवाही, और नेग्लिजेंस का फेमस केस कौन सा है आप लोगों का? That is Donoghue versus Stevenson. इसको हम किस नाम से जानते हैं? That is also known as ginger beer case. क्या है आप लोग का? Ginger beer case. तो जिंजर बियर केस क्या था? पार्टी चल रही है, किसी एक बंदे के कैन में स्नेल आ गया और स्नेल क्या किया उसने, घटक लिया, पेट खराब हो गया, बीमारी हो गई। तो उस पर्सन ने क्या किया, जिसने पार्टी ऑर्गेनाइज किया था उस पे केस फाइल कर दिया, और जो पार्टी ऑर्गेनाइजर था उसने शॉपकीपर पे, और शॉपकीपर ने मैन्युफैक्चरिंग कंपनी पे। तो कोर्ट का डिसीजन क्या आया? The manufacturing company will be liable. देखिए ध्यान से, exactly that is Donoghue versus Stevenson. What is nuisance? Nuisance का फेमस केस कौन सा है आप लोगों का? आजान केस। मतलब हर का देखो फेमस केस है। न्यूसेंस भाई डिस्टर्बेंस। What is nuisance? किसी को डिस्टर्ब करना। भाई मैं अपने प्रॉपर्टी में बहुत आराम से रह रही हूँ, मेरे प्रॉपर्टी में किसी ने क्या किया, इंटरफेयर किया, नॉट फिजिकली, इनडायरेक्टली। जैसे कंपनी का धुआं आ रहा है, मेरे, मेरा पूरा जो मैं ऊपर कपड़े पसार रही हूँ गंदे हो रहे हैं, रेस्पिरेटरी डिजीज हो रही है उस धुएं के वजह से। मेरे घर के ऊपर कोई किसी ने डांस क्लास खोल दिया। So what is this? This is called nuisance. <coughs> अरे हाँ सचिन बेटा, रियल में, रियल में आप लोग का स्नेल आ गया था। एक बात ध्यान रखना, <laughs> जितने भी आप लोगों के फेमस केस होते हैं ना, केस का नाम जहाँ पे लिखती हूँ, ये सच्ची घटना पे आधारित है। बेटा लॉ में कोई चीज़ हवा में नहीं फेंकी जाती है। लॉ में जो भी आप लोगों के केस है ना, टू द पॉइंट, वो सब चीज़ें हुआ है यार, हुआ है वो सब चीज़ें। अर्चना बेटा, Donoghue versus Stevenson. Archana, it's a Donoghue versus Stevenson, that is a right name. Okay <coughs> चलिए, व्हाट इज डिफेमेशन? अच्छा, आजान केस में मालूम है ना क्या हुआ था आप लोग का? मस्जिद से माइक से, क्या है, मस्जिद में माइक से प्रेयर होता था, अजान प्रेयर, लोगों को डिस्टर्बेंस होता था। तो जब कोर्ट के पास मामला गया तो कोर्ट ने क्या बोला कि आप अपना प्रेयर गा सकते हो, लेकिन माइक इज नॉट कंपल्सरी। तो माइक को बंद करवाया गया।
ठीक है, माइक को बंद करवाया गया। डिफेमेशन का मतलब क्या होता है? किसी का रेपुटेशन डाउन करना, that is called what? Defamation. Okay, trespass का मतलब क्या होता है? किसी के प्रॉपर्टी में फिजिकली इंटरफेयर करना, that is called what? Trespass. Physically interfere करना। ट्रेसपास आप लोगों का ये जो आप देख रहे हैं ये आप लोगों के ट्रेसपास के टाइप्स हैं। जैसे ट्रेसपास टू लैंड होता है, ट्रेसपास टू गुड्स होता है और ट्रेसपास टू पर्सन भी होता है। तो ट्रेसपास टू पर्सन में असॉल्ट का मतलब क्या होता है? किसी को धमकाना, that is called assault. किसी को पंच करना, that is called battery. तो असॉल्ट बैटरी में बेसिक डिफरेंस क्या है? असॉल्ट मतलब हम डर पैदा कर रहे हैं और बैटरी हम उस पर फिजिकली हमला कर रहे हैं। And what is false imprisonment? किसी को गलत तरीके से कैद करना, that is called false imprisonment. Is that okay? तो ये आप लोग का डिफेमेशन का केस है। अगर आप लोगों ने आईपीसी पढ़ा है तो आईपीसी में trespass, assault, battery, false imprisonment, conspiracy, defamation, nuisance, negligence, ये सब टॉपिक आप लोगों के आईपीसी में भी कवर होता है। तो टॉट में जितने भी केसेस हैं, सिविल भी हैं और आईपीसी के अंतर्गत क्रिमिनल भी है। आपकी मर्जी आप कहाँ पे केस फाइल करते हो। एग्जैक्टली, ठीक है, आपकी मर्जी आप कहाँ पे केस फाइल करते हो। So this is your cons, this one, okay. उसके बाद क्लास <clears throat> फॉल्स इम्प्रिजनमेंट, किसी को कैद करना। What is conspiracy? Conspiracy का मतलब होता है जब दो या दो से अधिक पर्सन किसी इलीगल एक्ट को करने के लिए कोई प्लानिंग करते हैं, कोई एग्रीमेंट बनाते हैं, दैट इज कॉल्ड कॉन्स्पिरेसी। तो कॉन्स्पिरेसी आप लोगों का हिंदी में इसको षड्यंत्र बोलते हैं। तो ये आप लोगों का सिविल रॉन्ग भी है और क्रिमिनल रॉन्ग भी है। What is nervous shock? कोई <coughs> चीज देख के शॉक्ड होना, जिससे कि हमारे जो इंटरनल सब जो चीज़ें हैं, जैसे अचानक से ब्लड प्रेशर बढ़ गया वो न्यूज़, वो न्यूज़ सुन के या कोई चीज़ देख के, और इस चीज़ के लिए डिफेंडेंट लायबल है। डिफेंडेंट गाड़ी चला रहा है, अचानक से एक्सीडेंट हो गया, खिड़की से देख लिया किसी लेडी ने, उसके लिए नॉट लायबल। भाई लेडी कमज़ोर है, उसने देखा और बेहोश हो गई, बट जिस एक्ट से प्लेंटिफ इफेक्ट हो रहा है और डिफेंडेंट की गलती है, that is called nervous shock, that is called nervous shock. और आप लोग का लास्ट में क्या है, लास्ट में आप लोग का टॉपिक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये जो टॉपिक है आप लोगों का, ये आप लोगों का CLAT के एग्जाम में आ चुका है। जनरल डिफेंस का मतलब होता है ये बेसिकली डिफेंडेंट के लिए बनाया गया है, डिफेंडेंट अपने आप को कैसे बचा सकता है। तो इसमें आप लोगों के कई सारे पॉइंट हैं, जिसमें से पहला point that is very important, volenti not fit injuria. क्या बोला मैंने? देखो, it's a volenti not fit injuria. इसका मतलब क्या है? इसको वन वर्ड याद करो, कंसर्न। किसी भी काम में अगर प्लेंटिफ ने कंसर्ट दिया है और उसके साथ रॉन्गफुल एक्ट हो रहा है, so in that case the defendant will be not liable. जैसे बेस्ट एग्जाम्पल आप लोगों का क्रिकेट मैच है। क्रिकेट मैच देखने जाते हो, विराट कोहली आजकल बहुत सिक्स फोर मार रहा है, विराट कोहली ने सिक्स मारा और आँख प्लेंटिफ का फूट गया। In that case the plaintiff can not file the case on Virat Kohli. Why? Because this legal maxim will apply. That's great. ठीक है, तो ये आप लोग का क्या है, ये आप लोगों का जनरल डिफेंस है। तो जनरल डिफेंस में सुन लीजिए, volenti not fit injuria, inevitable accident, ऐसा एक्सीडेंट जिसको रोक नहीं सकते, नेसेसिटी, जरूरत पड़ने पे बड़े हार्म को बचाने के लिए हम छोटा हार्म कर सकते हैं, स्टेचुरी अथॉरिटी, गवर्नमेंट का ऑर्डर मिला है, प्लेंटिफ खुद ने गलती की है, ठीक है, तो और एक्ट ऑफ गॉड, ये सब क्या है आप लोगों की, ये सब टॉपिक जनरल डिफेंस के टॉपिक है, जिसमें अगर डिफेंडेंट ने इसमें से कोई सा भी एक टॉपिक प्रूफ कर दिया, वो अपने आप को बचा सकता है। एग्जैक्टली, ठीक है बेटा। नर्वस शॉक का सिंपल क्या मतलब होता है? देखो, नर्वस शॉक आप लोग को समझ में नहीं आया। Nervous shock is basically what, किसी चीज को देख के सदमा नहीं लगता है, सदमा, that is called nervous shock. जैसे और एग्जाम्पल सुनो, भीड़ भाड़ है, एक लेडी सब्जी ले रही है, उसका पाँच साल का बच्चा है, वो भी सब्जी लेने आया है, लेडी सब्जी ले रही है, उसके अपोजिट साइड एक्सीडेंट होता है, भ्राम सी आवाज आती है, वो आवाज सुन के लेडी बिल्कुल चौंकती है, देखती है एक्सीडेंट और वहीं पे बेहोश हो जाती है। मतलब एक्सीडेंट वहाँ हुआ और लेडी उस चीज को देख के बिल्कुल शॉक्ड हो गई और काफी सारी लेडी थी वो सब के सब बेहोश हो गई। This is nervous shock, but in that case जिसने एक्सीडेंट किया है वो लायबल नहीं होगा, क्योंकि जिसने एक्सीडेंट किया है प्रतिभा, क्या ये एक्सीडेंट डिफेंडेंट ने प्लेंटिफ को देख के किया है? भाई एक्सीडेंट इनका हो गया, तुम लोग बेहोश हो गई, in that case defendant is not liable. लेकिन नर्वस शॉक तो हुआ। तो नर्वस शॉक में देखा जाता है कि डिफेंडेंट और प्लेंटिफ का क्या एक तरह का मतलब प्रॉक्सिमिटी है। इसमें डिफेंडेंट अगर भाई जानता है प्लेंटिफ को, सपोज डिफेंडेंट गया, मजाक में बोला कि आपके हस्बैंड का एक्सीडेंट हो गया, लड़की मतलब बीवी सुन के shocked, BP high, heart attack आ गया, mini heart attack. In that case defendant is liable for the nervous shock. <clears throat> In that case the defendant is liable for the nervous shock. That's it. बिल्कुल बेटा कामनी, बिल्कुल। मैम आप भी होते हो क्या शॉक? जब नर्वस शॉक होगा अपने आप मालूम चल जाएगा प्रैक्टिकली। तो ये जो प्रैंक वाला केस था ना, इसमें defendant is liable for the nervous shock. Is that okay? Now next contract, बहुत ध्यान से सुनिए। टॉट हम लोगों का सारा टॉपिक फिनिश, किसी को कोई डाउट टॉट में? और अभी तो बस ट्रेलर है, अभी पिक्चर बाकी है। जब हम पैसेज बेस्ड क्वेश्चन करेंगे तब हमें और मजा आएगा। जल्दी बताइए डॉली बेटा, वॉलेंट्री नॉट फिट इंजूरिया का मतलब होता है जो प्लेंटिफ जिस एक्ट में कंसर्ट दे देता है और अगर कुछ डैमेज हुआ तो हम प्लेंट, हम डिफेंडेंट पे केस फाइल नहीं कर सकते। That's it. तो ये आप लोगों का टॉट का आप लोगों का सिंपल सा सारा टॉपिक हमने कवर कर दिया। CLAT में क्या क्वेश्चन आ चुका है मैंने आप लोगों को हाईलाइट कर दिया था। बिल्कुल ठीक है बेटा, जरा सेशन को, सेशन को फटाफट लाइक कर दीजिए। और आज तो पूरा दिन भर मेरे साथ बैठना है आप लोग को, शाम में यहाँ से जाना है। सेशन को फटाफट लाइक कर दीजिए और सेशन को शेयर करिए जितना पॉसिबल हो सके। अब देखिए class, law of contract. Contract तो मैं आप लोगों को दो स्लाइड में समझा दूँगी, टॉट एक स्लाइड लगा। आ, प्रवेश बेटा, एक्ट ऑफ गॉड का मतलब होता है भगवान की गलती। मतलब देखो, मैंने एक तालाब बनाया, तालाब में मिनिमम पानी सपोज दस मिलीमीटर तक है, कैपेसिटी वहीं तक है, ठीक है। अब अचानक से इतना घनघोर बारिश आया जिससे मेरा जो तालाब था उसका लेवल और एक्सट्रीम हो गया, जिससे पानी बहा और प्लेंटिफ के सारे घर डूब गए। खूब सारे प्लेंटिफ रहते थे। इन that case जिसका तालाब है आप उस पर केस फाइल नहीं कर सकते, जिसका तालाब है आप उस पर केस फाइल नहीं कर सकते, क्योंकि एक्ट ऑफ गॉड है। तो जितना भी नेचुरल क्लैमिटी होता है ना बेटा, आप डिफेंडेंट पे केस फाइल नहीं कर सकते, भगवान पे करिए, मतलब भगवान पे भी करोगे, the government, the government will pay you the compensation. Exactly, ठीक है, बढ़िया जी। अब देखिए what is law of contract. Law of contract आप लोग का दूसरा टॉपिक, चुटकी में आप लोगों का देखो कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली आप लोगों का ना इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट दो पार्ट में डिवाइड है। सबसे पहला आप लोगों का है that is general principle of contract, बहुत ध्यान से सुनिएगा कॉन्ट्रैक्ट। और दूसरा क्या है आप लोगों का, that is special principle of contract. दो तरह का कॉन्ट्रैक्ट। जो जनरल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है वन टू सेवेंटी फाइव है और स्पेशल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट 124 से 238 सेक्शन तक है। ध्यान से देखिए, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपसे बोलूं आप लोगों के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या मैम इंपॉर्टेंट है, तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों का ये इंपॉर्टेंट है। What is this? General principle of contract. Questions आप लोगों के सिर्फ और सिर्फ इसमें से बनते हैं, लेकिन मैं आपको स्पेशल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के भी सिर्फ मीनिंग समझाऊंगी कि स्पेशल प्रिंसिपल में होता क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे क्लास जो जनरल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है इसको अभी मैं नेक्स्ट स्लाइड में समझाऊंगी। जर्नल, जर्नल चीजें क्या-क्या चीजें मिलती हैं जिससे कॉन्ट्रैक्ट बनता है, और स्पेशल का मतलब कुछ स्पेशल चीज है जो हमें पढ़ना है। इसमें हमें पाँच टॉपिक्स को पढ़ना है, मैं आपको बताऊंगी। अब क्वेश्चन राइज होता है मैम 76 से लेकर 123 सेक्शन कहाँ पे है, और मैम 239 से लेकर 266 सेक्शन कहाँ है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में जब आप लोग का ये 1872 में बना कॉन्ट्रैक्ट प्रीतम बेटा, तो यहाँ पे ना 266 सेक्शंस थे, तो कॉन्ट्रैक्ट के दो पार्ट रिमूव हुए, जिसमें से ये पार्ट आप लोग का 7 था और ये आप लोग का 11 चैप्टर, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट में टोटल 11 चैप्टर थे, उन 11 चैप्टर में से दो चैप्टर हट गए। तो ये जो सेवेंथ चैप्टर हटा, इस ये क्या बना? Sales of good act. क्या बना क्लास आप लोग का? Sales of good act. और जो आप लोग का इलेवेंथ चैप्टर हटा वो क्या बना? Partnership act. This is very important, this is very very much important. दो चैप्टर रिमूव हुए कॉन्ट्रैक्ट से, ये आप लोगों का may be for MSCT question आ जाए, क्या पता CLAT में ये क्वेश्चन आ जाए कि ये दोनों एक्ट क्यों हटे, क्योंकि CLAT में आप लोगों का कुछ भी पैराग्राफ बना सकते हैं, क्या पता इस चीज का पैराग्राफ बन जाए। एग्जैक्टली, समझ में आ गया? तो ये दोनों आप लोगों का एक्ट रिमूव किया गया। तो चलिए जी, अब हम मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ जनरल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। तो जनरल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ना, कॉन्ट्रैक्ट एक ऐसा टॉपिक है जो आप लोग अपने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ेंगे। कॉन्ट्रैक्ट एक ऐसा लॉ का बुक है, टॉर्ट, कॉन्ट्रैक्ट, आईपीसी, कॉन्स्टिट्यूशन, ये चारों सब्जेक्ट आप लोग अपने एलएलबी के फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ेंगे। तो आप लोगों ने तो ये सब चीज़ अभी पढ़ लिया है, तो एटलीस्ट फर्स्ट सेमेस्टर में जाके मस्ती करना आप लोग। समझ में आ गया? हाँ बिल्कुल स्मृति, मैं आप लोगों के मैसेज देख रही हूँ। गुण बेटा, अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन में होता है। यहाँ पे जो चेंज किया गया, मैंने क्या बोला, 1930 में सोगा एक्ट बना और 1932 में पार्टनरशिप एक्ट बना। अमेंडमेंट वर्ड यूज होता है सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। यहाँ पे सिर्फ ईयर याद करो, किस ईयर में नया एक्ट बना आपका।
बिल्कुल बेटा, गुंजाल बेटा, जेएमआई, एएमयू, हर के लिए ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गया? बहुत बढ़िया। अब देखो क्लास, मैंने क्या बोला था, जनरल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में हमें क्या पढ़ना है। मैं एक आपको फॉर्मूला बता रही हूँ कॉन्ट्रैक्ट का। इस फॉर्मूले को ना दिमाग में बिल्कुल फिट करके रखना। क्या करना, दिमाग में फिट करके रखना। देखो क्या फॉर्मूला है, पहले फॉर्मूला पढ़ेंगे। Offer plus acceptance is equal to promise. Promise को लीगल टर्म में बोलते हैं एग्रीमेंट। जब इस एग्रीमेंट में लॉ इन्फोर्स होता है, this is called contract. Class, ये कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मूला याद कर लो, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट का जो फॉर्मूला है ना, जनरल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में इसी फॉर्मूले के वर्ड्स के चैप्टर हैं। ऑफर का चैप्टर, एक्सेप्टेंस का चैप्टर, एग्रीमेंट का chapter, types of contract etcetera. तो इसीलिए ये जो फॉर्मूला है, मैं फॉर्मूले को एक एग्जाम्पल के साथ समझाऊँगी, उसके बाद हम इसके असेंशियल फीचर्स पढ़ेंगे। तो सबसे पहला ऑफर, Nikkita Mam गई मूवी देखने। कौन सी मूवी लगी अभी? मूवी का नाम बोल दो कोई, कौन सी मूवी लगी है क्लास? अभी तक तो हमने कोई मूवी नहीं देखी। फुकरे मान लो, फुकरे लगी थी ना। हाँ, Nikkita Mam गई मूवी देखने, फुकरे, राइट। मैम ने ऑफर किया मुझे टिकट दे दीजिए। मूवी वाला चलो भाई फ्लॉप मूवी को कोई तो देखने आया <laughs> तो मूवी थिएटर वाले ने एक्सेप्ट कर लिया। Nikkita Mam ने ऑफर किया, देखो भाई Nikkita Mam ने ऑफर, ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया। क्या बन गया? इसको बोलते हैं प्रॉमिस। जब ऑफर एक्सेप्ट होता है that is called promise. Nikkita Mam खुश और मूवी थिएटर भी खुश, चलो हजार रुपए आ गए मेरे पास। इस प्रॉमिस को लॉ के टर्म में क्या बोलते हैं? एग्रीमेंट। एग्रीमेंट बोलते हैं। Offer plus acceptance is equal to promise बोलो या तो एग्रीमेंट बोलो। प्रॉमिस एक लेमैन के भाषा में बोलेंगे, भाई हम लोग अब लीगल स्टूडेंट्स हैं, हम लोग क्या बोलेंगे? एग्रीमेंट। ध्यान रखना एग्रीमेंट सोशल भी होते हैं। सोशल एग्रीमेंट मतलब जैसे रिचा ने प्रपोज किया किसी को, ठीक है, रिचा, रिचा ने ऑफर किया विल यू मैरी मी, लड़के ने तुरंत हाँ बोल दिया, एक्सेप्ट कर दिया, दैट इज कॉल्ड प्रॉमिस। लेकिन ये सारे प्रॉमिस टूटते भी हैं, रोते भी हैं आगे, एटसेट्रा, राइट ना। या तो एक हस्बैंड ने अपनी बीवी से बोला कि चलो आज शाम में मूवी देखने चलेंगे, बीवी बहुत खुश हो गई, शाम में हस्बैंड देखा तो टिकट ही नहीं लाया, तो क्या बीवी केस फाइल करेगी अपने हस्बैंड पे? नहीं। So what is this? This is social agreement, मतलब सोशल प्रॉमिस।
डोमेस्टिक प्रॉमिस, इसमें हम केस फाइल नहीं करेंगे। लेकिन मूवी वाले में Nikkita Mam ने टिकट लिया, अब जब Nikkita Mam बैठने गई, मुझे बैठने का जगह नहीं मिला, मुझे बैठने का जगह नहीं मिला। So in that case what will happen? In that case I have a right to file the case. तो Nikkita Mam क्या करेंगी? <laughs> Nikkita Mam केस फाइल करेंगी। तो व्हाट इज लॉ एनफोर्समेंट? ऐसा एग्रीमेंट, कैसा एग्रीमेंट? लीगल एग्रीमेंट। ऐसा लीगल एग्रीमेंट जिसमें एक पार्टी केस फाइल कर सकता है, this is called contract. This is called what class? Contract. क्योंकि इस कॉन्ट्रैक्ट में ना क्लास दोनों पार्टी ने कुछ ना कुछ आपस में लिया दिया है। जैसे Nikkita Mam को मूवी देखने को मिल रहा है और मूवी थिएटर वाले को पैसे मिल रहे हैं, दोनों पार्टी से कुछ ना कुछ है। तभी तो मान लीजिए Nikkita Mam बोल रही हैं कि भैया प्लीज मुझे मूवी देखने दो, तीन घंटे बाद मेरी फैमिली आएगी वो आपको पैसे दे देगी, ठीक है। Nikkita Mam को अलाउ कर दिया, लेकिन मैम मूवी देख के आई, पैसे दिया नहीं मैम ने, तो मूवी थिएटर भी मुझसे पैसे निकलवा के रहेगा। तो मतलब दोनों पार्टी के पास राइट है केस फाइल करने का। तो what is law enforcement? Law enforcement का मतलब होता है इन्फोर्स करना, अपना राइट को इन्फोर्स करना कोर्ट के सामने। That's it. मैम फिर तो अपनी गर्लफ्रेंड को प्रॉमिस की जगह एग्रीमेंट करना पड़ेगा अब से। चिरंजीवी, अब ये क्वेश्चन में काफी बच्चे बोलते हैं कि मैम ब्रेकअप, मैम हम जब प्यार में रहते हैं तो खूब सारे गिफ्ट देते हैं, ब्रेकअप हो गया <laughs> मतलब कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो गया, तो क्या गर्लफ्रेंड से मांगोगे गिफ्ट अपने? नहीं। This is social agreement, this is social agreement. समझ में आ गया? तो ये सब जो चीजें आप लोग करते हो ना, सोशल चीजें करते हो, डोमेस्टिक चीजें करते हो, पुलिस के पास भी गए ना कि सर मेरा ब्रेकअप हो गया, मुझे अपने गिफ्ट चाहिए, मारेगी तुम लोग को पुलिस। तो इसीलिए कॉन्ट्रैक्ट में हमेशा ध्यान रखिएगा, ये फॉर्मूला है और इसी फॉर्मूले के सारे वर्ड्स का आप लोगों का चैप्टर है। और कॉन्ट्रैक्ट को ना एलएलबी में दो सेमेस्टर में पढ़ाया जाएगा। सबसे पहले सेमेस्टर में general principle of contract, second semester में स्पेशल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। बताइए किसी को कोई डाउट इस फॉर्मूले में? किसी को कोई डाउट क्लास इस फॉर्मूले में? जल्दी बताइए। किसी को कोई डाउट इस फॉर्मूले में? जल्दी बता दो। किसी को कोई डाउट? <clears throat> समझ में आ गया? अब इस फॉर्मूले से क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से आते हैं मैं सब आपको बताऊंगी। <clears throat> अच्छा शमशेरा, ठीक है, मैं तुम्हारी बात पूरा पार्लियामेंट तक पहुंचाऊंगी। ठीक है शमशेरा, तुम्हारी बात मैं पार्लियामेंट तक पहुंचाऊंगी। क्लास देखिए ध्यान से, सेक्शन 10 है ना of Indian contract, that is very very much important. Class, section 10 of the Indian contract is very very much important, which talks about the essential points of valid contract. क्या बोला मैंने? Section 10 talks about the essential points of valid contract. तो एक एक पॉइंट्स को हमें समझना बहुत जरूरी है। सो, आसमा, ट्रिगल बॉस, बलजीत बेटा ध्यान से देखिए, किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में क्या Nikkita Mam अपने आप से कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हैं? नहीं। तो हर कॉन्ट्रैक्ट में बेटा दो पार्टी होना जरूरी है। दो पार्टी, ये डिस्को वाला पार्टी नहीं है। Party means the person of the case. तो यहाँ पे क्लास आप लोग का जो पार्टी ऑफर करता है उसको ऑफरर बोला जाता है, और जिसके साथ ऑफर किया दैट इज कॉल्ड ऑफरी। ध्यान से देखिए, second one is intention to create legal relationship. Girlfriend boyfriend वाला मामला, हस्बैंड वाइफ वाला मामला, हम लोगों का बिल्कुल इंटेंशन नहीं रहता कि हम एक दूसरे पे केस फाइल करें, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट में मूवी देखने जाना, आप लोग पेड बैच लेते हो, लीगल रिलेशनशिप क्रिएट होना चाहिए। लीगल रिलेशनशिप क्रिएट आप लोगों का होना चाहिए, तब जाके वो कॉन्ट्रैक्ट कहलाएगा। जो सेक्शन 10 है ना इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, that is a backbone of Indian contract act. So अगर किसी इंसान का बैकबोन टूट जाए, लड़खड़ाने लगेगा। सो, इसी तरह यहाँ भी आप लोगों का जो लीगल रिलेशनशिप है ये क्या है? ऐसा रिलेशनशिप जिसमें हम एक दूसरे पे केस फाइल कर सकते हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट में ये चीज होना जरूरी है। Okay Prerna, fulfilment of legal formalities, legal formalities fulfil होंगी बिल्कुल। अगर मैं शॉप से एक टीवी खरीदती हूँ तो क्या टीवी वो मुझे वर्बली दे देगा? नहीं। टीवी जब मैं खरीदूंगी प्रॉपर स्लिप देगा, मुझे वारंटी कार्ड देगा। What is this? This is legal formalities. तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में लीगल फॉर्मेलिटीज करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Legal formalities. Certainty of the meaning. What is certainty? Exact चीजें। जैसे अगर मैं किसी शॉप से बोलूं कि मुझे 100 लीटर ऑयल देना, शॉपकीपर बोलेगा कौन सा ऑयल? तो ये जो मेरा ऑफर है ना, दैट इज नॉट कंप्लीट। लेकिन अगर मैंने बोला कि भैया मुझे 100 लीटर केरोसिन ऑयल देना, now my offer is certain, that is a clear. तो कॉन्ट्रैक्ट हमेशा क्लियर होना चाहिए।
Okay, then possibility of performance. किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में चीजें पॉसिबल होनी चाहिए। अगर मैंने ऑफर किया कि तुम अगर चाँद को टच करके आ जाओगे, I will give you 1 crore rupees, क्या ये पॉसिबल है contract? The answer is no. So जब चीजें पॉसिबल नहीं है, that can not be converted into the legal contract. ठीक है, उसके बाद एग्रीमेंट। हर एक कॉन्ट्रैक्ट में पहले एग्रीमेंट होता है, एग्रीमेंट के बाद ही आप लोग का आगे कॉन्ट्रैक्ट बनता है, ये हमने पढ़ चुका है। What is free consent? Free consent का मतलब है अगर मैं किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करने जा रही हूँ तो बंदूक के नोक पे अगर कोई मुझसे कॉन्ट्रैक्ट करा रहा है, this is not called contract. अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करने जा रही हूँ, it should be free consent. ठीक है, जैसे फ्री कंसेंट में same thing in the same sense. इसका लीगल मैक्सिम क्या है? Consensus ad idem. Competence of party, contract में जो पार्टीज होती हैं, Nikkita Mam हो गई, मूवी थिएटर प्लस 18 है, साउंड माइंड है and not disqualified by law, that is called competence of party. What is lawful consideration? Lawful consideration का मतलब होता है, what is consideration? Something for something. तो जो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, अगर मैं कुछ चीज दे रही हूँ, अपोजिट पार्टी भी कोई चीज दे रहा है, तो वो लॉफुल होना चाहिए। एग्जैक्टली। लीगल ऑब्जेक्ट, कॉन्ट्रैक्ट में मेरा ऑब्जेक्ट लीगल होना चाहिए and not expressly declare to be void, void declare नहीं होना चाहिए। तो ये आप लोग का one of the most important point for the valid contract. किसी को कोई डाउट यहाँ पे जल्दी बताइए, किसी को कोई डाउट यहाँ पे? अब तुम्हारा CLAT में क्या-क्या क्वेश्चन आ चुका है ये मैं जरा हाईलाइट कर देती हूँ। CLAT में आप लोगों का जो क्वेश्चन आया है, एक तो यहां से आया है फ्री कंसेंट, ठीक है, फ्री कंसेंट में आप लोग का मिसरिप्रेजेंटेशन, फ्रॉड, इससे क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, और तो कुछ नहीं, that's it. This is important, this is important. Archana बेटा सेकेंड पॉइंट है लीगल रिलेशनशिप क्रिएट होना चाहिए। हस्बैंड वाइफ वादा करते हैं नहीं निभाते, हम केस फाइल नहीं कर सकते। जिस एग्रीमेंट में दोनों पार्टी में से किसी एक के पास या दोनों के पास राइट है केस फाइल करने का, वही हमारा कॉन्ट्रैक्ट कहलाएगा आगे चलकर। And this is legal formalities. बेटा अगर आप कोई ड्रेस खरीदते हो दुकान से तो लीगल फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करते हो ना, जैसे आपने पैसे दिए, उसने रसीद दिया, ये सब लीगल फॉर्मेलिटीज होती है, रसीद में सब कुछ लिखा रहता है, that is called legal formalities.
ठीक है, चलिए जी, किसी को कोई डाउट यहाँ पे क्लास जल्दी बताइए। किसी को यहाँ पे essential points of valid contract में किसी को कोई डाउट यहाँ पे जल्दी बताओ, any doubt? Yes yes yes, बिल्कुल Sachin, hundred percent, hundred percent, hundred percent that is come in the all exams. ठीक है, चलिए उसके बाद क्लास आप लोग का स्पेशल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है। बच्चे काफी घबराते हैं लेकिन ये कुछ है ही नहीं। This is I think one of the most easiest part of the Indian Contract Act. अब ध्यान से सुनिए क्या चीज है आप लोग का। What is contract of indemnity? अपने अपने पापा से पूछिएगा, पापा आपने गाड़ी का इंश्योरेंस लिया है क्या? या पापा से पूछिएगा, पापा आपने मेरे हेल्थ का इंश्योरेंस लिया है क्या? अगर वो बोलते हैं हाँ, this is called contract of indemnity. ध्यान से, तो मैंने एग्जाम्पल एक एक लिखूंगी ताकि आपको चुटकी में समझ में आ जाएगा। सो, इंश्योरेंस में क्या होता है, मैंने सपोज गाड़ी खरीदा, गाड़ी खरीदते हैं तो गाड़ी का हम इंश्योरेंस कराते हैं। इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है, अगर मेरी गाड़ी को कुछ भी हो गया, मेरे पैसे, मेरे जेब से पैसे नहीं जाएंगे, कंपनी के जेब से पैसे जाएंगे। This is called car insurance. तो जब हम नई गाड़ी खरीदते हैं ना बेटा, तो नई गाड़ी खरीदने में, रोनाल्डो मैं अभी बता रही हूँ बेटा, डोंट वरी, हम इंश्योरेंस कराते हैं। तो इसमें जो कंपनी और हमारे साथ जो कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, that is called contract of indemnity. तो लॉस सपोज मेरे गाड़ी का एक्सीडेंट होता है, लेकिन who will pay? Company will pay. So the contract between Nikkita Mam and the car insurance company is called contract of indemnity. This is called contract of indemnity. Is that okay? Contract of guarantee. इसमें क्या होता है, ये सपोज बैंक है, ये आप लोग का बायर है और ये आप लोग का सेलर है। बायर सेलर से कोई सामान खरीदता है, ध्यान से सुनिए क्लास, बायर सेलर से कोई सामान खरीदता है, लेकिन सेलर को विश्वास नहीं है कि बायर सही समय पे पूरे पैसे देगा कि नहीं देगा। इन that case buyer जाता है अपने बैंक के पास, बैंक से बोलता है, जिस बैंक में उसका खाता है, बैंक से बोलता है कि भाई आप मेरे गारंटर बन जाओ। तो बैंक इसके बिहाफ पे, बायर के बिहाफ पे गारंटर बनता है कि अगर बायर पैसे नहीं दे पाया मैं आपको पैसे दूंगा। बैंक बोलता है मैं आपको पैसे दूंगा। So the contract between buyer, seller and bank is called contract of guarantee.
जल्दी देखो class. So what is contract of guarantee? Contract of guarantee is basically the contract between buyer, bank and seller. That's it. तो बैंक को क्या बोलते हैं हम लोग? श्योरिटी भी बोलते हैं, गारंटर भी बोलते हैं। जो पैसे लेता है प्रिंसिपल डेटर बोलेंगे बायर को, जो आपका सेलर क्या कहलाएगा? Seller is one of the creditor. That's it. ठीक है, तो ये आप लोग का contract of guarantee. Contract of bailment. Bailment का बेस्ट एग्जाम्पल है पार्किंग। क्लास, आप लोग जब कहीं जाते हो तो अपनी अपनी गाड़ी को पार्किंग के लिए रखते हो ना। फिर मान लीजिए मॉल में गए तो मॉल में आपने गाड़ी को पार्किंग में रखा, शॉपिंग करके आए, फिर अपनी गाड़ी निकाली, चल दिए। This is called bailment. तो बेलमेंट में मैं अपने गाड़ी का पोजेशन कुछ समय के लिए पार्किंग हॉल में रख रही हूँ। जैसे ही मैंने शॉपिंग कर लिया, मैं गाड़ी को क्या करूँगी, ले जाऊँगी अपना। तो किसी चीज़ का डिलीवरी करना फॉर स्पेसिफिक पर्पस, और जब ये पर्पस कंप्लीट हो जाए अपनी गाड़ी ले लेना, that is called contract of bailment. Tailor को मैंने सामान दिया सिलने के लिए, जैसे ही सिल गया मैंने सामान वापस ले लिया, that is called bailment. मेरा टीवी खराब हुआ, मैंने टीवी को रिपेयर कर दिया, रिपेयर हो गया, मैं टीवी वापस लेके आ गई, that is contract of bailment हो गया। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ प्लेज क्या होता है? Nikkita Mam ने बैंक से लोन लिया है एक लाख का, और इसके बदले में Nikkita Mam ने अपना ज्वेलरी क्या किया है, गिरवी रखा है बैंक के पास। तो प्लेज का मतलब होता है जब हम किसी मूवेबल प्रॉपर्टी को बैंक के पास सिक्योरिटी में रखते हैं। सिक्योरिटी में क्यों रखते हैं? अगर Nikkita Mam एक लाख रुपए नहीं लौटा पाई तो मैं बैंक को, बैंक क्या करेगा, मेरे ज्वेलरी को बेच के एक लाख रुपए ले लेगा। Is that okay? So what is this? This is called pledge. तो प्लेज में मूवेबल प्रॉपर्टी को सिक्योरिटी के रूप में बैंक के पास रखते हैं। जब यही मूवेबल प्रॉपर्टी इमूवेबल में हो जाता है, जैसे Nikkita Mam ने बीस लाख लोन लिया, अपना लैंड गिरवी रख दिया, this is called mortgage. लगे हाथ ये भी सीख लो, लगे हाथ ये भी आप लोग सीख लीजिए। बिल्कुल फ्लेक्स वाईटी बेटा मैं ले आऊँगी, शांति रखो। एमएससीटी का भी एग्जाम होगा, उससे पहले मैं अच्छा सेशन लेके आऊँगी क्वेश्चंस का। And what is contract of agency, ये आप पढ़ चुके हो। प्रिंसिपल एजेंट वाला, प्रिंसिपल ने काम दिया एजेंट को, एजेंट कुछ भी गलती करेगा प्रिंसिपल इज लायबल, एजेंट कुछ भी गलती करेगा principal is liable. This is called contract of agency. Complete. कोई दिक्कत किसी को यहाँ पे?
किसी को कोई दिक्कत इस स्पेशल प्रिंसिपल ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में? यही आप लोग का कई लोगों को टफ लगता है, दो मिनट में हम लोगों ने इसको सॉल्व कर दिया। किसी को कोई डाउट यहाँ पे? यस बेटा मृदुल, मोर्गेज क्या होता है? रुचि बेटा, अच्छा रुचि ने बोला कि मैम अगर ज्वेलरी एक लाख से कम है तो, अगर एक लाख से कम मान लो ज्वेलरी अस्सी हज़ार की है, बैंक उसको बेचेगा अस्सी हज़ार तो लेगा, बीस हज़ार के लिए दोबारा से डिस्टर्ब करेगा अपने क्लाइंट को। कोई डाउट किसी को? गौरी इज दैट ओके बेटा? अभी तो मजा आएगा जब हम क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस आज बहुत मस्त मस्त वाले लेके आई हूं मैं, ठीक है। अब बच्चों ने बोला कि मैम यस मैम ये दोनों रह गया। क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट आप लोगों का हाफ कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो quasi contract means half contract. जैसे क्लास क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट में ना याद रखिएगा, इनिशियली क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट में इनिशियली मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कॉन्ट्रैक्ट में जाने का, लेकिन बाद में मुझे कॉन्ट्रैक्ट में जाना पड़ता है। That is called quasi contract. इसको कहते हैं क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट। एग्जाम्पल ध्यान से सुनिए। पिज्जा, Nikkita Mam ने पिज्जा ऑर्डर किया, मेरे घर के बगल में क्या है, मेरे घर के बगल में रेशम रहती है। पिज्जा वाले ने गलती से रेशम के घर में पिज्जा डिलीवरी कर दिया। रेशम बहुत खुश हो गई। रेशम ने घपा घप घपा घप सारा पिज्जा खा लिया। जब मुझे तीस मिनट के अंदर पिज़्ज़ा नहीं आया तो मैंने पिज़्ज़ा वाले को फ़ोन किया, मेरा पिज़्ज़ा कहाँ पे है? तो यहाँ पे रेशम ने बोला कि सॉरी मैम, मैं आपका पिज़्ज़ा खा गई। तो जब इनिशियली जब पिज़्ज़ा खा रही थी तो इसका कोई इंटेंशन नहीं था कि अब मुझे पैसा देना पड़ेगा या पिज़्ज़ा देना पड़ेगा, लेकिन बाद में लेटर ऑन का मतलब क्या होता है, बाद में पिज़्ज़ा का पैसा देना पड़ेगा रेशमा को। So this is called quasi contract. दूसरा एग्जाम्पल सुन लीजिए। एक घर में चार लोग रहते हैं, मीटर बिजली जो इलेक्ट्रिसिटी मीटर है उसका बिल आया तीन हज़ार, एक ही पर्सन ने तीन हज़ार पे कर लिया, तो क्या जो बाकी तीन पर्सन है उनको भी तो पैसा पे करना पड़ेगा ना, उनको उस पहले पर्सन को पैसा देना पड़ेगा। That is called quasi contract, that is called quasi contract. ठीक है, तो ये आप लोगों का क्वाजाई कॉन्ट्रैक्ट होता है। What is contingent contract? Contingent contract का मतलब होता है एक्स वाई दोनों कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। एक्स ने बोला मेरा जो ओल्ड गाड़ी है तुम्हें तब मिलेगा जब मैं नया गाड़ी खरीद लूंगा, जब मैं अपना नया कार खरीद लूंगा तब तुम्हें मेरा पुराना गाड़ी मिलेगा। तो ये जो इवेंट है नया गाड़ी खरीदने का और ये जो पुराना गाड़ी देने का, तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट है किस पे डिपेंड है? इस इवेंट पे डिपेंड है।
ये नया गाड़ी कब खरीदेगा इसको भी नहीं मालूम, जब पैसे आएंगे तब खरीदेगा। तो जब कोई कॉन्ट्रैक्ट, ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है, तो जब कोई वैलिड कॉन्ट्रैक्ट किसी इवेंट पे डिपेंड होता है और वो इवेंट आप लोग का अनसर्टेन फ्यूचर इवेंट होता है, this is called contingent contract. अब बताओ किसी को कोई डाउट यहाँ पे? किसी को कोई डाउट यहाँ पे क्लास जल्दी बताइए, किसी को कोई डाउट यहाँ पे कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट में? Is that clear? सबको यहाँ पे क्लियर? अरे बस करो आप, पिज्जा पिज्जा लगे गाना गाने, पिज्जा पिज्जा। CLAT 2025 की प्रिपरेशन, डोंट वरी, दिसंबर का एग्जाम होते ही हमारा टारगेट CLAT 2025 है, डोंट वरी। हेलो प्रियंका, ठीक है Dhruv, is that clear? Session को शेयर करते रहिए, सेशन को लाइक करते रहिए। तीसरा टॉपिक, बस क्लास खत्म होने वाला है ये चीज, ठीक है, उसके बाद हम लोग करेंगे क्वेश्चंस, क्वेश्चंस में मजा आएगा। अच्छा, वेजरिंग एग्रीमेंट, पूरा पूरा कॉन्ट्रैक्ट पढ़ के रहेंगे बेटा। वेजरिंग एग्रीमेंट का मतलब होता है, wagering agreement is a types of void agreement. Wagering agreement क्या है? वॉइड एग्रीमेंट का क्या है? टाइप्स है वॉइड एग्रीमेंट का, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, अभी वर्ल्ड कप मैच हो रहा है ना, तो वर्ल्ड कप मैच में अर्चना बैटिंग लगाया हमने, मैंने बैटिंग लगाया, अर्चना अगर इंडिया जीतेगा तुम मुझे 50 लाख दोगी, और तुमने बोला Nikkita Mam अगर हारेगा ना आप मुझे 50 लाख देंगी। शर्त लग गई, बैटिंग लग गया हमारा, तो यहां पे इंडिया जीत गया, अर्चना तुम भाग गई। गई मैं पुलिस के पास, पुलिस के पास मैंने कंप्लेन फाइल कर दिया अर्चना के ऊपर। In that case what will happen, police क्या करेगी, Nikkita Mam जेल के अंदर जाइए, अर्चना को भी पकड़ के लाएगी, क्योंकि इंडिया में बैटिंग करना दैट इज इलीगल। तो वेजरिंग क्या है? स-, एक तरह से एग्जाम्पल सट्टेबाजी। तो वेजरिंग वॉइड एग्रीमेंट का टाइप है, और वॉइड एग्रीमेंट क्या होता है? जो शुरुआत से जीरो होता है। हो गया, समझ में आ गया? तो ये होता है वेजरिंग एग्रीमेंट। अब वॉइड एग्रीमेंट, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट, एक इन दोनों में बस मतलब समझ लो, और एक वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट में।
Class void agreement का मतलब होता है अभी सिर्फ एग्रीमेंट बना है, जो शुरुआत से क्या होता है, जीरो होता है। That is called void agreement, that is called void agreement. ठीक है गौरव, बता रही हूँ बेटा, बता रही हूँ बेटा, मुझे मालूम था कि तुम लोग ये तीनों भी पूछोगे तो इसलिए मैं बता रही हूँ। वॉइड एग्रीमेंट, एग्रीमेंट है, कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, जो शुरुआत से वॉइड। जैसे एक बच्चा, एक पाँच साल का बच्चा कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है, दैट इज नॉट वैलिड, शुरुआत से क्या होगा, जीरो होगा। Void agreement. What is void contract? Void contract मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट बन चुका था लेकिन अब वो वॉइड हो चुका है। एग्जाम्पल सुनिए वॉइड कॉन्ट्रैक्ट का। शादी के लिए होटल बुक किया मैंने, शादी मेरा, मेरा तो हो गया, हो चुका है शादी, लेकिन सपोज मेरा शादी है इकतीस अक्टूबर को, मैंने होटल बुक कर दिया, एडवांस पैसे दे दिए, अभी तक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। अब क्या हुआ, कोरोना आ गया, कोरोना में गवर्नमेंट का ऑर्डर आया बीस अक्टूबर के बाद से सारी शादी पोस्टपोन की जाए, सारे होटल बंद रहेंगे, सबको क्वारंटाइन में रहना है। So in that case what will happen, शादी मेरा पोस्टपोन, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट हो गया, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी हो चुका था मेरा होटल के साथ, लेकिन क्या अब ये एग्जिस्ट होगा? The answer is no. This is called void contract. And what is voidable contract? Voidable contract का मतलब होता है सपोज कोई भी कॉन्ट्रैक्ट फ्रॉड से होता है, कोर्जियन से होता है, मिसरिप्रेजेंटेशन से होता है या अनड्यू इन्फ्लुएंस से होता है। जैसे ए पर्सन ने कॉन्ट्रैक्ट में फ्रॉड किया बी के साथ, बी ने धोखे से साइन कर दिया कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन जब बी को बाद में मालूम चला कि मेरे साथ धोखा हुआ है, बी केस फाइल करेगा, तो बी के पास राइट है कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने का। So what is voidable contract? One party have a right to breach the contract. क्यों? क्योंकि इसके साथ धोखेबाजी हुई है, इसको डरा धमका के कॉन्ट्रैक्ट साइन कराया गया है, इसके साथ मिसरिप्रेजेंटेशन हुआ है और इसके साथ अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ है। दैट्स इट। ठीक है, तो ये क्लास आप लोग का क्या है, that is law of crime. क्या है क्लास आप लोग का, इसको कहते हैं लॉ ऑफ क्राइम। अब बताओ तीनों में आप कोई दिक्कत? <coughs> Sorry, this is called voidable contract. आप कोई दिक्कत किसी को? मैम इतनी जल्दी शादी क्यों कर ली? अच्छा जल्दी बताओ क्लास, तीनों में आप कोई दिक्कत किसी को? किसी को कोई डाउट इसमें? भाई हम लोग का टॉट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, एक एक पॉइंट मैंने आप लोग के सामने डिस्कस कर लिए। जल्दी करो, मुझे क्वेश्चंस कराना है, क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत अच्छे अच्छे लेके आई हूँ।
ठीक है रेशमा बेटा, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट का मतलब कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था लेकिन बाद में हमें उसको टाटा बाय बाय करना पड़ा, that is called void contract. Okay class, उसके बाद लॉ ऑफ क्राइम। तो भाई लॉ ऑफ क्राइम में सबसे पहला ये क्राइम क्या होता है, किसी भी एक्ट में, किसी भी एक्ट में जब इंसान का गिल्टी माइंड मिलता है, किसके साथ, गिल्टी एक्ट के साथ, that is called crime. Guilty mind, guilty act, that is called crime. Guilty mind, guilty act, that is called crime. एक चोर है, चोरी करने जा रहा है, गलत इरादों से जा रहा है, चोरी कर लिया, सामान लूट लिया, that is called चोरी। तो हर एक क्राइम में ध्यान रखिएगा, मेंसरिया होना जरूरी है, एक्टस होना जरूरी है, एक्टस रिया, और क्राइम आपका कहलाएगा, क्राइम आप लोगों का कहलाएगा। This is called what, crime. ठीक है, असेंशियल पॉइंट्स क्या-क्या होते हैं? किसी भी क्राइम को करने के लिए मेंसरिया होना चाहिए, एक्टस रिया होना चाहिए और इंसान का इंजरी होना चाहिए। ये आप लोगों का थर्ड पॉइंट है। क्राइम के स्टेजेस क्या होते हैं? पहले इंसान इंटेंशन सोचता है, फिर प्रिपेयर करता है, फिर अटेम्प्ट करता है, फिर कमीशन करता है। These are the stages of crime. Exactly, these are the stages of crime. Kriti बेटा, मैंने अभी बताया ना, वॉइड एग्रीमेंट बोले तो जो शुरुआत से जीरो है, एक बच्चा कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, एक पागल पर्सन स्टार्ट कर रहा है एग्रीमेंट करना, शुरुआत से नहीं माना जाएगा इन लोगों का। ठीक है बेटा नीलम, एक्टस रिया का मतलब होता है गिल्टी एक्ट। जैसे चोर ने सोचा चोरी करना है, सोचना हम देख थोड़ा ना सकते, उसने बस गिल्टी माइंड बनाया। जो सामान लूट रहा है ना, दैट इज गिल्टी एक्ट। किसी का सामान, देखो एक्टस रिया का एक्चुअल मतलब क्या होता है, प्रोहिबिटेड एक्ट, ऐसा एक्ट जिसको लॉ मना करता है। तो बेटा किसी का सामान तुम चोरी कर रहे हो, लॉ तुम्हें बोलेगा कर लो कर लो, लॉ बोलेगा मत करो। This is called actus reus, this is called actus reus. ठीक है, तो ये आप लोग का लॉ ऑफ क्राइम का टॉपिक है। लेकिन लॉ ऑफ क्राइम में जर्नल एक्सेप्शन एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा चैप्टर है जिसमें मेंसरिया एब्सेंट रहता है, एक्टस रिया होता है, और ये आप लोगों का क्राइम बिल्कुल नहीं कहलाता है। This is journal exception.
This is called general exception. तो जनरल एक्सेप्शन में जैसे एक पुलिस वाला है, ऑर्डर से किसी को शूट करता है, that is not called crime. एक पाँच साल का बच्चा है, किसी को चाकू मार देता है, that is not called crime. जज है, ऑर्डर देता है इसको फांसी की सजा दी जाए, that is not called crime. So this is what इस चैप्टर में मेंस रिया एब्सेंट है, एक्टस रिया हो रहा है, ये आप लोग का क्राइम नहीं कहलाएगा, ठीक है। बाकी सब में जो ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी है, जैसे आप लोग का हो गया थेफ्ट, एक्सटॉर्शन, रॉबरी, डकैती, सीएमपी, सीबीटी, ट्रेसपास, मिसचीफ, ये सब क्या है? ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी है। मेंस रिया होगा, एक्टस रिया होगा, that is equal to crime. And what is offence against body? Murder, culpable homicide, hurt, grievous hurt, wrongful restraint, wrongful confinement. Then आप लोगों का क्या है इसमें और, that is rape, unnatural offence. These are the offence against body. Exactly. अब जल्दी बताइए आपको किस ऑफेंस में डाउट है, अदरवाइज बहुत शॉर्ट टॉपिक है आप लोगों का, ठीक है, जस्ट बहुत शॉर्ट टॉपिक है आप लोगों का ये सब चीजें। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग प्लीज सेशन पे ध्यान दीजिए, आपस में बात मत करिए। जो इस सेशन को मिस करेगा, सोचो आप लोग फिर दोबारा से ए टू जेड पढ़ना पड़ेगा। ओके, ठीक है, ठीक है। स्टेजेस का मतलब होता है मोहम्मद बेटा, जैसे सबसे पहले मैं चोरी करने का सोचूँगी, फिर चोरी करने के लिए मैं सामान प्रिपेयर करूँगी, जैसे बैग लाऊँगी या कपड़े, मास्क लाऊँगी, ये सब। फिर अटेम्प्ट, चोरी करने का कोशिश करूँगी, जब अटेम्प्ट सक्सेसफुल, क्राइम मेरा हो गया, क्राइम मेरा हो गया, दैट्स इट, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए, तुम लोग सभी लोग में बोल दो कि मैम डाउट है मुझे। ध्यान से सुनो, चोरी का मतलब होता है जब इंसान जो चोर है, ध्यान से सुनिएगा, मैं लाइन वाइज सब चीज बता रही हूँ। थेफ्ट का मतलब है जब कोई चोर गिल्टी माइंड से दूसरे के घर जाता है, बिना उसके परमिशन के सामान को मूव करेगा ले जाने के लिए, दैट इज कॉल्ड थेफ्ट। तो सामान का मूव करना वो भी थेफ्ट कहलाएगा, सामान का ले जाना वो भी थेफ्ट कहलाएगा, थेफ्ट। एक्सटॉर्शन, खुल्लम खुल्ला चोरी करेंगे। जैसे थेफ्ट में छिप कर हम चोरी करते हैं, लेकिन एक्सटॉर्शन में खुल्लम खुल्ला चोरी करेंगे, मतलब बिल्कुल दिन दहाड़े बंदूक के नोक पे हमने क्या किया, उसकी सारी प्रॉपर्टी अपने नाम पे करवा ली। तो एक्सटॉर्शन का मतलब होता है किसी को जबरदस्ती उसका सामान निकलवाना। रॉबरी का मतलब होता है जब चोरी करते वक्त या जब एक्सटॉर्शन करते वक्त हमने उस पर्सन को इंजरी भी किया जिसके घर हम चोरी करने जा रहे हैं, एक्सटॉर्शन करने जा रहे हैं, इंजरी किया, that is called robbery. This is called robbery. डकैती, पांच या पांच से ज्यादा पर्सन जब रॉबरी करते हैं, that is called डकैती, that is called डकैती। श्रिम बेटा, रिग्रेस का मतलब होता है गंभीर, रिग्रेस इम्प्रिजनमेंट, कठोर कारावास। What is CMP? Criminal misappropriation of property. Nikkita Mam के घर गुड फेथ में खुशी आई, Nikkita Mam के घर गुड फेथ में खुशी आई, मैम का रिंग बहुत अच्छा लगा, उसे रिंग मांगा, ले गई शादी में पहनने के लिए, वापस दिया ही नहीं, बेच दिया। This is CMP. Good faith में आना, फिर बाद में बैड फेथ में यूज करना। एक एक वर्ड बता रही हूँ आप लोगों को जो कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, एक एक word. What is CBT? Criminal breach of trust. मैंने भरोसे से अपना प्रॉपर्टी का पेपर एडवोकेट को दिया, उस एडवोकेट ने क्या किया, प्रॉपर्टी अपने नाम पे करा ली। उसने क्या किया मेरे साथ, CBT, criminal breach of trust, मेरा भरोसा तोड़ा। What is trespass? किसी के घर में, देखो इन दोनों में मेंस्ट्रिया एक्टस्ट्रिया दोनों है। मेंस्ट्रिया डेफिनेशन में जैसे डिसऑनेस्ट, फ्रॉडुलेंटली, ये सब मेंस्ट्रिया है, और एक्टस रिया जो एक्ट किया जा रहा है, एडवोकेट ने विल में विल को कन्वर्ट किया, what is this, act किया। उसके बाद ट्रेसपास आपने टॉट में पढ़ा, मिसचीफ का मतलब होता है नुकसान करना, that is called mischief, किसी का सामान नुकसान करना with criminal mind. So Mohammad Aamir बेटा, टॉट में और आईपीसी में काफ़ी सारे ऐसे ऑफेंस हैं जो कॉमन हैं, इसलिए मैंने आपको बोला जब, जब भी ये सब क्राइम होगा या तो हम क्रिमिनल केस फाइल कर सकते हैं या तो हम सिविल केस फाइल कर सकते हैं। एग्जैक्टली, ठीक है। मर्डर कल्पेबल होमिसाइड में कुछ बेसिक डिफरेंस नहीं है। मर्डर कल्पेबल में 19-20 का डिफरेंस है। कल्पेबल में श्योरिटी नहीं है इंसान मरेगा, लेकिन इंसान मरता है, लेकिन मर्डर में श्योरिटी है इंसान मरेगा।
मर्डर में ऑफेंडर जानता है ऐसा करूंगा तो वो मरेगा, लेकिन कल्पेबल में ऑफेंडर नहीं जानता। और घबराओ मत, आज तक इसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं आया है आप लोगों के आईपीसी में। हर्ट, किसी को चोट पहुंचाना, डिजीज फैलाना, that is called hurt. Grievous hurt, गंभीर चोट, हाथ तोड़ना, पैर तोड़ना, आंख फोड़ना, बहरा करना, that is called grievous hurt. What is wrongful restraint? किसी का रास्ता रोकना, that is called wrongful restraint. बाकी सब रास्ते हैं जाने को, लेकिन एक रास्ता रोका जिसमें भी उसका हक था जाने का। And what is wrongful confinement? जो हमने टॉट में फॉल्स इम्प्रिजनमेंट पढ़ा था, चारों तरफ से कैद करना, that is also called wrongful confinement. Exactly Sachin. And what is rape? Against the will, against the consent, किसी के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करना, that is called rape. And what is unnatural offence? अगर कोई लड़का या लड़की किसी एनिमल के साथ फोर्सफुली या उसके साथ कोई गलत चीज़ कर रहे हैं, that is called unnatural offence. लड़का लड़का प्यार, लड़की लड़की प्यार करना, that is not unnatural offence. और अभी रिसेंट आप लोगों का डिसीजन आया है that same sex marriage is not legal, लेकिन हम इन लोगों के राइट्स प्रोवाइड करेंगे और बहुत जल्द अभी आप लोगों का पार्लियामेंट इसके ऊपर लॉ बनाने वाला है। समझ में आ गया? तो ये आप लोगों का यहाँ पे क्या है, ये क्या है आप लोगों का, that is law of crime. किसी को कोई डाउट यहाँ पे? किसी को कोई डाउट? गन, दांत तोड़ना, grievous hurt. Anushka, malicious prosecution का मतलब होता है किसी पे मानहानि का दावा करना। मेरा रेपुटेशन किसी ने खराब किया, राइट, भाई मैं सही थी, अब मैं उस पे केस फाइल करूंगी मानहानि का, that is called मानहानि, मलिशियस प्रोसिक्यूशन। ठीक है, ओके, दैट्स ग्रेट। तो चलिए अब हम करते हैं अपना what constitution. Constitution that is very important. और मैं आपको बता दूं, जिसको अभी भी टाइम है ये सारा चीज़ डिटेल में पढ़ना है तो मेरा सुबह साढ़े नौ बजे का सेशन ज़रूर देखिएगा, जहाँ पे ये सारा चीज़ आप लोगों को डिटेल में पढ़ाया जाएगा। ऑलरेडी पढ़ा है, रिकॉर्डेड सेशन को टू एक्स के स्पीड पे ऑन करके फटाफट देख लो।
यस बेटा, सारे टॉपिक्स आप लोगों के एग्जाम में यहाँ पे आए हैं, सारे टॉपिक्स, ठीक है, सारे टॉपिक्स। तो बेटा ये आप लोग का preamble, fundamental rights, that is very very much important. CLAT aspirant, आप लोगों में हमेशा से क्वेश्चन किसके ऊपर आया है मैं आपको बता देती हूँ। फंडामेंटल राइट में आर्टिकल 19 का 1 का ए क्लॉज आ चुका है, आर्टिकल 21, आर्टिकल 32, रिट्स के ऊपर क्वेश्चन आ चुका है। इन सब के ऊपर आप लोगों के क्वेश्चंस आ चुके हैं। This is very important, this is very very much important. नहीं बेटा गन, अभी सुबह वाली क्लास में कॉन्स्टी खत्म नहीं हुआ है, कॉन्स्टी हम जल्द खत्म करेंगे। सो क्लास ये क्या है आप लोग का, दिस इज फंडामेंटल राइट्स। ये सब क्वेश्चन आ चुके हैं। हर एक चीज़ डिटेल में अभी पढ़ने का टाइम नहीं है, डिटेल में हम लोग इसको ऑलरेडी सुबह पढ़ते हैं, तो आप लोग प्लीज़ सुबह वाला सेशन अटेंड कर सकते हैं। एग्जैक्टली पलक, ठीक है। डीपीएसपी कोई क्वेश्चन नहीं आया है, लेकिन तब भी 36 से लेकर 51 स्टेट को डायरेक्शंस गिवन है। स्टेट को क्या है, डायरेक्शंस गिवन है, and every state have to follow that directions. Fundamental duties आप लोगों के कितने हैं, 11 फंडामेंटल ड्यूटीज हैं। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में फंडामेंटल ड्यूटी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुआ, पहले 10 थे, फिर 11 हुआ, और 11वां कौन सा था आप लोग का, राइट टू एजुकेशन, जो कि 86 अमेंडमेंट 2002 में ऐड हुआ आप लोग का। इमरजेंसी प्रोविजन हमने आई थिंक रिसेंटली पढ़ा है परसों, emergency provision, national, state, financial emergency and amendment, जो हमारे संविधान में चेंजेस होता है उसको अमेंडमेंट कहते हैं। अभी तक टोटल 108 अमेंडमेंट हो चुका है, दैट्स इट। तो ये आप लोगों का क्या है, संविधान है। अदर लीगल सब्जेक्ट क्लास, ये जो आप लोग यहाँ पे हाईलाइटेड चीज देख रहे हो ना, इन सब के ऊपर क्वेश्चंस आप लोगों का आ चुका है अदर लीगल सब्जेक्ट में। हिंदू लॉ से क्वेश्चन क्या आता है, बाइगेमी के ऊपर, बाइगेमी के ऊपर क्वेश्चन आता है। देन मेंटेनेंस के ऊपर क्वेश्चन आता है आप लोगों का, ठीक है, और मैरिज के ऊपर और डिवोर्स के ऊपर। क्लास अभी तक हिंदू लॉ से इन चारों टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं, इन चारों टॉपिक के ऊपर आप लोगों के क्वेश्चन आ चुके हैं CLAT में। आईपीआर एज सच टॉपिक नहीं आया है, बट दैट इज इंपॉर्टेंट, जिसमें हमें patent, copyright, trademark, geographical indication question आते हैं आप लोग के।
इंटरनेशनल लॉ, भाई यहाँ पे आप लोगों का क्वेश्चन आ चुका है इसके ऊपर, United Nation, that is sustainable development के ऊपर क्वेश्चन आप लोग का आ चुका है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर। और क्या आया है आप लोग का इंटरनेशनल लॉ में? एक आप लोग का मोनिज्म और ड्यूइज्म, जैसे इसका मतलब है इंटरनेशनल लॉ और म्युनिसिपल लॉ में क्या रिलेशन है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है। ये सारे क्वेश्चंस मैं आप लोगों के सामने डिस्कस कर रही हूँ जो क्वेश्चंस आप लोगों में आ चुके हैं बेटा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। सब क्वेश्चंस भाई टिप्स पे याद है मुझे, जो जो आप लोगों के CLAT में लीगल में आ चुका है, ठीक है। आईटी एक्ट जरूर आता है क्वेश्चन आईटी एक्ट के ऊपर, क्योंकि अभी जब भी कोई दंगा होता है नेट बंद कर दो, मोबाइल के सारे सिग्नल सब बंद किए जाए, किस एक्ट के अंतर्गत? आईटी एक्ट के अंतर्गत। सैरोगेसी एक्ट, किराए का कोख, क्वेश्चन आ चुका है। अब इस एक्ट में डिटेल में पढ़ने का टाइम नहीं है, डिटेल में पढ़ने के लिए साढ़े नौ का सेशन देख लीजिएगा। साढ़े नौ का सेशन कहाँ पे है मैं क्लास के लास्ट में बता दूंगी आपको, ठीक है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट क्वेश्चन आ चुका है। कंज्यूमर होता कौन है? कंज्यूमर बोले तो जो सामान को कंज्यूम करता है और जो सम-, और जो सर्विस को अवेल करता है। This one. Special marriage act question आ चुका है। What is special marriage act? जब दो डिफरेंट रिलीजन शादी करते हैं क्या एक्ट अप्लाई होता है? दिस वन, ठीक है। गन बेटा, मोनिज्म और ड्यूलिज्म का मतलब होता है इंटरनेशनल लॉ और म्युनिसिपल लॉ का, म्युनिसिपल मतलब जो नेशनल लॉ है, दोनों में रिलेशंस को बताने के लिए ये दोनों थ्योरी है। एक थ्योरी कहता है, पढ़ लेना, ये पैराग्राफ आ चुका है, एक थ्योरी कहता है दोनों लॉ एक जैसे हैं और एक थ्योरी कहता है दोनों अलग-अलग है। हो तो गया बस, ठीक है। Then Muslim law, CrPC, Indian evidence, POCSO, RTI. POCSO बच्चों के साथ सेक्सुअल हरासमेंट का केस, दैट्स इट। आरटीआई जानने का अधिकार है, जानने का हक है। और अदर लीगल सब्जेक्ट में आप लोग के legal maxims, fact, important case law. और बहुत जल्द मैं ये जो चीज़ है ना इंपॉर्टेंट केस लॉ, नवंबर से शुरू करने जा रही हूँ साढ़े नौ के सेशन में। जनवरी से लेकर नवंबर 2023 ये आप लोग का सेशन चलेगा।
ध्यान से क्लास, ये सेशन आप लोग का नवंबर में साढ़े नौ के में चलेगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और उसके बाद क्विक रिविजन साढ़े नौ का सेशन। सो क्लास, ये हम लोगों का आज का सेगमेंट आई थिंक डेढ़ घंटे में कंप्लीट हो गया। So class, shall we start the question now? Shall we start the question class? जल्दी बताइए। यस भूमि बेटा, फैमिली लॉ में हिंदू लॉ मैंने बोला ना, मैरिज, डिवोर्स, मेंटेनेंस, कितने क्वेश्चन आ चुके हैं। सो, दस पचपन हो रहा है, दस पचपन आप लोगों का हो रहा है, ten fifty eight A M will start the question. Ten fifty eight A M. Be ready class, be ready, पानी वानी पी के आ जाइए।
So class ready? ज्योति बेटा, किसी के भी सेक्शंस नहीं आते हैं, so please be chilled. CLAT में आप लोगों का सेक्शन नहीं आता है, सो प्लीज़ आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करिए। Shall we start? अब हम लोग करने जा रहे हैं क्वेश्चंस जिसका आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। हर दिन एक एक क्वेश्चन करते हैं हम लोग, लेकिन आज हम लोग करेंगे खूब सारे क्वेश्चन। सो सबसे पहले जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, सेशन को जितना हो सके शेयर करिए एंड जस्ट बी रेडी। कोशिश करिएगा मृणाली बेटा, लास्ट में पूरा कैलकुलेट करके रखिएगा। और देखो, मैं चाहती हूँ हर पैराग्राफ का आप लोग एटलीस्ट वन वर्ड नोट करके रखिए, और वैसे भी मैं हर पैराग्राफ का वन वर्ड हाईलाइट करके लाई हूँ, तो उस हाईलाइटेड वर्ड को आप लोग अपने उसमें लगा सकते हैं। In CLAT articles are also not very much important, ठीक है। CLAT में आर्टिकल्स भी नहीं पढ़ने हैं, याद नहीं करना है, बस चीज़ों को समझो। तो सेशन को शेयर करना व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे लगा दो और चलो बी रेडी। सबसे पहला प्रेसिडेंट। पहले मैं वर्ड को समझाऊंगी और बिल्कुल सब नए पैराग्राफ है, you will enjoy the session. Precedent का मतलब क्या होता है? जैसे जज का पास्ट डिसीजन। तो एक क्लास बात ध्यान से सुनिए, सपोज कोई रीसेंट केस आया, जज को लगता है ऐसा केस हम पहले डिसीजन दे चुके हैं, तो कोर्ट क्या करेगा, उसका रेफरेंस ले सकता है। यहाँ पे कोर्ट उसका रेफरेंस ले सकता है। तो प्रेसिडेंट का मतलब क्या होता है? That is past decision of court. क्या बोला मैंने आप लोग को? प्रेसिडेंट का मतलब होता है पास्ट डिसीजन। तो ये आप लोग का जो पैराग्राफ है इसके ऊपर है, बिल्कुल है ना हट के टॉपिक, बिल्कुल है ये हट के टॉपिक। तो चलिए हो जाए शुरू। This is not a pedantic hair splitting. यार पहले वर्ड में ही हम लोग बोल्ड हो गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस वर्ड का मतलब क्या होता है? जैसे नहीं हमारे हेयर स्प्लिटिंग्स होते हैं, स्प्लिटिंग्स का मतलब दो मुँहे बाल होना। तो इंग्लिश में कहावत क्या होता है? It is not pedantic hair splitting, it means कोई ऐसी छोटी सी बात जिसको आप बिल्कुल बात का बतंगड़ बनाना। क्या मैंने बोला? छोटी सी बात, उसको बात को बतंगड़ बनाना, that is called hair splitting in English proverb. ठीक है, it is in English proverb. So making unnecessary things, जो कि बिल्कुल फिजूल की बातें हैं। जस्ट एक कहावत है, देखते हैं कहावत आप लोग का किसके लिए हो रहा है।
On the contrary, it is deeply important because respect for precedent is a bedrock of our judicial system. Bedrock का मतलब क्या है? कोई ठोस चीज। तो प्रेसिडेंट क्या है? प्रेसिडेंट हमारे जुडिशियल सिस्टम का एक नींव है। Precedent is the source of law. तो यहाँ पे इस चीज को क्या किया गया है? फोकस किया गया है। Ordinary prior judgment of the Supreme Court are binding, मतलब प्रायर जजमेंट्स, पहले वाले डिसीजंस, पहले वाले डिसीजंस अगर आज के केस सिमिलर है पहले के केस जैसा, तो हम प्रायर जजमेंट को क्या कर सकते हैं? ऑफ सुप्रीम कोर्ट और आर बाइंडिंग। सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन, एवं के नहीं डिसीजन, सुप्रीम कोर्ट के decisions are binding and mean to be followed, उसको फॉलो भी करना है। This is what provide the system that stability and continuity that differentiate the rule of law from the rule of judge. Class, एक दो वर्ड है, rule of law, rule of जज। तो रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या होता है? जो हमारे डाइसी ने दिया है। रूल ऑफ लॉ हमारे India में आर्टिकल 14 में इंडिकेट है। And what is rule of जज? जो जज लॉ बनाता है। तो क्या ये पॉसिबल है? हमारे India में जज लॉ नहीं बनाता। अगर लॉ बनाता तो जो सेम सेक्स मैरिज का कॉन्सेप्ट था वो हट जाता, लेकिन सेम सेक्स का मैरिज का खुद लॉ बनाता, लेकिन नहीं, उन्होंने पार्लियामेंट को सौंप दिया। तो जो दो चीज़ें आप लोगों का कॉन्ट्राडिक्ट है, जैसे इंग्लैंड में जजेस के बातों को, जजमेंट्स को महत्व दिया जाता है, जजेस के जजमेंट्स का भी लॉ बन जाता है, लेकिन हमारे India में ऐसा बिल्कुल नहीं है। ठीक है। Now, if a later bench of court wants to go against a binding precedent, a series of ground rule exists to ensure that this can only happen after careful consideration and reflection and in the judicial proceeding where both sides can put in the case. जैसे कभी-कभार क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठा है, पाँच जजेस का बेंच बैठा है, आप सब जानते हो पाँचों जजेस को अपना अपना डिसीजन देना पड़ता है, राइट ना। कोई जज किसी का नकल नहीं करेगा। अगर चार जजेस फेवर में हैं, एक अगेंस्ट में है, ऐसा पॉसिबल हो सकता है। तो यहाँ भी प्रेसिडेंट को लेके जो जजेस हैं कुछ फेवर में हैं, कुछ अगेंस्ट में हैं, क्योंकि जो फेवर में हैं वो बोल रहे हैं भाई इससे हम लोगों का काम आसान होगा, जो अगेंस्ट में हैं वो क्या बोल रहे हैं, भाई कोई सा भी केस होता है एग्जैक्ट फैक्ट किसी का भी नहीं हो सकता, भाई कहीं ना कहीं जो वे होता है क्राइम करने का वो दोनों में डिफरेंट हो सकता है। तो आप कैसे प्रेसिडेंट को लगाओगे, रेफर करोगे, तो दोनों बात यहाँ पे बोला जा रहा है।
These ground rules stipulate, for example, that if a smaller bench feel that binding decision of a previous larger bench is incorrect. अब देखो ध्यान से, स्मॉलर बेंच का मतलब क्या है? अब इसी में लगे हाथ याद कर लीजिए, सिंगल बेंच का मतलब क्या है? एक जज बैठते हैं, डिवीजन बेंच दो या दो से ज़्यादा, फुल बेंच तीन या तीन से ज़्यादा, और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पाँच या पाँच से ज़्यादा। तो ये हमारे बेंच होते हैं क्लास, ठीक है। These ground rules stipulate, for example, if a smaller bench feel that the binding decision of previous larger bench is incorrect, मतलब smaller bench ने ऐसा माना कि भाई larger bench का जो decision था that is incorrect, it referred the case to the larger bench to consider. In general, this referral take place incrementally, for example, from two judges, from two judges to three, three to five, etc., although there have of course been exceptions. The reason for this to retrieve is that respect for precedent require logically that settled law to be disturbed only when there were wave, wave reason for doing so. मतलब सेम चीज बोल रहा है, अगर मान लीजिए भाई कोई केस है, तीन जजेस बैठे हैं उसकी सुनवाई के लिए, उन्होंने प्रीवियस केस का रेफरेंस लिया, प्रीवियस केस में जो कि पाँच जजेस उस केस को सुना, मतलब ऐसा केस सुना चुके हैं, लेकिन दोनों का डिसीजन अलग-अलग आ रहा है, तो भाई इस सिचुएशन में क्या किया जाएगा बताइए। तो यहाँ पे एक तरह से क्या है आप लोग का क्वेश्चन मार्क यहाँ भी आप लोग का अवेलेबल है, ठीक है। Next, however there is something more concerning here. If nine judge bench is no longer restricting itself to the reference question but intend to hear these petition as well, मतलब यहाँ पे अब नौ जजेस का क्या है, बेंच की बात हो रही है। अगर कोई नौ जजेस का बेंच कोई ऐसा केस डील कर रहा है जिसमें हमें रेफरेंस की जरूरत है, देखिए ध्यान से, but intent to hear these petition, मतलब नौ जजेस का बेंच चाहता है कि वो पिटीशन को भी सुने, प्रायर डिसीजन भी देखे, then it at least potentially follow that the Sabarimala petition out of which review order arose will also now be subject the matter of hearing. This would be truly extraordinary. A final judgment of court would be effectively reheard by the 9 judges bench against all existing norm and convention. मतलब यहाँ पे क्लास 5 जजेस वर्सेस 9 जजेस, क्योंकि 5 जजेस वाली बेंच को भी हम कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बोलते हैं और 9 जजेस वाली बेंच को भी हम क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनते हैं, बोलते हैं। तो बताइए इस सिचुएशन में आप लोगों का क्या राइज होगा, बताइए इस सिचुएशन में क्या रेफरेंस लिया जाएगा, बिकॉज दोनों आप लोगों के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच हैं।
Recall that no judgment has yet doubted the correctness of original Sabarimala decision. मतलब क्लास सबरीमाला डिसीजन आप लोग जानते हैं क्या था? एक ऐसा मंदिर जहाँ पे डेढ़ सौ साल से वुमेन का एंट्री नहीं हुआ था। जजमेंट आया जिसमें बोला गया now the womens are allowed to enter into the temple. तो यहाँ पे उसकी बात हो रही है। In other word, the second round with a larger bench is taking place purely by the virtue of Chief Justice exercising his administrative fate. It obvious by now, it is obvious by now, it should be obvious by now that this is no longer about whether the original judgment in Sabarimala was right and wrong. तो मतलब यहाँ पे सबरीमाला टेम्पल के बारे में बोला जा रहा है कि क्या ये डिसीजन सही था कि गलत था, क्योंकि आज की डेट में भी कई सारे ऐसे मंदिर हैं जहां पे वुमेन्स आप लोगों के अलाउड नहीं होती है। People can and do have different views about that, and it would be entirely open to the later benches to reconsider it and following the proper procedure. But what is at stake here is something deeper. It is whether precedent continue to have any meaning at the Supreme Court and whether what we are witnessing is a gradual, it's a metamorphosis of the Supreme Court of India, Supreme Court Chief Justice of India, a point I have written about. मतलब क्लास यहाँ पे वही चीज़ है, क्या हम लोग प्रेसिडेंट में मान लीजिए if we are not satisfy, मान लो प्रेसिडेंट यूज करते समय हमें लगा कि यार पास्ट डिसीजन तो गलत था, तो भाई इस सिचुएशन में सोचिए कितना कंट्रोवर्सी आ सकता है। मतलब पास्ट जो हमने डिसीजन लिया था जजेस ने, उसको भी फिर से ओपन किया जाएगा। तो इसीलिए क्या है आप लोगों का डी मीन्स डिवीजन बेंच होता है, नॉट डबल बेंच। डी का मतलब क्या होता है? Division bench, not double bench. Because what has happened here is that number of crucial issues that are required judicial consideration in a proper way, whether there is a conflict between Shirur Mutt and Durga requiring resolution, whether the referred question actually affect the pending cases, have been implicitly decided through the constitution by the nine judges by in the administrative phase. जो आप लोग का सबरीमाला टेम्पल था, I don't know the exact bench कितने थे, नौ थे, सात थे कि पांच थे, बट मे बी नौ जजेस का बेंच यहाँ पे लग रहा है। ठीक है, देखते हैं क्या होता है आगे। चलिए, ये आप लोग का क्वेश्चन है। What is the context under which the author differentiate between the rule of law and rule of judges? बताइए class, author rule of law और रूल ऑफ जजेस में क्या, किस पॉइंट को डिफरेंशिएट कर रहा है? बिल्कुल निखिल, पैसेज बड़ा है बट कॉन्सेप्ट को समझिए क्या कहना चाह रहा है। तो पैराग्राफ सिर्फ प्रेसिडेंट को लेके था। बताइए क्लास, इसका एग्जैक्ट आंसर।
The argument about supremacy of constitution, questioning that credibility of the court and arbitrary. Arbitrary का मतलब होता है मनमाना शासन। बताइए क्या चीज, क्या context according to the author differentiate between rule of law and rule of this. ध्यान से क्लास, ये पैराग्राफ किस चीज को लेके है आकांक्षा, अनुष्का, ये पैराग्राफ किस टॉपिक को लेके है? तो यार आंसर आप लोगों का उसी से रिलेटेड होगा ना। एक्सेलेंट निर्मल, ये पैराग्राफ आप लोगों का किस चीज को लेके है बताइए, तो उसी चीज को लेके आप लोग का आंसर होगा ना। The argument about supremacy of the constitution, ये कब हमने डिस्कस किया कि ये जो हमारा पैराग्राफ है this talks about the supremacy of the constitution? We have not discussed it. We have not discussed it, class. Binding precedent provide stability to the system. हमने इसके बारे में बात की है ना class. Questioning the credibility of the court, court का क्रेडिबिलिटी जानने के लिए, बिल्कुल नहीं। आर्बिट्रेरी मनमाना शासन, बिल्कुल नहीं। तो भाई टू द पॉइंट आंसर आप लोग का गिवन है। B is the right answer here. B is the right answer here. That's it. Why does the author believe that the Supreme Court is being distorted to a one-man rule? बताइए, why? Supreme Court is being distorted to the one-man rule. इसका क्या मतलब है बताइए क्लास। इसका मतलब होता है किसी चीज को बिगाड़ना, किसी चीज को बिगाड़ना। Why does author believe that Supreme Court is being disordered to a one man rule? One man rule क्या होता है? आर्बिट्रेरी शासन। वन मैन रूल होता है आर्बिट्रेरी शासन। जल्दी बताइए। The court is taking into consideration the matter which were not reviewed before them. Author is being paranoid. The court is not following the proper procedure established and hence the administrative faith are arbitrary. The court is exercising the extraterritorial jurisdiction. बताइए class. Distorted to the one man rule. यहाँ पे जिसका आंसर है जल्दी बताइए।
What will be the right answer here? Paranoid मतलब किसी के बारे में गलत कहना, किसी के बारे में गलत कहना, that is called paranoid. So why does author believe that Supreme Court is being distorted to the one man rule? यहाँ पे जिसने बोला है C, this is absolutely right. The court is not following the proper procedure established and hence the administrative faith are arbitrary. C is the right answer here. Okay, next. What is the review mechanism of the Supreme Court incremental in nature? Incremental means जो चीज आप लोग का इंक्रीज होता है। Why is the review, review mechanism मतलब वही आप लोग का किसी भी चीज को पुनर् मतलब एक रिवाइज करना। So why is the review mechanism of Supreme Court incremental in nature? Why class? Third one. बताइए। रिव्यू तो रिव्यू भी कहीं ना कहीं आप लोगों का प्रेसिडेंट से मेल खाता है, बिकॉज रिव्यू में क्या है आप लोग का, प्रेसिडेंट में भी हम पुराने जजमेंट का रिव्यू तो कर रहे हैं, हम पुराने जजमेंट का रिव्यू ही तो कर रहे हैं, we are reviewing. So why is the review mechanism of Supreme Court incremental in nature? Because class, more judges translate to the better judgment. Review have limited grounds than petition. To place a deterrent, deterrent मतलब किसी को डराना, and respect for precedent requires settled law to be disturbed only when there are justifiable reason. मतलब जो सेटल्ड लॉ है, सेटल्ड लॉ मतलब जो डिसीजन दे दिया गया है उसको क्या करना, रिव्यू करना। एक्सेलेंट क्लास, बहुत बढ़िया। According to the author, what provide the system stability and continuity? क्या चीज हमारे सिस्टम को एक स्टेबिलिटी मतलब जिसको चेंज नहीं कर सकते और एक कंटिन्यूटी प्रोवाइड करता है, बताइए। फोर्थ, स्टेबिलिटी एंड कंटिन्यूटी मतलब उस लॉ को हमें छेड़ने की जरूरत नहीं है। Whatever the previous law, we have to follow that one, we have to follow that one class. जल्दी बताइए फोर्थ का एग्जैक्ट आंसर।
जल्दी बताइए फोर्थ का एग्जैक्ट आंसर। यहाँ पे सबने बोला है the binding nature of prior judgment of the Supreme Court. बहुत बढ़िया, क्योंकि ये चीज जो है आप लोग का बाइंडिंग स्टेबल है, तभी तो वो चीज बाइंडिंग होता है आप लोग का। So A will be the right answer here. Which of the following pertain to the proper procedure when rectifying precedents? Rectifying का मतलब होता है किसी भी चीज को वेरीफाई करना। बताइए फिफ्थ का exact answer. Which of the following pertain proper procedure when rectifying rectifying the precedents? हमारे ये जो आप लोग का रेफरेंस है, ये रेफरेंस आप लोगों के बुक में दिया था, ये रेफरेंस हमारे पैराग्राफ में दिया था, जल्दी बताइए। तो अपने मन से जजेस का काउंटिंग नहीं लिखना है, जो हमारे पैराग्राफ में गिवन था वो हमें देख के बताना है। जो पैराग्राफ में गिवन था उसको हमें देख के बताना है, जल्दी बताइए। Referring to a binding decision from 3 judges bench to the 2 judges bench, referring to the binding decision from the 9 judges to this, क्या था? बहुत बढ़िया, D is absolutely the right answer. That is referring to the binding decision from 5 judges bench to the 9 judges bench. बहुत बढ़िया। किसके full out of full marks आए यहाँ पे? थोड़ा सा टफ है पैराग्राफ सारे, जितना टफ करोगे कुछ कुछ इजी भी लेके आई हूँ, लेकिन अपने आप को एनालाइज करो कि मैं उस वर्ड को कितना समझ पा रहा हूँ। हाँ जी क्लास, कितने मार्क्स आए आप लोगों के? फुल आउट ऑफ फुल किसके आए हैं यहाँ पे? Full out of full, full out of full, बहुत बढ़िया। Just analyse yourself, okay, just analyse yourself. चलो बहुत बढ़िया। Next class, be ready for the next one. Sedition. Sedition का मतलब क्या होता है? देशद्रोही, राइट? तो अभी फिलहाल हमारे India में जो आईपीसी है, इंडियन पीनल कोड, वहां पे section 124 A talks about the sedition. तो भाई कोई भी अपने गवर्नमेंट के प्रति ऐसा अपशब्द नहीं बोलेगा जिससे देश की गरिमा को ठेस पहुंचे। तो ये आप लोग का क्या है? सेडिशन। तो ये जो टॉपिक है मैंने आपको पहले ही बोला था सेडिशन के ऊपर आप लोग का पैराग्राफ आ सकता है। तो देखते हैं सेडिशन क्या कहता है इस पैराग्राफ में। Kunti's sedition cases go back to, मतलब कुंती एक नाम है पर्सन का। Sedition cases go back to 2017 and the start of the पथलगाड़ी मूवमेंट एक मूवमेंट का नाम है। मूवमेंट का मतलब जब किसी चीज़ को मनवाने के लिए हम कोई, अ, you know, कोई भी चीज़ हम शुरू करते हैं तो एक, एक ये मूवमेंट है आप लोगों का किसी भी चीज़ को मनवाने के लिए। Adivasis who were faced with the corporate takeover of their land and resorted to the innovative form of protest. अच्छा, आप भी जानते हैं ना, कोई भी कंपनी हम लोगों का जब स्टैब्लिश होता है, ठीक है, जब कोई भी कंपनी आप लोगों का क्लास स्टैब्लिश होता है तो आप लोग बताइए, कोई भी कंपनी तो क्या करते हैं वो लोग, जहाँ एरिया उनको दिखता है कि ये हम यहाँ पे ग्रोथ कर सकते हैं वो करते हैं। तो यहाँ पे जो आदिवासी के क्या थे, जो आदिवासी के क्या थे क्लास, ये सब चीज़ें उनकी ज़मीन ली जा रही थी, ठीक है। Corporate take over the land of resorted to the innovative form protest. They began to carve provision of the Indian Constitution fifth schedule. Class, हमारे संविधान में जो फिफ्थ शेड्यूल है, याद करिए, that's talk about the tribal areas, fifth schedule that guarantees tribal autonomy upon stone slab placed upon the boundaries of the village. मतलब उनको अधिकार है हमारे संविधान के अंतर्गत, ठीक है। The first information report that follow alleged that the police were attacked with stick and traditional weapon. मतलब एफआईआर रिपोर्ट में कहा गया था that police were attacked with stick and traditional weapon, मतलब आदिवासी लोगों ने पुलिस पे अटैक किया इन सब चीज़ों से। Then allegation that Adivasis dispute, but additionally the FIR also state that the leader of the movement have been misleading in the innocent people in the name of scheduled areas and erecting stone slab presenting the wrong interpretation of the constitution. As a result of these FIR, individuals spent many months in jail. That's it. कामिनी, एक वर्ड होता है सेडिशन का, देशद्रोही। बताओ क्लास, ये पैराग्राफ आप लोग को समझ में आया? आसमा बेटा, जितने भी CLAT के पैराग्राफ होते हैं सब आप लोगों को इंपॉर्टेंट होते हैं। All paragraphs are real case. Class, हाँ बिल्कुल, इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम में सेंड कर दूँगी। डन, ठीक है गौरी, कोई डाउट? समझ जाओ क्या चीज़ आप लोग का हो रहा है, ठीक है। कॉर्पोरेट कब्जा करना चाहता है, आदिवासी दे नहीं रहे होंगे, आदिवासी ने भाई जो भी पुलिस आ रहा था उनको कंट्रोल करने के लिए अटैक किया, ये सब आप लोग का है, ठीक है, एग्जैक्टली।
The ongoing event in Kunti reveals multiple fault lines in the legal system and multiple fault in those who implement it. मतलब जो कुंती हमारा, कुंती मतलब जो मूवमेंट को आगे बढ़ा रही थी, कुंती ने क्या बोला दैट जो हमारा लीगल सिस्टम है और जो मल्टीपल फॉल्ट्स है, मतलब उस चीज़ को हाईलाइट कर रही थी, मतलब कुछ लीगली, मतलब ये चीज़ लीगली नहीं हुआ था, तो उस चीज़ को कुंती क्या कर रही थी, हाईलाइट कर रही थी। A century and a half after it was first enacted to the Indian Penal by the colonial government. अच्छा, आपको मालूम है ना सेडिशन आप लोग का कहाँ पे गिवन है? Sedition is given in IPC. देख लो सेडिशन कहाँ पे गिवन है आप लोगों का, आईपीसी में आप लोगों का सेडिशन यहाँ पे गिवन है, ठीक है। सो, जो आईपीसी में सेडिशन है दैट इज आप लोग का कॉलोनियल गवर्नमेंट जब ब्रिटिशर्स का राज था तब का बना है। Vague, ambiguous, unclear wording of the sedition provision continues to make it ripe from the abuse. Sedition is defined as, अब देखो सेडिशन का हमारे आईपीसी में क्या मतलब है यहाँ पे लिखा हुआ है। सेडिशन का क्लास आईपीसी में क्या मतलब है यहाँ पे लिखा हुआ है, disaffection against the government and bringing it to the hatred and contempt. ये देखो सेडिशन का डेफिनेशन, कुछ ऐसा चीज जो कि हम अपने गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल रहे हैं। भाई जहाँ पे हम रहते हैं, जिस थाली में रहते हैं उसी थाली में छेद, ये चीज आप लोग का। It should be immediately obvious that the scope of these words is boundless and boundlessly manipulable. However, when the sedition law was <coughs> challenged, जब sedition law 1962 में आप लोग का चैलेंज हुआ, the Supreme Court of India choose to uphold it while claiming to narrow it down. The court noted that only acts that has tendency to cause public disorder, मतलब जो act, suppose Nikkita Mam ने कुछ ऐसा किया जिससे हमारा पब्लिक डिस्टर्ब हुआ, would fall within the scope of this section. मतलब 1962 में जो पहले का सेडिशन लॉ था उसको चैलेंज किया गया और बोला गया कि क्या चीज हमें नया इस डेफिनेशन में लाना है, we have to change the definition. As a year since judgment has shown, however, this dictum had no impact whatsoever on the abuse of this section. मतलब लेकिन अभी तक इसके ऊपर एज सच कोई हमारा नया डेफिनेशन नहीं बना है। एम्बिगुअस का मतलब होता है that is not clear, that is called ambiguous.
ठीक है, that is called ambiguous. To start with, tendency to cause public disorder was almost vague as a text or the original section. Second, as long as the section continued to exist in the form of did, the police could and did continue to invoke it, the stifle protest and dissent, and the trial could and did not continue to refuse the bail to the jail people. मतलब यहाँ पे चीज़ें हैं कि देखो, जैसे सपोज मैं कुछ भी बोल रही हूँ, मैं अपने right to freedom of speech और एक्सप्रेशन का राइट यूज़ कर रही हूँ, मेरा बोलने का राइट है भाई, अगर गवर्नमेंट ढंग से काम नहीं कर रही है मैं कुछ बोल सकती हूँ। अब मैंने बोला, अब वो चीज़ अपोजिट पार्टी को लगा कि देखिए Nikkita Mam देश के बारे में ऐसा ऐसा बोल रही हैं, तो भाई मुझ पे सेडिशन का चार्ज लगा के मुझे जेल कर दिया। तो इन दोनों चीज़ में भी कॉन्ट्रावर्सी है, आर्टिकल 19 का 1 का एक क्लॉज और सेडिशन। काफ़ी लोगों को अगर आपने न्यूज़ सुनते हैं, कुछ भी बोल दिया, कुछ डायग्राम ऐसा बनाया जो कि इंडिया के अगेंस्ट हो रहा है, तो इसके अंतर्गत क्या कर दिया जाता है, हमें जेल कर दिया जाता है, सेडिशन का चार्ज। जो आप लोगों के जेएनयू के स्टूडेंट्स होते हैं, डीयू के स्टूडेंट्स होते हैं, अधिकतर आपने न्यूज़ में सुना होगा सेडिशन के चार्ज में अंदर गए। समझ में आ गया? The failure thus extended to every wing of state, the parliament for allowing the provision to remain on the statute book. मतलब भाई पार्लियामेंट, आपने अभी तक इस लॉ को चेंज क्यों नहीं किया? अभी तक ये लॉ ऐसा ही एज इट इज है। सुप्रीम कोर्ट, मतलब देखो ब्लेम किस किस पे हम कर रहे हैं इस लॉ के लिए, पार्लियामेंट पे जिसने अभी तक लॉ चेंज नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट पे जिसने अभी तक इस लॉ को स्ट्राइक डाउन नहीं किया, स्टेट गवर्नमेंट को, स्टेट पुलिस को that have found it ready tools for operation and lower the court. मतलब हर चीज को, लोअर कोर्ट को, मतलब हर चीज को हम क्या कर रहे हैं, ब्लेम कर रहे हैं यहाँ पे। हर चीज को हम लोगों ने क्या किया यहाँ पे, चाहे लोअर कोर्ट हो, चाहे पुलिस हो, स्टेट पुलिस हो, सबको हम क्या बोल रहे हैं, that no one had done the और just give the exact definition of sedition. ये है हमारा sedition. The High Court judgment, however, was stayed by the Supreme Court, which then passed a serious, vague and unclear guidelines a few later the same subject. Even this regime, however, was given the recent Telangana counter case. अब यहाँ पे एक और केस का जिक्र है, Telangana encounter case, where acting on the public interest litigation, the Supreme Court stayed all pending proceeding and handed over the investigation to a committee with a 6-month reporting period. मतलब तेलंगाना में भी किसी पर्सन को सेडिशन के अंतर्गत गिरफ्तार किया होगा, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, stayed all the pending proceeding. Stay का मतलब रोक लगाना। और आज की डेट में मैं आप लोगों को रिसेंटली बता दूं, हमारा जो सेडिशन लॉ है वो बिल्कुल क्या है, उस पर रोक लगा हुआ है।
सेडिशन लॉ का मे बी जब आईपीसी नया आएगा तो उसमें सेडिशन का आपको नया डेफिनेशन दिखेगा। तो अभी तक क्या है, सेडिशन पे हमारा रोक है, मतलब किसी को अभी आईपीसी के सेक्शन 124 ए के अकॉर्डिंग सेडिशन के अंतर्गत गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो स्टार्ट वर्कआउट बेटा, ठीक है, स्टार्ट वर्कआउट बेटा। ये जो आप लोग का टॉपिक है आईपीसी सेडिशन के ऊपर है। आईपीसी में जो सेडिशन का लॉ है उसके ऊपर आप लोग का ये टॉपिक है। ठीक है, the Jharkhand and Chhattisgarh incident show that the rule of law and the constitution continue to fail to those who need it to most and the place where it needed to be the most. And root cause of this failure is the active complicity of the very actor who are the most expect to maintain the rule of law. मतलब जिससे उम्मीद की जाती है हमारे India में कि वो रूल ऑफ लॉ को मेंटेन करे, वही लोग अपना काम ढंग से नहीं कर पाते। एब्यूजिव लॉ आर इनेक्टेड, मतलब देखो पार्लियामेंट के द्वारा ऐसे लॉ बनाए जाते हैं that is abusive, upheld by court, misused by the police and sanction by the court. मतलब यहाँ पे एक तरह से बुराई की जा रही है जो एक्चुअल लॉ बनने चाहिए। अब एक खुद बात बताओ, हम लोगों के जितने भी पुराने लॉज हैं, आईपीसी 1860 का है, इंडियन एविडेंस 1872 का है, सोचो अभी तक हम इतने पुराने लॉ को चलाते आ रहे थे, चलाते आ रहे थे। वाई? क्या हमारे पार्लियामेंट के पास नहीं है कि वो लॉ बनाए फ्रेश? अब जाके क्या हुआ है, हमने लॉ में चेंज किया है। जो हमारे India का जो क्रिमिनल लॉ था, अब हम क्या कर रहे हैं, उसमें चेंजेस ला रहे हैं क्रिमिनल लॉ में। ठीक है मैम, सीनियर सिटीजन एक्ट 2000 हमको पढ़ना है, ठीक है, पढ़ा दूंगी बाद में, अभी नहीं, ठीक है, अभी नहीं। नहीं, सेडिशन अलग है आप लोग का और ऊपा एक्ट आप लोग का अलग है, ठीक है, दोनों एक्ट आप लोग के अलग अलग है। Shall we do the question Neelam, shall we do the questions? चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन अपना। In the above passage author क्या डिस्कस किया है, जल्दी बताओ। इस पैसेज में ऑथर ने क्या डिस्कस किया है, बताइए। इस पैसेज में ऑथर ने क्या डिस्कस किया है? हमने सेडिशन का भी टॉपिक देखा इसमें, फेक इनकाउंटर का भी देखा जो तेलंगाना का केस था। हमने अनुष्का दोनों चीज देखा भाई, सेडिशन का भी देखा, फेक इनकाउंटर भी देखा हमने। आप लोग फेक इनकाउंटर भूल गए क्या तेलंगाना का? दोनों चीजें आप लोगों की यहाँ पे मेंशन है। अब बता दीजिए आंसर इसका।
अब बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा। Now tell me the exact answer of this one. बेटा दोनों की बात। हाँ बिल्कुल खुशी बेटा, कल से CLAT का क्रैश कोर्स शुरू हो रहा है, सेकंड वाला। Both this and this. According to the author, the fact that FIR lodged by police against tribal people recorded attack, attacking with stick and traditional weapon indicate, ये क्या इंडिकेट करता है कि भाई ट्राइबल एरिया के लोगों ने पुलिस वालों को स्टिक से, वेपन से मारा। ये क्या इंडिकेट कर रहा है बताइए भाई। पुलिस वाले पे क्या कॉमन पीपल हमला करते हैं क्या? बताइए, क्या कॉमन पीपल हमला करते हैं? बताओ बताओ, क्या कॉमन पीपल हमला करते हैं? बताइए। सेकंड का एग्जैक्ट आंसर क्या है? क्या लोग सच, मतलब लोगों ने बेटा पुलिस को मारा? पुलिस ऐसा कह रही है कि लोगों ने हम पे अटैक किया। बाबा लोगों ने हम पे अटैक किया तो भाई लोग अटैक कर सकते हैं। Misreporting of incident by the police. भाई पुलिस ने झूठ ये सब चीज बोला कि भाई पुलिस पे कोई खुद सोचो कोई अटैक कर सकता है? अरे कर सकता है, लेकिन इसमें आप देख रहे हो ना, जब लीगल सिस्टम को बोला गया कि भाई ढंग का नहीं है, पार्लियामेंट ढंग के लॉ नहीं बना रहे हैं, पुराने लॉ को ही हम चलाते आ रहे हैं, तो भाई गलती हमारे लीगल सिस्टम की है ना, गलती हमारे लीगल सिस्टम की है। The author hold following responsible for misuse of Indian law. Author ने किसको रिस्पॉन्सिबल माना है बताइए, जो हमारे लॉ मिसयूज हो रहे हैं? जल्दी बताओ, मैंने सबका नाम हाईलाइट किया था, जल्दी बता दीजिए। मैंने सबका नाम हाईलाइट किया था। The author hold following responsible for misuse of Indian law, legislature, executive, judiciary या ऑल ऑफ द अबव। जल्दी बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर, जल्दी बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे थर्ड का एग्जैक्ट आंसर है डी। बहुत बढ़िया, तीनों की खामियां बताई गई हैं। Which of the following is the reason that author call revised definition of sedition to be as vague as the original? It does not enumerate the things that can be cause unrest. It recurring abuse and manipulation by the authorities, the unaccountability of the encounter, and it, it has been used without any substantial evidence. मतलब ऑथर ने रीजन बताया है, जो रिवाइज डेफिनेशन बना है वो भी पहले डेफिनेशन की तरह बिल्कुल बकवास है। <coughs> पहले डेफिनेशन की तरह वो भी क्या है आप लोग का, बकवास है। सो, इसका रीजन क्या है, इसका रीजन क्या है जल्दी बताइए।
मतलब जो रिवाइज्ड भी बना है that is also not good. जो रिवाइज्ड भी बना है class that is also not good. तो इसका एग्जैक्ट क्या है? बहुत बढ़िया, जिसने भी बी बोला है, it's recurring abuse and manipulation by the authority. मतलब अथॉरिटी ढंग से लॉ आप लोगों का नहीं बना रही है। Why do encounters and fake encounters take place? बताइए ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है class? Encounter and fake encounter मतलब जब पुलिस बिना किसी परमिशन के क्या करती है, शूट कर देती है। So why do encounter and fake encounters take place, why बताइए। थर्ड का वेग्यू का मतलब यूजलेस, आसमा, वेग्यू मीन्स यूजलेस। बताइए फिफ्थ का एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? एक्सीलेंट, जिसका भी ए आंसर है, since there are not enough structures for of accountability, so A will be the right answer है। बहुत बढ़िया क्लास, एक्सीलेंट। तो यहाँ पे फिफ्थ का A is the right answer. बहुत बढ़िया क्लास, शाबाश। हाँ जी, किस किस के फुल मार्क्स आए? आ रहा है मजा? आ, लग रहा है कि हाँ भाई हम कुछ ऐसे एक्ट कर रहे हैं जो बिल्कुल नए एक्ट हैं हमारे, बिल्कुल नया टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं। किस किस के फुल मार्क्स आए? किस किस के फुल मार्क्स आए जल्दी बताइए। यहाँ पे किस किस के फुल मार्क्स आए हैं जल्दी बताइए। बढ़िया बढ़िया, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, क्लास करते रहिए, जितने पैराग्राफ हैं कोशिश करिए, एटलीस्ट आप लोग को पैराग्राफ टॉपिक तो नया नया मालूम चल रहा है कि इसमें से क्वेश्चंस आ सकते हैं आप लोग के। Next, contract, that is one of the easiest subject. चलो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स हो जाओ, आप लोगों ने पढ़ा है, देखते हैं इसमें कौन full out of full marks लेके आता है। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट क्या है? अब देखो बहुत सिंपल है। कॉन्ट्रैक्ट का डेफिनेशन क्या बोला गया है? An agreement between two and more parties that is enforceable by law is called contract. In Indian, contract is governed by Indian Contract Act. Act का नाम है, ठीक है, which a statute containing detailed provision on the various aspect of contract including execution and enforcement. मतलब एग्जीक्यूशन का मतलब कॉन्ट्रैक्ट को कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, कैसे एनफोर्स करेंगे कोर्ट ऑफ लॉ में, ठीक है।
The various provision contained in the act are referred section. Contract में हर एक point section 1, section 2, section 3 है, सबको मालूम है, ठीक है। सेक्शन टू एच क्या है क्लास, जो कि आप लोग का कॉन्ट्रैक्ट का डेफिनेशन बताता है। और क्या डेफिनेशन है? An agreement enforceable by law. अब एग्रीमेंट इन्फोर्सिएबल बाय लॉ क्या होता है? जब कॉन्ट्रैक्ट का मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, ये कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मूला है। अरे नीलम यार, ये बहुत, अभी तो जस्ट क्लास शुरू हुआ है, अभी जस्ट क्लास आप लोग का शुरू हुआ है, ठीक है। Thus the formation of an agreement is necessary for contract to come into existence. मतलब क्लास कॉन्ट्रैक्ट बनने के लिए एग्रीमेंट होना सबसे पहले जरूरी है, और आप भी जानते हैं it should be legal agreement. Section two E contract का बताता है एग्रीमेंट का डेफिनेशन। तो एग्रीमेंट क्या है हमारे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के according? Agreement means every promise, every set of promises forming the consideration for each other, it is called agreement. तो क्लास ये आप लोगों का एग्रीमेंट का डेफिनेशन है हमारे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में, और ये आप लोगों का कॉन्ट्रैक्ट का डेफिनेशन है टू एच का। पूरे बुक का पार्ट है, पूरे बुक का आप लोग को पार्ट है, ठीक है। चलो जी, उसके बाद क्या है? The formation of agreement take place when the offer is made by one party, accepted by another. आपको मालूम है कॉन्ट्रैक्ट की शुरुआत कैसे होती है? एक पार्टी ऑफर करेगा, दूसरा पार्टी एक्सेप्ट करेगा। Under Indian contract offer is termed as proposal. Offer को प्रपोजल भी बोलते हैं। If there is a no proposal at all, if a proposal has been made but not accepted, the agreement cannot come into existence. Offer किया, एक्सेप्ट नहीं हुआ, एग्रीमेंट नहीं बनेगा। कोई डाउट किसी को? कोई डाउट किसी को क्लास जल्दी बताइए। यहाँ पे किसी को कोई डाउट इस पैराग्राफ में? I think this is one of the easiest paragraph. मैंने आपको बोला था कुछ टफ, कुछ इजी, कुछ मीडियम, हर तरह के पैराग्राफ आज आपको मिलेंगे। और भाई आप लोग जगे रहिए, मोटिवेट होते रहिए और मैम को भी मोटिवेट करते रहिए, ठीक है क्लास डन, ठीक है। आई थिंक आपको इजी लग रहा होगा। The Indian contract regulate various aspect of offer acceptance such as manner of making offer. मतलब भाई हर चीज़, ऑफर कैसे होना चाहिए, एक्सेप्टेंस कैसे होना चाहिए, कम्युनिकेशन ऑफ ऑफर एक्सेप्टेंस कैसे होना चाहिए, कब कंप्लीट होगा, ये सारा चीज़ हमने पढ़ा है। कम्युनिकेशन ऑफ ऑफर मैंने पढ़ाया है, completion of communication of offer, communication of acceptance and completion of communication of acceptance. This is very very much important. ये CLAT का पैराग्राफ भी आ चुका है।
ये पैराग्राफ CLAT का पैराग्राफ भी आप लोगों का आ चुका है। Section 2A of Indian contract define a proposal by stating that when, देखो यहाँ पे प्रपोजल का definition, what is this class, ये आप लोगों का प्रपोजल का डेफिनेशन है। सो प्रपोजल क्या है? प्रपोजल क्या है? वन पर्सन सिग्निफाई, मतलब एक पर्सन जब दूसरे पर्सन को सिग्निफाई करता है अपना final willingness to do and not to do and just want assent from another person, that is called what? Proposal. ये प्रपोजल का टाइप है, प्रपोजल का डेफिनेशन है। कोई दिक्कत किसी को यहाँ पे? किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे जल्दी बताइए प्रपोजल के डेफिनेशन में। कोई दिक्कत किसी को प्रपोजल के डेफिनेशन में? Does offer proposal essentially indicate a person willingness to do some act and abstain from doing act? Okay. देखो हर सेक्शन का देखो वर्ड दिया है। प्रॉमिसर का मतलब क्या है? जो पर्सन प्रॉमिस करता है। Section 3 explain how offer proposal can be made. Section 3 क्या बताता है? ऑफर कैसे दिया जाता है। That's it. It state that a party may communicate a proposal by doing an act by which he intend to communicate such proposal. Communication का है, कैसे कम्युनिकेट किया जाता है बताइए, कैसे कम्युनिकेट किया जाता है? Contract what types. एब्सटेन का मतलब है मना करना बेटा, जैसे कोई भी चीज, जैसे कॉन्ट्रैक्ट आपका पॉजिटिव भी होता है नेगेटिव भी होता है, तो एब्सटेन का मतलब होता है मना करना। Act to do and abstain from doing, to do not to do. <coughs> Chiranjeev Bhati क्या पूछना चाह रहे हो तुम? Contract what types, types of contract पूछना चाह रहे हो क्या तुम? हाँ, सेक्शन 4 लो क्लास। अब सेक्शन 4 आप लोगों का यहाँ पे आ गया। सेक्शन 4 हम पढ़ चुके हैं, that is communication of proposal कब कंप्लीट होता है, इज दैट ओके? और आप लोगों का प्रपोजल कब रिवोक होता है, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। ये मैं आप लोगों को प्रपोजल वाला जो कॉन्सेप्ट है ये हम कंप्लीट कर चुके हैं। ऑफर कब कम्युनिकेट होगा, ऑफर का ऑफर कब कंप्लीट होगा, कब कम्युनिकेट किया जाएगा, ये आप लोग का सेक्शन 4 है। और प्रपोजल कैसे रिवोक होगा? बाय गिविंग नोटिस, मतलब रिवोक मतलब मना करना, ऑफर को अब हम खत्म करना चाहते हैं तो नोटिस दे के, टाइम कंप्लीट हो गया, फेलियर ऑफ एक्सेप्टर, एक्सेप्टर ने नहीं लिया प्रपोजल को, या डेथ या पागल हो गया, तो ये जरिया है जिससे हम प्रपोजल को रिवोक कर सकते हैं।
Sometime a person may make statement, give some information accepting other to make an offer on the basis of such statement information. मतलब ये आप लोग का क्या है, that is a proposal. और यहाँ पे एक वर्ड और लिखा है class, invitation to offer. And what is invitation to offer? Offer से पहले जहाँ पे सेल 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 लगा है, what is sale? That is invitation to offer. बताइए, आई थिंक कंप्लीट। कोई डाउट किसी को? रिवोकेशन का मतलब होता है मना करना, रिवोकेशन मतलब होता है मना करना, that is end. Revocation means that is end करना। बताइए क्लास, किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे? किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे? जल्दी बताइए क्लास, किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे? किसी को कोई दिक्कत? जल्दी बताइए। Any doubt? Any doubt guys? ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन देखो, आप थोड़ा सा कहानी वाला है। If A go to stationery shop, A गया स्टेशनरी शॉप में, एक पेन लिया एंड उसने एक place a rupees 10 note in front of the shopkeeper while pointing out the pen and holding it up in his hand without saying anything. A conducts may be interpreted to mean that A has made dash to purchase this. मतलब पेन लिया, इशारों इशारों में, क्लास इशारों इशारों में, जल्दी बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर। इशारों इशारों में ए ने A has made and what to purchase the pen. जल्दी भाई, बहुत इजी है, ध्यान से गौरी, ध्यान से क्वेश्चन को देखो। ए गया स्टेशनरी शॉप में, पेन लिया, places a note of rupees 10 in front of the shopkeeper, 10 रुपए का नोट रखा, पॉइंट किया, देखो कुछ बोला नहीं, इशारों इशारों में बात कर रहा है, पेन को पॉइंट किया। <coughs> तो जो ए का कंडक्ट है may be interpreted to mean that A has made dash to purchase the pen from the shopkeeper for rupees 10। What is the right answer? ध्यान से क्लास, कॉन्ट्रैक्ट नहीं पूछा है यहाँ पे, पहले का A has made offer to purchase the pen from shopkeeper of rupees 10। बेटा पेन रखे थे ना, दैट इज इनविटेशन। मैंने पेन लिया, 10 रुपए का नोट थमाया, बाय बाय, वो समझ गया, मैंने देखा ना कि 10 रुपए का पेन है, तो दैट इज ऑफर।
समझे Disha, why this is not promise? बेटा प्रॉमिस तो बिल्कुल नहीं, प्रॉमिस वर्ड को तो बिल्कुल मत लाओ जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट का तुम्हारा स्टेटमेंट लिखा हो। So what is this? This is called offer. Next, A send a letter by post to B containing an offer. A ने एक लेटर सेंड किया बी को, ठीक है, ऑफर था। The communication of such offer shall get completed only when the letter has been received and read by B. Letter तब, मतलब ऑफर तब कंप्लीट माना जाएगा जब उसने रिसीव कर लिया और पढ़ भी लेगा बी के द्वारा। So why it is so? नहीं नहीं, इंस्पायर स्पीक, दुकान में जब हम सामान लेते हैं तो एक तरह से वो इनविटेशन है, ना कि ऑफर है। इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट का मतलब है इंसान के एक्ट जो करता है ना, एक्ट से मालूम चल रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है आप लोग का, एक्ट से मालूम चल रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। Why it is so class, जल्दी बताइए। ये कम्युनिकेशन ऑफ ऑफर कब कंप्लीट माना जाएगा उसका है ये। बहुत बढ़िया अर्चना, एक्सेलेंट नीलम, एक्सेलेंट प्रतिभा, अंशुमन, बहुत बढ़िया। The offer has not come to the knowledge of B, क्योंकि ए ने लेटर सेंड किया B, the communication of such offer shall be completed only when the letter has been received and read by B. Why it is so? Because offer has not, A is the right answer. जब तक बी के नॉलेज में नहीं आएगा तब तक ऑफर कंप्लीट नहीं माना जाता। That's great class. Next, A made an offer to B. Before accepting the offer, B find out that A is clinically proved that insane. अच्छा, ए ने एक ऑफर दिया बी को, बिफोर एक्सेप्टिंग द ऑफर, मतलब बी ने अभी एक्सेप्ट नहीं किया ऑफर, बी को मालूम चला ए कौन है, ए पागल व्यक्ति है। Okay, what shall happen to the offer? अब बताओ ऑफर का क्या होगा? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अब बताओ ऑफर का क्या होगा? बी को मालूम चला कि ये तो पागल है, बी को मालूम चला ए तो पागल है। बताओ इसका एग्जैक्ट आंसर थर्ड का, बताइए थर्ड का एग्जैक्ट आंसर। पागल है ये, तो भाई पागल है तो ऑफर होगा आप लोगों का। The offer will be renegotiated. Negotiate मतलब बार्गेन करना। A insanity will scare B to accept, नहीं भाई पागलपन से क्या हम एक्सेप्ट कर लेंगे। The offer will stand revoked, बिल्कुल भाई ऑफर हमारा रिवोक हो जाएगा। बहुत बढ़िया।
Excellent. The display of goods, जो गुड्स आप लोग का डिस्प्ले होता है शॉपकीपर के द्वारा, वो क्या होता है? क्या वो कॉन्ट्रैक्ट है, क्या वो प्रपोजल है, क्या वो इनविटेशन टू ऑफर है, क्या है? बताओ अंशुमन। थर्ड फोर्थ का एग्जैक्ट आंसर बहुत इजी है। डिस्प्ले में सामान लगा रहता है शॉप में, व्हाट इज दिस? डिस्प्ले में सामान लगा रहता है, इसको क्या बोलते हैं, जल्दी बताइए। डिस्प्ले में सामान लगा रहता है तो इसको बोलते हैं हम लोग that is invitation to offer. बहुत बढ़िया क्लास, दैट्स खत्म। किसके full out of full marks आए, अपने आप का एनालाइज करके बताइए। किसके full out of full marks यहाँ पे आए, जल्दी बताइए। एक्सेलेंट बेटा फरहान, किसके full out of full marks आए जल्दी बताओ। बहुत बढ़िया, सबके आने चाहिए यार, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन था, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन था आप लोग का। This was very easy class, this was very easy one. बेटा मोहम्मद, कौन से चैनल का नाम यार, क्लैट चैनल ही तो होगा, CLAT and other law entrance YouTube channel. बहुत बढ़िया नूर, और देर में आओ, गुड गुड खुशी। चलिए जी नेक्स्ट, पॉक्सो एक्ट, किस किस को ये एक्ट बिल्कुल नया है, किसके लिए? बेटा करो, पानी पी रही हूँ यार <laughs> पानी लेके आई हूँ। हाँ जी क्लास, किसके लिए पॉक्सो एक्ट एक नया एक्ट है? अभी मैंने आपको अदर लीगल सब्जेक्ट में बताया ना, पॉक्सो एक्ट इज इंपॉर्टेंट। जल्दी बताओ, बोलो बोलो बोलो, पॉक्सो एक्ट किसके लिए नया है? पॉक्सो एक्ट मीन्स बच्चों के साथ सेक्सुअल जो हरासमेंट होता है उसके ऊपर है, ठीक है। चलो जी ओके, तो चलो पढ़ते हैं। The amendment to POCSO Act was made to the behest of Women and Child Development Minister Maneka Gandhi. किसके अंडर में हुआ? जो वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट मिनिस्टर थी हमारी Maneka Gandhi, who said that she believed this would be deter the sexual crime against children. मतलब इनके अंडर में, इनके बिहाफ पे, इनके रिकमेंडेशन से ये एक्ट आया और उनका मानना था इस एक्ट के आने से लोगों में डर पैदा होगा जो बच्चों से सेक्सुअल क्राइम करते हैं।
ठीक है, मतलब एक एक्ट के नाम से ना आप लोग पूरा चीज़ यहाँ पे समझ सकते हैं एक्ट के नाम से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। The new amendment will enable a court to hand out the death penalty to someone convicted the raping of the child under 12. इस लॉ में क्या है, जो पर्सन, जो पर्सन क्लास 12 साल से कम बच्चे का रेप करेगा उसको क्या मिलेगा, सजाए मौत मिलेगी। Even if does not result in death, even if it does not result in death. ठीक है, तो भाई इसमें कड़क कानून है, बिलो 12 बच्चे के साथ रेप सजाए मौत। ठीक है, Despite these changes to law, however, India is a country that is reluctant to the carry out death penalty. आपको मालूम है ना, हमारे India में डेथ पेनल्टी भी एक क्वेश्चन मार्क है। मतलब इसके ऊपर हमेशा से डिबेट होता है कि क्या हमारे India में डेथ पेनल्टी मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। आजीवन कारावास चलेगा, लेकिन डेथ पेनल्टी के ऊपर ऐसा डिसीजन आया है that in rarest to rarest case we have to give the death penalty as a punishment. ठीक है, it is currently prescribe only for the rarest, देखो मैंने बोला ये आके rarest to rarer case, the interpretation which is left to the court, the country last execution was 30 July 2015। मतलब हमारे India में डेथ पेनल्टी सबसे अंतिम बार अकॉर्डिंग टू द फैक्ट 30 जुलाई 2015 को दिया गया। मतलब जो फांसी की सब बोलते हो, फांसी में तुरंत डेथ पेनल्टी मिलता है, लास्ट आप लोग का 2015 में मिला था एग्जैक्टली। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या है। Although welcomed by many, the new amendment has also been criticized by the number of activities. देखो जो भी लॉ बनता है ना, कोई ना कोई रहता है इसको विरोध करने वाला। ठीक है, who have questioned whether the death penalty is really an effective deterrent. इन लोगों ने पूछा कि क्या सही में डेथ पेनल्टी एक ऐसा पनिशमेंट है जिससे सोसाइटी में एक डर पैदा होता है, क्या ये सही है? This is a question that has been debated around the world. Does toughing the sentence actually reduce crime? Some evidence from the neighboring country would suggest otherwise. मतलब कुछ देखो, हर चीज़ के लिए हम लोग रेफरेंस भी लेते हैं, कहाँ का, अदर कंट्रीज का, कि अदर कंट्रीज में इसके ऊपर क्या चीज़ है, तो वो चीज़ हम India में भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है बेटा कामिनी, डेथ पेनल्टी का मतलब होता है मरने का। जैसे एक होता है लाइफ इम्प्रिजनमेंट, 7 साल की सजा, 10 साल की सजा, डेथ पेनल्टी दैट इज सजाए मौत, मौत की सजा। ठीक है, experts say that major argument against imposing the death penalty for rape is that it is actually deter the system from handling out conviction. मतलब ये सब चीज़ें जो डेथ पेनल्टी है, जैसे रेप हो गया, इन सब जो क्राइम में मिलनी चाहिए आप लोगों का। ठीक है, The slow pace of the justice system has also been cited issue, the long drawn out out trials. आपको मालूम है ना, चाहे हम जानते हैं कि इस लड़के ने रेप किया, हम जानते हैं कि इसने मर्डर किया, बट स्टिल तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, ये चीज़ आप लोगों का गिवन है, ये चीज़ आप लोगों का गिवन है, तारीख पे तारीख। In India often mean that victim have to wait for year before they can get justice, and in the cases where the death penalty has been handed out, those conviction has many chances to appeal against their sentence. ये भी सही है। मान लो कोई रेप विक्टिम है, ट्रायल कोर्ट ने बोला डेथ पेनल्टी, अब जो क्रिमिनल है उसके पास हाई कोर्ट के लिए अपील है, सुप्रीम कोर्ट के लिए अपील है, इवन प्रेसिडेंट से मर्सी पिटीशन ले सकता है, मतलब प्रेसिडेंट से अपील कर सकता है कि मेरी सजा को डेथ पेनल्टी से इम्प्रिजनमेंट में कन्वर्ट कर दिया जाए। तो what is this? This show that कि हमारे India में कितना चीज़ों को सही करने की ज़रूरत है। Is that okay? तो ये आप लोग का ये लाइन कह रहा है। The man convicted in India most high profile rape case in recent, recent year, a medical student who died of her injury after being raped in December 2012. अब क्लास आपको मालूम होना चाहिए 2012 का ये जो केस है, a medical student who died of her injury after being raped in December 2012 are still appealing against the death penalty handed out by fast track trial court in September 2013. मालूम चला कौन सा केस है ये? मालूम चला क्लास ये कौन सा केस की बात कर रहे हैं? 2012 में मेडिकल स्टूडेंट मूवी देखने गई अपने फ्रेंड के साथ, आते वक्त जो रेप हुआ छह लोगों ने किया। भाई क्रिमिनल सिस्टम हम लोगों का हिल गया उस रेप से, ठीक है। Robust law would in fact have a very limited impact on reducing the crime unless they are accompanied by the change in the attitude of the police, judiciary, government officer and the society. ठीक है, that's it. बताइए class, is that clear? Damini rape case, exactly. What is lethal injection if death penalty? Shashi Kumar, lethal injection is basically मतलब ऐसा इंजेक्शन जिससे इंसान धीमे धीमे मर जाता है। Ma'am what is fast track court? बेटा फास्ट ट्रैक कोर्ट का मतलब होता है, जैसे देखो एक नॉर्मल कोर्ट होता है जहाँ पे पूरा हमें प्रोसीजर को फॉलो करना है। जब कोर्ट रेफर करता है मैटर को फास्ट ट्रैक कोर्ट में, तो फास्ट ट्रैक कोर्ट में जल्द से जल्द आपका निपटारा होना चाहिए, मतलब उसको स्पेशली हैंडल किया जाएगा। Yes, fun with Vidisha, fun with Vidisha. We can clear the CLAT in the 1 month if you have a clear, if you can clear your concept. आज से मॉक पेपर शुरू कर दो, कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो, you can crack the exam, you can crack the exam.
ठीक है, तो चलिए जी, दी अबव पैसेज, सबसे पहला question, indicate that death penalty has been introduced for what? सबसे पहले का एग्जैक्ट आंसर बताइए, बताइए क्लास इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है। Good afternoon Mehndi Verma, happy Navratri बेटा, जल्दी बताइए। Farhan Khan, robust law means जो लॉ आपके ऑलरेडी बन चुके हैं। Above passage indicate that death penalty has been introduced for, मतलब डेथ पेनल्टी किसके लिए बना है बेटा? Death penalty according to the passage rarest to rarest case के लिए बना है, गिवन नहीं है तो D will be the right answer. बेटा सी क्यों बोला आप लोगों ने, सी क्यों बोला? डेथ पेनल्टी में दिया था ना, रेयरेस्ट टू रेयरेस्ट केस में आप लोगों का ये था, रेयरेस्ट टू रेयरेस्ट केस में। Is that okay? Next, according to the author the introduction of death penalty is likely to what? Fourth, according to author the introduction of death penalty is likely to, मतलब जो डेथ पेनल्टी का इंट्रोडक्शन है दैट इज लाइकली टू, मतलब डेथ सेंटेंस में भी मालूम है ना कितने सारे, हाँ, मतलब क्रिमिनल के पास ऑप्शंस रहते हैं। फन विथ विदिशा यार, यस यू कैन क्रैक यार, यू कैन क्रैक बेटा। Vidisha now stop it. Hello Anjali, यार ये लड़की पागल हो गई है बेटा, स्पैम मत भेजिए, I will just remove you. So यहाँ पे class excellent, this is the right answer. Death penalty maybe we have a so many options to just go to the further court. Excellent class, B is the right answer. What does rarest to rare means? इसका मतलब क्या है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, क्या पता कोई पैराग्राफ इसमें से आप लोग का फंस जाए, क्या पता कोई पैराग्राफ इसमें से क्लास आप लोगों का फंस जाए। जल्दी बताइए।
What does rarest to rare means in the legal terms? Fourth का एग्जैक्ट आंसर बताइए जल्दी। Fourth, once in a decade, left to the interpretation of court in the case where victim has been raped, sodomized, mutilated and killed. Fourth का, फोर्थ का एग्जैक्ट आंसर क्या है? रेयरेस्ट टू रेयरेस्ट केस का लीगल टर्म में मतलब है, ये तो बिल्कुल नहीं, यही चीज नहीं है बेटा, नन ऑफ द अबव, कोई एग्जैक्ट इसका डेफिनेशन नहीं है। आप लोगों ने वंस इन अ डिकेड क्यों बोला? आप लोगों ने वंस इन अ डिकेड क्यों बोला? ये कब हमने पढ़ा? मतलब दस साल में एक बार। ये क्या आंसर हुआ? दस साल में एक बार। But what is the one of the main issue with handling out death penalties? बताइए, what is the one of the main issue with handling the death penalty? बताइए क्या मेन इशू होता है डेथ पेनल्टीज के केसेस को लेने के लिए? What is the main issue? It actually deter the system from handling out conviction, the slow pace of the justice system, a very little impact on the change of rate of crime, all of the above. बहुत इजी है, तुक्के मत लगाइए, टू द पॉइंट चीज़ों को बोलिए, टू द पॉइंट चीज़ों को बोलिए यहाँ पे। तो यहाँ पे पांचवे का एग्जैक्ट आंसर क्या है? जब डेथ पेनल्टी को हैंडल किया जाता है, it actually deter the system from handling out the convictions. मतलब एक डर रहता है ना, मान लीजिए डेथ पेनल्टी दे दिया, क्या पता उसका कोई रिलेटिव ये सब हमला कर दे, तो किसी को डेथ पेनल्टी देना भी एक आप लोगों का एक क्वेश्चन मार्क होता है। श्रिम बेटा, रेयरेस्ट टू रेयर का एग्जैक्ट मतलब होता है ऐसे क्राइम जो मतलब आज तक ऐसा हुआ नहीं। भाई दामिनी रेप केस में किसी ने सोचा था कि भाई वो लड़का रॉड इंसर्ट कर देगा, that is rarest to rarest case. भाई ऐसा केस जो हमने कभी सोचा नहीं था, वैसा अगर घटित होता है तो उसमें आप लोग का डेथ पेनल्टी मिलना चाहिए, दैट्स इट। तो क्लास ये आप लोगों का फिनिश हो गया। जल्दी बताइए किसके फाइव आउट ऑफ फाइव मार्क्स हैं। अनूप बेटा मैंने आपको बता दिया रेयरेस्ट टू रेयरेस्ट केस का मतलब। जल्दी क्लास, मैंने बता दिया रेयरेस्ट टू रेयरेस्ट केस का मतलब। बहुत बढ़िया बेटा, कोशिश करो Neelam, Nirmal full out of full marks लाने का, so that it will be easy for you people. ठीक है, चलिए पांचवा, black economy. What is economy? जो कॉमर्स बैकग्राउंड के होंगे आप लोग इकोनॉमिक सब्जेक्ट पढ़ते होंगे ना, India में कितने पैसे आए, पैसे कितना एक्सपेंडिचर हुआ, कितना आपका किसी कंट्री से लिया, कितना सामान आ रहा है, कितना सामान जा रहा है, तो ये सब हमारे इकोनॉमिक को क्या करता है, शो करता है। ठीक है, तो यहाँ पे various government have taken step to tackle the black economic in the last 70 year. तो what is black economic, समझ जाइए। कुछ हमारे India में कुछ ऐसे लोग हैं जो चीज़ों को मिसयूज कर रहे हैं, प्रॉफिट खूब कमा रहे हैं, प्रॉफिट खूब कमा रहे हैं। ठीक है, <coughs> many committees and commission, committees का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ पीपल, और कमीशन का भी मतलब क्या होता है, group of people. Many committees and commission have been set up to study the problem and they have made thousand of suggestion and hundred have been implemented. मतलब ये जो कमीशन और कमिटीज बैठता है, that is a group of people जो अपने अच्छे अच्छे आइडियाज़ को देते हैं, तो इनमें से काफ़ी आइडिया सजेशंस होते हैं और काफ़ी आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट भी किया गया है। That's it. ठीक है राम, इस पैराग्राफ के बाद ब्रेक मिलेगा। मतलब मैम को कहना चाहिए कि मुझे ब्रेक दे दो बेटा, और तुम मुझसे कह रहे हो कि मैम मुझे ब्रेक दे दीजिए। क्या बच्चे हो यार, बी स्ट्रांग। एक बार तीन घंटा सेशन हो जाए उसके बाद आप लोग को ब्रेक मिलेगा, पंद्रह मिनट का, खाना वाना खा के आइएगा, मैम भी खाना खा के आएँगे, अभी चुपचाप पढ़ाई पे ध्यान दो। इन 2016 डीमोनेटाइजेशन, सबको मालूम है ना what is demonetization? जब हम लोगों का पुराना नोट कन्वर्ट हुआ था नए नोट में। So in 2016 demonetization was announced with a big bang. It caused untold misery to the poor who never generated any black income, while those generating the black income and who had accumulated much black wealth went scot-free. भाई क्या हुआ था इसमें, मतलब जिनके पास, सोचो 2016 से पहले जिन्होंने पैसा इकट्ठा करके रखा होगा घर में, राइट ना, पैसा इकट्ठा करके रखा होगा, नोटबंदी दस दिन में जिसको नोट चेंज कराना है कराइए पुराना नोट, वरना बंद। सोचो जिसके पास ढाई सौ, तीन सौ, पाँच हजार, एक हजार करोड़ का करेंसी रखा है घर में, अब वो बेटा बैंक में जाएगा तो बैंक क्या करेगा, सीधा उसको जेल होगा। That much of currency is not allowed कि आप लोग अपने घर में रखें। यही तो हुआ था।
याद करो भाई, मैं भी लाइन में लगी थी बैंक में, जो पुराने नोट थे हम लोग उसको क्या कर रहे थे। स्कॉट फ्री का मतलब बिल्कुल ये जो पर्सन है ना जिनके पास काला धन था वो बिल्कुल अचंभित हो गए थे, शॉक्ड। ऐसा डिसीजन था बेटा, ऐसा डिसीजन था आप लोग का, ठीक है। The problem did not get solved. The reason is that the underlying causes of the black economic existence is not technical economic but political and remain unresolved. जो ब्लैक इकोनॉमिक है ना बेटा, आप देख लो, that is political and that remain unresolved. मतलब कहीं ना कहीं इसमें आप लोगों का पॉलिटिक्स क्या है, इन्वॉल्व होता है कहीं ना कहीं। अच्छा, आपके पास अभी भी पुराना नोट है, बहुत बढ़िया, ठीक है। कुछ डाउट किसमें, किसी को, किसी को कोई डाउट इसमें जल्दी बताइए, कोई दिक्कत किसी को इसमें, इस पैराग्राफ में? नोटबंदी जल्दी बताओ। मैम बहुत लोगों को हार्ट अटैक आ गया था। <laughs> ऐसा नहीं है, हाँ, लेकिन कई मम्मियों के अंदर से भी पैसे निकाले गए थे जो मम्मी लोग छुपा छुपा के रखती हैं, राइट। अरे गौरव शर्मा यार यहाँ पे ध्यान दो ना तुम। अमित भदाना से मिली कि नहीं मिली पगले। Proponent of GST that is goods and services tax. GST जानते हो ना, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। जो भी गुड्स खरीदते हो, जो भी सर्विसेज आप लेते हो, रेस्टोरेंट में खाना खाने गए, जब बिल पेमेंट करते हो तो बिल सपोज 1500 का आया तो आपको जीएसटी भी पे करना पड़ता है, तो वो टैक्स होता है। तो टैक्स किसके ऊपर? गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर टैक्स किसको जाता है? गवर्नमेंट को जाता है टैक्स, ठीक है। So, proponent of GST have been arguing that it would help tackle the black economic since all inputs and output in the entire chain of production and distribution would be computerized. As argued, this is not entirely true for the Indian GST since it has various exemptions and certain key commodities are kept out of the preview. Class, जैसे देखो, अगर आई होप सो जीएसटी आप लोगों को मालूम होगा क्या होता है। गुड्स और सर्विसेज पे आप लोग का लगाया जाता है, स्टेट जीएसटी भी होता है, सेंट्रल जीएसटी भी होता है, ठीक है। So you have to पे, तो मतलब एक तरह से जो सर्विस हम ले रहे हैं, so we have to put something amount to the, to the government, so that government इन पैसों का क्या करती है, डेवलपमेंट में यूज करती है। भाई गवर्नमेंट के पास फ्री में थोड़ा ना पैसा आता है, तो जो जब आप जॉब करोगे ना तो in job you have to pay the tax. तो ये सब टैक्स के पैसे हैं जो आप लोगों का इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है, कोई भी सिचुएशन आप लोग का आ गया तो उन सब में पैसा आप लोग का यूज होता है।
ओके, बहुत बढ़िया। Further, small and cottage sector are largely outside its scope. More importantly, Indian business are adept at keeping two set of accounts and they are continue to so. Finally, it is believed that digitalization would help digitalization would help tackle the black economic. मतलब अगर हमारे India में, जैसे नहीं हमारा मोदी गवर्नमेंट क्या बोलता है, India को हम डिजिटल India बनाएंगे। So what is digital India? Digital India का मतलब होता है कैश बंद करो, सब चीज़ ऑनलाइन के थ्रू। I think अभी की डेट में हम वही कर रहे हैं। जितने भी आप लोगों के जो सिस्टम पार्टिसिपेंट्स आए हैं, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, ये सब क्या है, ये सब आप लोगों के they are the medium जिससे कि हमारा India डिजिटल India बन रहा है। ठीक है। It is argued that the informal sector would get formalized and come under the tax net. This is an incorrect understanding of the nature of black economic in India. Most of the organized, अच्छा, most of the unorganized sector earn incomes by the way of below taxable limit. To understand this, it is important to know that in India, taxation began at a multiple per capita incomes and income inequality is high. मतलब क्लास जो टैक्स, जैसे आप जब लोग बड़े हो जाओगे, आप लोग, ठीक है, जब आप लोग बड़े हो जाएंगे तो जब पैसा कमाने लगेंगे तो अकॉर्डिंग टू द सैलरी आप लोगों को टैक्स पे करना पड़ता है। जैसे पाँच लाख, पाँच लाख तक का इनकम है, दस लाख का, पंद्रह लाख का, तो पहले ज़ीरो परसेंट, फिर फाइव परसेंट, फिर टेन परसेंट। जिनका सैलरी तीस लाख से तीस लाख तक होता है उनको पंद्रह परसेंट टैक्स पे करना पड़ता है। तो according to the income you have to pay the tax. इसलिए ज़्यादा ज़्यादा पैसा कमाओ, ठीक है। Hence a vast majority of the people earn incomes by the way below the taxable limit. मतलब हमारे India में ऐसे बहुत से लोग हैं बेटा जो टैक्स लिमिट से कम पैसा कमाते हैं। यानी कि सपोज आपका इनकम तीन लाख तक का है, राइट। जो भी प्राइवेट कॉलेज से लॉ करता है ना, सुन लो मेरी बात ध्यान से, जो भी आप लोग का प्राइवेट कॉलेज से लॉ करता है ना, तो भाई जो नौकरी लगती है ना, नौकरी आप लोग का तीन चार लाख का लगता है। या जो गांव में काम करते हैं तो गांव के लोग भी क्या करते हैं, तीन चार लाख से कम का कमाते हैं। तो इन लोगों को कोई टैक्स पे नहीं करना पड़ता, because ये हमारा लॉ है। तो लॉ का अलग-अलग क्या है, टैक्स रिजाइमे है कि कितने को कितना परसेंट पे करना पड़ता है, ठीक है।
An overwhelming majority of those people below taxable limit belong to the low paid, मतलब जो भी कम कमाते हैं वो या तो इनफॉर्मल सेक्टर के होते हैं या तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के होते हैं। अब जो लड़की है ब्यूटी पार्लर सर्विस कर रही है, जो फ्रेशर्स हैं या कोई भी हमने ऐसी शॉप खोल रखी है, तो भाई इनकम कम होता है, तो आप लोगों को टैक्स पे नहीं करना है। एक्सीलेंट जिया, गुड बेटा। मैम जीएसटी प्राइवेट जॉब करने वालों को भी, बिल्कुल टेक्निकल आर्ट, बिल्कुल, मतलब क्या प्राइवेट वाले नहीं करेंगे? हैं प्राइवेट वाले क्या पे नहीं करेंगे? प्राइवेट वालों को भी पे करना है। मैंने क्या बोला, जो टैक्स का स्लैब है ना सबके लिए है, अप टू फाइव लाख इतना पे, पाँच लाख से दस लाख इतना पे, दस से पंद्रह लाख इतना पे, पंद्रह से तीस लाख इतना पे, तीस लाख अबव इतना पे। बेटा हर सेगमेंट के परसेंटेज गिवन है and this is followed by every organisation. समझ में आ गया? और यही जो बंदा टैक्स पे नहीं करता ना, तो यही पैसा आप लोगों का क्या हो जाता है, ब्लैक मनी। समझ में आ गया? यही पैसा आप लोगों का क्या हो जाता है, ब्लैक मनी हो जाता है। Not only is the perception that black incomes are generated in the informal sector, मतलब जो ब्लैक इनकम है, ब्लैक इनकम का मतलब होता है काला धन। काला धन मतलब जो लीगली नहीं आता, इलीगली आता है। तो कहाँ से आता है? Informal sector, incorrect. Okay, but there are also other misperception about the black economic. For instance, demonetization was premised on the noti-, on the notion that black means cash. This lead to the unfortunate conclusion that if cash is squeezed out of the system, then the black economic would disappear at one stroke. मतलब क्लास, जो आप लोग का ब्लैक मनी है, अगर वो हट जाए हमारे इंडिया से, तो आई थिंक ये जो ब्लैक इकोनॉमिक है ना, इकोनॉमी वर्ड है, वो हमारे इंडिया से ही हट जाएगा। क्या ये पॉसिबल है? क्या ये पॉसिबल है क्लास? जल्दी बताइए। और काला धन पता है ना आपको क्लास, सपोज पॉलिटिशियंस, मिठाइयाँ बहुत आती हैं, क्रिमिनल्स, टेररिस्ट, पैसा क्या करते हैं, ड्रग्स बेच के, ड्रग्स बेचा, ड्रग्स में जानते ही हो कितना पैसा आता है। तो ये सब पैसा क्या है? दैट पैसा इज कॉल्ड ब्लैक मनी। भाई जो पर्सन सैलरीड बेस है, आप लोग जज बन गए, आप लोग आईएएस बन गए, तो आप लोगों को अच्छा खासा इनकम मिलता है, लेकिन आपने क्या किया, घूस लेना भी स्टार्ट कर दिया। एक काम करने का मैं एक करोड़ लूंगा, तो ये जो एक करोड़ घूस से आ रहा है ना, दैट इज ब्लैक मनी।
समझ में आ गया? That is called black money. It has been argued that the use of technology can help curtail the black economy. मतलब ऐसा बोला जा रहा है टेक्नोलॉजी के यूज से हम क्या कर सकते हैं, ब्लैक इकोनॉमिक को खत्म कर सकते हैं। <laughs> एग्जैक्टली संजू, ठीक है। It is felt that the human element is incorrigible, so it needs to be eliminated from the business transaction if the black money is to be eradicated. The underlying assumption is that the human element can be eliminated in the running of society. This is flawed notion since it is a human being who operate technology. ये ह्यूमन बीइंग ही है जो टेक्नोलॉजी को चलाता है। Even if the number of human beings running system can be reduced, as long human intervention is needed, illegality can be persistence. The idea that more laws are to be needed to check the growth of black economic. As explained in the book on the Indian economic by this author, there can be no perfect law. Author का क्या कहना है? There can be no perfect law since human ingenuity can be found by the way of circum, circumventing any law. Tackling the black economic is a political and a societal issue which only movement can be addressed. एक बात बताओ, गूगल पे अगर आप लोग यहाँ पे गूगल पे यूज़ करते हैं तो भाई ये भी जो डिजिटल मीडिया है हम लोगों का पेमेंट करने का, जब नया नया आया सबने क्या किया, इसको इंस्टॉल किया। जैसे गूगल पे एक ऐप होता है, हम पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक पर्सन से दूसरे पर्सन को, राइट। अब इसमें भी आप लोगों के जो ट्रांजैक्शंस हैं उसको क्या किया जाता है, जैसे कोरोना में भाई अगर आपने कुछ ओटीपी शेयर किया तो जो आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो डिजिटल मीडिया के अकॉर्डिंग, वो आप लोगों का ट्रांसफ़र उस हैकर के अकाउंट में आ सकता है। तो ये भी क्या है आप लोगों का, ये भी एक वे बन गया है किस चीज़ का, मतलब लोग इसको मिसयूज करने लगे हैं। क्या करने लगे हैं इसको, लोग मिसयूज करने लगे हैं, ठीक है बेटा शनाया, बिल्कुल ये एएमयू के लिए भी है यार, एएमयू के लिए भी है ये आप लोग का। There is a needed to change the consciousness of the public at large so that they demand accountability from the elected representative, but the public is also compromised. जो भी नई सरकार आती है, हम चाहते हैं ना कि हमारा देश का भला हो, जो भी सरकार आए हमारे भलाई के बारे में काम करे। तो ये सब चीज़ आप लोगों का क्या है, गिवन है, ठीक है। It's vote for a person for his own caste. हम लोग क्या करते हैं, जब कोई सरकार चुननी होती है तो हम क्या करते हैं, हम देखते हैं क्या ये हमारी कास्ट का है, क्या ये हमारे रिलीजन का है, क्या ये हमारी कम्युनिटी का है। Even if they are corrupt, भले ही वो करप्ट है लेकिन वो हमारा, हमारे कास्ट का है, हम उसी को वोट देंगे। ये रियलिटी है।
ये क्लास रियलिटी है, होता है ना, बिहारी बिहारी भाई, यूपी यूपी भाई, पंजाबी पंजाबी भाई, भले ही करप्ट हो लेकिन हम वोट उसी को देंगे। यही चीज़ आपका यहाँ बोला, यहीं से तो करप्शन स्टार्ट होता है, यहीं से। जैसे वोटिंग में रियलिटी है, वोटिंग में क्या होता है, मान लो कोई स्टेट का वोटिंग हो रहा है, हर घर में हजार हजार का पत्ती पहुँचा दिया गया। इससे क्या होता है, जिसने हजार का पत्ती पहुँचाया हम उसको वोट देंगे। That is reality. बिल्कुल सही है बेटा, ये मत बोलना कि मैम आप झूठ बोल रहे हो। The public chooses one who will do their work regardless of legality, given that police policies fail. There is also growing belief that one community can only gain at the expense of another. एक कम्युनिटी ऊपर कैसे उठती है उसी दूसरे कम्युनिटी की वजह से, ठीक है। People have come to believe that it is a zero sum game and not a positive sum game. GST does not dismantle the triad and hence cannot tackle the black economic. As argued above, way of circumvent the GST law will emerge to enable the black economic. मतलब जो GST law आया है इससे ऐसा कहा जा रहा है ब्लैक इकोनॉमिक हम लोगों का धीरे-धीरे खत्म हो सकता है and even its form changes. That's it. ये पैराग्राफ बड़ा है लेकिन चीज़ें बहुत सिंपल थी। ब्लैक इकोनॉमिक बताया गया है। ब्लैक इकोनॉमिक का मतलब क्या होता है, एक तरह से पैसा, काला धन जो आता है उससे क्या होता है, हमारा इकोनॉमिक गिरता है। तो इसको सही करने के लिए हम अपने इंडिया को डिसलाइज कर रहे हैं, हम जीएसटी का प्रोविजन ला रहे हैं, हमने डीमोनेटाइजेशन किया। यही तो पैराग्राफ है आप लोग का। यार आपको पैराग्राफ में हर एक वर्ड को नहीं समझना है, ऐसा करोगे तो कभी पैराग्राफ कर ही नहीं पाओगे। पैराग्राफ का आपको क्रक्स यहाँ पे समझना है। समझ में आ गया? Exactly exactly. और आसमा मैंने अपने गांव में देखा है, गांव में तो लोग ड्रेस चेंज कर करके जाएंगे वोट देने के लिए। मैं एक बार वोट देने गई, फिर मैंने ड्रेस चेंज किया और वो मार्क नहीं लगा के आएंगे ताकि वो दोबारा से वोट देने जाए। That is a reality, that is reality. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं question. Above passage which of the following conclusion, मतलब इस पैसेज से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं क्लास बताओ। बिल्कुल पीएम भी टैक्स पे करते हैं। जल्दी बताओ क्लास, सब कोई टैक्स पे करता है। अबव पैसेज से क्या कंक्लूजन निकल के आ सकता है? Demonetisation did not hit the target audience for which it was intended. मतलब डीमोनेटाइजेशन जिस वे में किया गया था उसने वैसा चीज नहीं कर पाया जैसा कि उम्मीद था।
मतलब आपको मालूम है ना, अब 2000 के नोट नहीं छपते, तो लोग कहीं ना कहीं से जुगाड़ कर ही लेते हैं, लोग कहीं ना कहीं से जुगाड़ आप लोगों का कर ही लेते हैं। बताइए क्लास फर्स्ट का एग्जैक्ट आंसर, और सबने यहाँ पे सही बोला है, A is the right answer. Author has used the term black economic. Class black economic का क्या मतलब है? ये देखो पुष्प, पुष्पक सिंह मारूँगी थप्पड़ है, तुम लॉ के स्टूडेंट कहलाने लायक नहीं हो अगर तुम चार चार वोट दे रहे हो एक दिन में। हाँ जी क्लास सेकंड का, what is black economic? देखो, where tax rate is low, tax is nil, economic where money majorly exist in digitalised form, ऐसा तो हमने कहीं पढ़ा ही नहीं। क्वेश्चंस को ऐसे भी आप लोग सॉल्व कर सकते हो, लीगल आपका ऐसे भी क्वेश्चंस को आप लोग क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, समझे? Next, the author classify India's workforce into, मतलब India का जो लोग काम करते हैं उसको किस किस कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। थर्ड का एग्जैक्ट आंसर बताइए। कीप सपोर्टिंग बेटा। लीगल का, लीगल स्टडी का क्लास आपका ट्यूसडे और थर्सडे को ढाई बजे होगा हमेशा। अभी सब टीचर का अल्टरनेटिव क्लास चल रहा है, बाद में आप लोग का रेगुलर चलेगा। बताओ क्लास, ऑथर ने India के वर्कफोर्स को किस किस पार्ट में डिवाइड किया गया है? अरे कैसे बच्चे हो तुम लोग, हैं ब्रेक मांग रहे हो? मैम नहीं ब्रेक मांग रहे, तुम लोग ब्रेक बहुत तुम लोग को चाहिए। तो यहाँ पे class organise, organise sector, formal, informal, C is the right answer. ठीक है, a vast majority of people in the unorganised sector, बताइए क्या करते हैं? <clears throat> बताओ क्लास फोर्थ का एग्जैक्ट आंसर क्या है? जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में लोग काम करते हैं, क्या वो बेसिकली टैक्स के स्लैब में आते हैं? बताइए, क्या वो लोग टैक्स के स्लैब में आते हैं? जल्दी बताइए, यस या नो। <clears throat> क्या वो लोग टैक्स के स्लैब में आते हैं? <clears throat> बोलो बोलो बोलो।
तो यहाँ पे C is the right answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, this is the right answer. बताइए किस किस के full out of full marks आए, किस किस के full out of full marks आए, जल्दी बताइए। किस किस बच्चे के full out of full marks आए, जल्दी बताइए। Full out of full marks किस किस के आए? एक्सेलेंट, ठीक है, जल्दी बताओ किस किस के full out of full marks आए। एक्सेलेंट। अब देख लो, इतना बड़ा पैराग्राफ था, क्वेश्चंस थे ना इजी। देखो सबका पिंक हाथ दिख रहा है, इसीलिए घबराया मत करो। जब भी आप लोग का पैराग्राफ आए, पैराग्राफ को भले ही एक पेज पूरा दिया है, डेढ़ पेज का दिया है, घबराना मत, क्वेश्चंस बहुत इजी पूछे जाते हैं। समझ में आ गया? तो अब आप लोग का टाइम हो रहा है साढ़े बारह। Nikkita Mam ब्रेक दे रही है 12:45, sharp 12:45 PM I will start the class. Sharp 12:45 PM class will start. Okay, चलो खा पी लो अच्छे से। Okay, 12:45 I will start the class.
Hello everyone, I hope so. सब लोग जल्दी जल्दी आ जाइए। यस मैम दोबारा से एनर्जी गेन करके आ चुकी हैं। <laughs> जल्दी आइए क्लास फटाफट। आपस में डिस्कस कर लिया करो कैसी तैयारी चल रही है, कितना तुमने मॉक पेपर सॉल्व किया। ऐसा भी होता है ना कभी कभी गौरी, हम लोग पूछते हैं कि तुमने भाई कितना मॉक पेपर सॉल्व किया, उसने बोला सौ। अब सौ सुन के ही हम लोगों को हार्ट अटैक आ जाता है, अरे यार सौ मॉक कर दिया मैंने, अभी तो दस ही मॉक किया है। तो कभी कभार आप लोग का ये भी होता है, <clears throat> राइट। <clears throat> जल्दी आ जाइए सबके सब, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जल्दी आइए। We will start our session from 12:45 because we have just given the time. और हम लोगों ने सोची अभी तक, अभी तो बहुत पैराग्राफ लेके आई हूँ आप लोग के सामने, छः घंटे का पैराग्राफ है भाई, छः घंटे का हम लोग का सेशन होने जा रहा है Legal Reasoning का, जिसमें हम लोगों ने कंप्लीट किया है सारा सेगमेंट और क्वेश्चंस पे क्वेश्चंस, क्वेश्चंस पे क्वेश्चंस। अरे अभी पढ़ा नहीं रही बाबा, अभी मैं पढ़ा नहीं रही, जस्ट आप लोगों से बातें कर रही हूँ। From 12:45 the session will start. <laughs> Don't worry. From 12:45 the session will be start. Marathon करने का ना बेसिक रीजन ये था, ज़्यादा से ज़्यादा पैराग्राफ आप लोगों के पास पहुंचे, सो that आप लोग पैराग्राफ वाइज यहाँ पे क्वेश्चंस करें। ठीक है, चलिए जी जल्दी आइए, कोई नहीं अभी और क्वेश्चंस करेंगे।
नूर बेटा खाना वाना खा लीजिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन हम लोग अपना। टाइम हो गया हम लोगों का। यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स हैं, सेशन को शुरू करने से पहले again I am saying Vijayadashami पर्व है, राइट। 80% का डिस्काउंट, चाहे आप लोग कल से आप लोग का CLAT का जो क्रैश कोर्स है सेकंड वाला शुरू होने जा रहा है, तो अगर आप लोगों को राइट क्रैश कोर्स को डिटेल में कॉन्सेप्ट पढ़ना है, 20 मॉक पेपर नया चाहिए, ई बुक्स चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियरिटी डिटेल में चाहिए, तो चाहे तो क्लास आप लोग यहाँ पे जो आप लोगों का ये नया बैच है जो 23 अक्टूबर से शुरू हो रहा है, ये आप लोग बैच क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं, जहाँ पे आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियरिटी 20 मॉक पेपर मिलेगा, ई बुक्स मिलेंगे आप लोगों को, डाउट सेशन, मेंटोरशिप और रिकॉर्डेड सेशन मिलेगा जो हम पढ़े हैं। तो ये आप लोगों का कल से ही शुरू हो रहा है। आप लोग कूपन कोड यूज कर सकते हैं Y three nine one P for the maximum discount. समझ में आ गया? सो, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं आप लोग बेटा इस बैच को ले सकते हैं, कल से शुरू हो रहा है। अभी भी CLAT के फॉर्म आप लोगों के ओपन है, 3 नवंबर आप लोगों का CLAT का लास्ट फॉर्म ओपन है, ठीक है। चलिए जी स्टार्ट करते हैं सेशन अपना। Okay, unlike the US, free speech in India is not absolute. Class, हमेशा से India में जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन का जो आप लोगों का फंडामेंटल राइट है, the fundamental right is very very much important. तो यहाँ पे जो फ्री स्पीच इन India है, यूएस में नहीं, मतलब यूएस में भी आप लोगों का भाई हर जगह फंडामेंटल राइट होते हैं। India में क्या है, India में we have a fundamental right but that is not absolute right. क्या बोला मैंने? That is not absolute, मतलब certain restrictions are there, certain restrictions are attached in the fundamental right, ये सबको मालूम होना चाहिए, ठीक है। Our constitution while guaranteeing the freedom of speech and expression places reasonable restriction. देखो क्लास, ये आप लोग का reasonable restrictions है, हमें मालूम है, इसीलिए तो फंडामेंटल राइट को नेगेटिव राइट भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें आपके रेस्ट्रिक्शंस हैं। On this basic human rights, journalist are often targeted. Class, जो हमारे India में, नॉट ओनली India, हर जगह जो जर्नलिस्ट होते हैं ना भाई, जर्नलिस्ट को भी आर्टिकल 19 का राइट है, लेकिन जर्नलिस्ट क्या चीज़ बोलना चाहिए, क्या चीज़ नहीं बोलना चाहिए, तो हमेशा क्या है बेटा, ये आप लोग का टारगेट है।
Journalists are often targeted by the state authority for their comments on social media. आप भी जानते हो जर्नलिस्ट कैसे कैसे कमेंट आप लोगों के डालते हैं, right. <clears throat> In September last year Delhi based journalist, मतलब ये दिल्ली बेस्ड एक जर्नलिस्ट की कहानी है, was arrested for his tweet on sculpture of Sun Temple in Konark. जैसे क्लास उड़ीसा में आप लोगों का कोणार्क टेम्पल है, तो ओके, तो कोणार्क में सन टेम्पल है आप लोगों का, तो उस जर्नलिस्ट ने कुछ बोला था उसके बारे में, ठीक है। And another journalist from Manipur, मतलब यहाँ पे एक जर्नलिस्ट कहाँ का है, ये आप लोगों का है दिल्ली बेस्ड, और दूसरा आप लोगों का कहाँ का है, Manipur, was booked under the stringent National Security Act 1980 and jailed for uploading a video on internet in which he made remark deemed to be the derogatory toward Chief Minister of State. मतलब मणिपुर के लड़के ने जो चीफ मिनिस्टर था उस स्टेट का, उसके बारे में कुछ गलत चीज़ें क्या किया था, पब्लिश किया था। तो ये दोनों क्या है आप लोग का क्लास, ये दोनों जर्नलिस्ट थे जिनके ऊपर गिरफ्तार किया गया। Is that okay? Okay, तो आप लोग का नेक्स्ट क्या है, देखिए class. In December, the Union Minister of Electronic and Information Technology, the nodal ministry for regulating matter on information technology and the internet, released a draft amendment to guidelines under the IT Act. देख लो मैंने क्या कहा था, आईटी एक्ट के ऊपर क्वेश्चन आता है तो जितना भी आप लोगों का ऑनलाइन चीज़ें होती है, if we are broadcasting anything, कुछ भी चीज़ कह रहे हैं हम लोग, तो ये कहाँ किस एक्ट के अंतर्गत आती है आप लोग का, आईटी एक्ट के अंतर्गत आता है। देखिए ध्यान से, किसके अंतर्गत, आईटी एक्ट के अंतर्गत आता है, which prescribe certain condition for content hosting platform to seek the protection from the third party content. तो आप समझ जाओ ये आप लोग का एक्ट क्या है। भाई जर्नलिस्ट को किस एक्ट के अंतर्गत गिरफ्तार किया होगा, आईटी एक्ट के अंतर्गत। That is important. The amendment which was brought along to tackle the menace of fake news and reduce the flow of obscene and illegal content on social media seek to mandate the use of automated filter for content takedown on the internet platform, require them to trace the originator of that information. भाई किसने उसको लीक किया, किसने ऑब्सीन मतलब जो अनाप शनाप आपके पिक्चरें होती हैं, इलीगल कंटेंट होता है, फेक न्यूज़ होता है, किसने किया। जैसे आपने देखा होगा अमिताभ बच्चन की जो पोती है आराध्या, उसके ऊपर किसी ने मतलब फालतू के कमेंट्स करते हैं, उन लोगों ने केस फाइल किया, तो कोर्ट का डिसीजन क्या आया कि जो इसका ओरिजिनेटर है, जो ये सब मीम को बनाता है, उसको पकड़ा जाए। समझ में आ गया, ये चीज़ आप लोग का है।
ठीक है, targeting the messaging app like WhatsApp, Signal, और आप भी जानते हैं ये सब चीज़ कैसे आप लोग का ब्रॉडकास्ट होता है, तो ये सब मीडिया होता है व्हाट्सअप, सिग्नल एंड टेलीग्राम, जिसके थ्रू आप लोग का जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ से वहाँ तक ब्रॉडकास्ट होता है। ठीक है, apart from the state authority, content sharing, social media company take down content in tandem with their community standard and the terms and condition. मतलब अब सोचिए, मान लीजिए कोई भी हमने चीज़ व्हाट्सएप के थ्रू ब्रॉडकास्ट किया, क्या व्हाट्सएप को भी हमें एक तरह से इस कंपनी को भी क्या हम लोगों को पनिशमेंट देना चाहिए? टेलीग्राम के थ्रू मैंने कुछ अपशब्द किसी को ब्रॉडकास्ट कर दिया, तो ये सब चीज़ के भी ऊपर क्या है, हमारे इंडिया में ये सब चीज़ लॉ बनना चाहिए। ठीक है, this is often arbitrary and inconsistent, लेकिन ये सब चीज़ क्या होगा, एक मनमाना शासन होगा और इनकंसिस्टेंट होगा। We believe that the draft amendment to the rules that regulate the platform liability undermines the free speech and privacy right to the, मतलब आप भी जानते हैं दो चीज़ें इसमें आप लोग का ब्रॉडकास्ट होता है। जैसे एक तरह से इंसान बोलता है भाई हमारा राइट टू प्राइवेसी और फ्री स्पीच, तो ये दोनों चीज़ क्या है आप लोग का, इस मेन आप लोगों का इस पैराग्राफ का बेसिक थीम है। कोई मेरा फोटो ब्रॉडकास्ट कर रहा है, मेरे राइट टू प्राइवेसी का वॉयलेशन है, और राइट टू प्राइवेसी अब मेरा फंडामेंटल राइट हो चुका है अंडर आर्टिकल 21। देखिए ध्यान से। Having said that, acknowledging the problem of circulation of illegal content, legitimate access to the law enforcement and disinformation on the internet, the law should mandate governance structure. मतलब लॉ को इसके लिए क्या होना चाहिए, बिल्कुल एक मैंडेटरी लॉ बनाना चाहिए। And the grievances mechanism, grievances mechanism का मतलब होता है जो इन जो इन सब चीज़ों का रेमेडी दे सके on the part of intermediaries, enabling quick take down of content determined as illegal by the judiciary and appropriate government. मतलब जुडिशरी को भी जब ऐसे मैटर आए तो तुरंत से तुरंत निपटारा करना चाहिए और तुरंत से तुरंत हम लोगों का इसके बेस पे लॉ बनना चाहिए। जब से हम लोगों का आई थिंक मोबाइल आया है, लैपटॉप आया है, जब से आप लोगों के ये सब सोशल मीडिया के ऐप्स आए हैं, तो सोचिए कितना सब चीज़ें हम लोग फेक फेक बना देते हैं। तो इन सब चीज़ों पे हमारा कंट्रोलिंग अथॉरिटी होना चाहिए, इन सब चीज़ों पे लॉ बनना चाहिए। भाई जुडिशरी को अगर ऐसे केसेस आए तो तुरंत से तुरंत निपटारा देना चाहिए। <clears throat> देखिए ध्यान से। ओके क्लास, अभी तक कोई डाउट किसी को? आपको समझ में आया ये एक्ट आप लोग का किस पे बेस्ड पे है? एग्जैक्टली। <coughs> अंजलि, डिफेमेशन का मतलब होता है किसी पे हमने गलत आरोप लगाया है, डिफेम किया है। अब गलत आरोप से वो बंदा जेल के अंदर है, ठीक है। अब इन्वेस्टिगेशन में मालूम चला कि जो मैंने आरोप लगाया था मैं खुद ही गलत हूँ, वो सही था। अब वो बंदा जो जेल के अंदर था बेटा अंजलि, वो मुझ पे केस फाइल करेगा मानहानि का कि Nikkita Mam आपके डिफेमेशन केस की वजह से मेरा मानहानि हुआ, मेरा जॉब गया। तो अब वो पर्सन जो मुझ पे केस फाइल करेगा ना, that is called malicious prosecution. समझ में आ गया? Next, the filter bubble. Class क्या है? The filter bubble effect where user are shown similar content result in reader not being exposed to opposing views, due to which they become easy target of disinformation. Tech companies must rethink their internal policy. Tech companies मतलब ये सब जो कंपनीज हैं जो सोशल मीडिया को एक तरह से चलाती हैं, they have to rethink their internal policy to ensure that self-initiated content takedowns are not arbitrary and user have right to voice their concern. Government agency should work with internet platform to educate the user in identifying the disinformation to check its spread. मतलब कुछ कुछ चीज़ें गवर्नमेंट को करना चाहिए, कुछ कुछ चीज़ें हमें करना चाहिए, ये सब चीज़ें। Lastly, the government should adhere to constitutionally mandate the principle and conduct of multi-stakeholder consultation before drafting internet policy to safeguard the varying interest of the interested parties. मतलब बेसिकली कैसे इन सब चीज़ों को इम्प्रूव किया जाए, कैसे सोशल मीडिया के थ्रू जो क्राइम होते हैं उनको रोका जाए, तो इस बेस पे आप लोग का ये पैराग्राफ है। That's it. Yes class, बताइए कोई दिक्कत किसी को? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये पैराग्राफ आप लोगों का आ चुका है? जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स है बेटा, सेशन को जितना हो सके लाइक करिए, सेशन को शेयर कर दीजिए, सेशन को क्लास जितना हो सके लाइक करिए, सेशन को शेयर करिए, that is very very much important. Ma'am defamation का चार्ज लगा सकते? बिल्कुल बेटा, सोशल मीडिया के थ्रू भी अगर मेरा नाम बदनाम हो रहा है डिफेमेशन लग सकता है। डिफेमेशन पढ़े नहीं हो क्या? रिटर्न भी हो सकता है, ओरल भी हो सकता है, पनिशमेंट तो मिलेगा ही इसको, ठीक है, दैट्स इट। चलो, which of the following views जल्दी बताइए can be correctly attributed to the author of the passages, बताइए क्लास। बेटा मेहंदी, आर्बिट्रेरी का मतलब मनमाना शासन, जैसे हिटलर था, हिटलर क्या करता था? मनमाना शासन करता था, ठीक है। बताओ इसका एग्जैक्ट आंसर, सिक्स्थ का एग्जैक्ट आंसर।
इस पैसेज का एग्जैक्ट क्या कहना चाह रहा है? कॉन्स्टी में दिक्कत क्यों आती है? क्योंकि कॉन्स्टी हमें समझ में नहीं आया, कंटेंट समझ में नहीं आया, इसलिए तुम्हें दिक्कत आ रही है कॉन्स्टी को करने में। बताइए क्लास, सेशन को फटाफट लाइक करते रहिए, सेशन को शेयर करते रहिए और ये सारे पैराग्राफ आप लोग को करने हैं आज। बहुत बढ़िया, जिसका भी आंसर है यहाँ पे बेटा, गवर्नमेंट के चॉइस से नहीं, पब्लिक इंटरेस्ट से हमेशा रेस्ट्रिक्शंस अप्लाई होते हैं। Author does not have any opinion about the free this. The freedom of free speech must be protected. A is the right answer. Excellent Palak, बहुत बढ़िया बेटा। चॉइसेस से नहीं होना चाहिए, पब्लिक इंटरेस्ट से हम रेस्ट्रिक्शंस को इम्पोज करते हैं, समझे? नेक्स्ट, इफ सोशल वेबसाइट से ट्विटर, मतलब यहाँ पे ट्विटर की बात हो रही है, uses the automated filter to take down the personal detail posted by celebrity of people who sent her rape threat and obscene picture in order to expose them, but does not take down the obscene content directed at the celebrity, would such action line with the amendment discussed by the author? क्या इस एक्ट को लेके हमारे ऑथर ने क्या कुछ बात कही है? यस बेटा उज़मा, यस। बताओ क्लास, सेकंड का एग्जैक्ट आंसर क्या है? मतलब सपोज एक, एक आपके सामने फैक्ट दिया है, सपोज कोई ट्विटर है, ट्विटर आप लोगों का एक सोशल मीडिया है, उसने क्या किया है, एक आप लोगों का फिल्टर लगा रखा है टू टेक डाउन द, जिससे कि इंसान के जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो आ जाते हैं, posted by celebrity of people who sent her rape threat and obscene picture in order to expose them but does not take down the obscene content directed at the celebrity. क्या ये एक्शन अमेंडमेंट हमारे ऑथर ने डिस्कस किया है? तो सेकंड का यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर है बेटा, ये सब चीज़ डिस्कस नहीं किया है। अभी तो सिर्फ हमने पैराग्राफ में वो देखा कि भाई गवर्नमेंट को ये करना चाहिए, ये होना चाहिए, कमीशन बनना चाहिए, कमेटी बनना चाहिए, बट एग्जैक्ट वे में ऐसा हम लोगों ने कुछ भी नहीं कहा। तो सेकंड का अंजलि बेटा B is the right answer. ठीक है, इस अमेंडमेंट को लेके बस बातें हो रही हैं, but we have not taken any action. So B will be the right answer here, B. इसको समझिए ध्यान से, इसको अच्छे से समझिए।
According to the author, which of the following method ensure better efficiency of news law proposed to be enacted in India? कौन सा सबसे बेस्ट मेथड है न्यूज लॉ जो कि आप लोगों का चलता है, बताइए। थर्ड का एग्जैक्ट आंसर क्या है? जैसे कोई भी न्यूज़ ये सब आती है ना तो क्रिटिसिज्म भी आते हैं आप लोग। क्रिटिसिज्म का मतलब है उसमें से क्या नेगेटिव चीज़ आप लोग का बन सकता है, ये भी आप लोग का हाईलाइट होता है। बताइए class, According to the author, which of the following method ensure better efficiency of the news law proposed to be enacted in India? Special committee ऐसा नहीं बात बोला, डिबेट थर्ड का <coughs> स्पेशल कमिटी बनना चाहिए to review the effectiveness of propose law नहीं, publicly releasing draft of propose, propose law and inviting objectional, मतलब जो उसमें से हमें लगता है कि ये क्रिटिसिज्म है, ये ऑब्जेक्शंस है, उसको हमें रेज करना चाहिए। A will be the right answer. Good Archana, <clears throat> A will be the right answer here. Excellent. How do users become, third के बाद सीधा फिफ्थ आ गया। How do users become easy target of disinformation? बताइए यूजर्स कैसे आप लोगों के टारगेट होते हैं regarding the disinformation. Last one, by being the filter bubble, by not being shown the opposing views. बताइए how do users become the easy target of disinformation? यहाँ पे by being in the filter bubble and by not being shown opposing views. C is the exactly right answer. बहुत बढ़िया, C is the right answer. शाबाश क्लास, दैट्स ग्रेट। वाह, अब हो जाओ रिलैक्स क्योंकि आ गया है आप लोग का topic that is very important. ये टॉपिक समझाना है, ये टॉपिक क्या हमें कामिनी समझाना है इस टॉपिक को बताइए, क्या ये टॉपिक हमें समझाना है क्लास? क्या ये टॉपिक समझाना है? बहुत बढ़िया खुशी, क्या ये टॉपिक समझाना है? इंस्टेंट ट्रिपल तलाक इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आप लोग का आ सकता है। The hurriedly enacted Muslim Women Protection of Rights on Marriage Act 2019, मतलब ये जल्दबाजी में, जल्दी में एक एक्ट बना आप लोग का, this one invalidates as well as criminalize the triple talaq. जब ट्रिपल तलाक का मामला कोर्ट में आया था तो उस समय कोर्ट के पास कोई लॉ नहीं था। तो आप भी जानते हो ना, जज को हमेशा लॉ के बेस पे जस्टिस देना है, ठीक है। शॉर्ट में समझाए, शॉर्ट में ही समझा रही हूँ, पूरा पढ़ रही हूँ मैं, चिंता मत करो। तो यहाँ पे तुरंत आप लोगों का लॉ बना जिसमें ट्रिपल तलाक को इनवैलिडेट बोला गया कि वैलिड नहीं है और क्रिमिनलाइज किया गया with a sentence up to 3 year, 3 साल का punishment for the Muslim man found guilty. This talaq is prevalent among one such subsector, that is Maslak of Sunnis. जैसे क्लास मुस्लिम कम्युनिटी भी शिया एंड सुन्नी में डिवाइडेड होती है, मतलब शिया कम्युनिटी, सुन्नी कम्युनिटी, तो ट्रिपल तलाक आप लोगों का इस कम्युनिटी का पार्ट है, ठीक है। अब मेजॉरिटी अमोंग इंडियंस मुस्लिम, मतलब इसमें से, इसमें मेजॉरिटी आप लोगों के इंडियंस मुस्लिम है। Ever since the Jawaharlal Nehru led government legislate the Hindu Marriage Act, Jawaharlal Nehru का जो गवर्नमेंट था उस समय हम लोग का हिंदू मैरिज एक्ट बना। A section of society has been harboring a grievances regarding why Muslims were spread a similar reform. ठीक है। In 1986, when Rajiv Gandhi led administration overturned the Supreme Court verdict in the favor of Shah Bano. अब देखो class, important case, Shah Bano. Through legislation snatching away her right to maintenance, the grievances reinforced. आप जानते हैं ना पहले क्या होता था, जो मुस्लिम वुमेन होती थी, ये हम केसेस को पढ़ भी चुके हैं, मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक भी बता दिया है केस का क्रक्स क्या है, राइट। तो शाह बानो बेगम में आप लोगों का क्या था, मेंटेनेंस सिर्फ मुस्लिम लॉ के अकॉर्डिंग इद्दत पीरियड तक मिलता था, राइट। इद्दत पीरियड के बाद मेंटेनेंस नहीं मिलता था। तो जब ये केस फाइल हुआ तो आप लोगों का कोर्ट का डिसीजन क्या आया, according to section 125 of CrPC which talks about the maintenance, अब मुस्लिम वुमेन को भी तब तक मेंटेनेंस मिलेगा जब तक उसका डिवोर्स नहीं हो जाता तब तक। That is important, okay.
This overturning of the verdict was conducted under pressure from the Muslim clergy who framed social conversation in the worst possible way, taking recourse of the street mobilization. Notably, this grievances was not limited to the Hindu right. ये चीज़ हिंदू में बिल्कुल आप लोग का अलग है। Hindu law that is different from the Muslim law. Okay, now उसके बाद आप लोगों का, अ, all India Muslim Personal Law Board president Ali Mian Nadvi confesses in his 1988 memory that's the Karwan e Zindagi, how he misled Rajiv Gandhi and made Prime Minister upturn the apex court verdict through the retrogressive legislation. आपको पता है, जैसे देखो गवर्नमेंट के भले ही आप लोगों के तीन ऑर्गन होते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट के भले ही आप लोगों के तीन ऑर्गन होते हैं, लेकिन हमेशा तीनों में टकरार होता है। जब मेंटेनेंस का बात आया था ना, जब जुडिशरी ने बोला था तुरंत लॉ बना, तो एक तरह से लेजिस्लेचर को क्या लगता है, एक तरह से हमारे पार्लियामेंट को लगता है कि भाई देखो हम लोग जुडिशरी को फॉलो अप कर रहे हैं, जो जुडिशरी बोल रहा है हम लॉ बना रहे हैं। तो इस तरह गवर्नमेंट और जुडिशरी में हमेशा तनातनी रहता है। वैसे फैक्ट देखा जाए तो एक्चुअल में केसेस किसके पास आते हैं, हमारे जुडिशरी के पास आते हैं सारे केसेस। तो जुडिशरी को चाहिए कि भाई कोई भी लॉ बनाते समय we have to take idea to the parliament कि भाई इसके ऊपर लॉ बनाओ आप लोग, ठीक है। शाह बानो मैरिड इन 1932, 1932 में शादी हुआ, अपने हस्बैंड से सेपरेट हुई 1975 में। 62 ईयर ओल्ड वाइफ थी of a well off advocate in Indore when she approached the court in 1978 for maintenance. An instant triple talaq was uttered against her inside the Indore court only after the judge in the course of plea said that under Muslim personal law she was entitled to maintenance. अब देख लो, जब इसने 60 साल में तलाक लिया, कई लोग क्या सोचते हैं हम लोग के इंडियंस, भाई कौन तलाक लेगा, कौन कोर्ट कचहरी में जाएगा, लेकिन आप देख सकते हैं इस लेडी ने वो कर दिखाया जो हमारे India का एक लैंडमार्क जजमेंट बन गया। India का हमारा क्या बन गया, एक लैंडमार्क जजमेंट बन गया आप लोगों का ये चीज, ठीक है। This historical fact is pertinent for many reasons, including for being at the core of notion of maintenance of divorced Muslim women in India. भाई मुस्लिम वुमेन अगर India में ही रह रही है तो भाई India का जो भी नेशनल लॉ है वो India के सब पर्सन पे अप्लाई होता है। So the tragedy with Tuesday legislation is that it does not say a word on maintenance. Muslim women remain as potentially Helpless or the helpless Shah Bano as so many women abandoned by their husband in their community including the Hindu. मतलब ऐसी कई लेडी थी क्लास, आप भी जानते हो ना, जो मुस्लिम मेल होते हैं, मुस्लिम मेल चार शादी कर सकते हैं। अब चार शादी में डिवोर्स भी दे सकते हैं। अब डिवोर्स देंगे तो सोचिए ये लेडी कहाँ जाएँगी, किन के पास जाएँगी। इसीलिए आप लोगों का ये लॉ बना है। Sadly even the citadel of modern education such as Aligarh Muslim University, देखो क्लास, जो आप लोग का ए एम यू कॉलेज है, जे एम आई कॉलेज है, have also miserably failed in reaching out the Muslim masses and freeing them from clutches of religious reactionaries. मतलब मुस्लिम कम्युनिटी में बेटा ऐसे बहुत से आप लोगों के लॉज हैं जिनको चेंज करने का हमें ज़रूरत है, ठीक है, एग्जैक्टली, यस कामिनी, ठीक है। उसके बाद they shall have to play their roles in bringing about the reforms. The new anti instant triple talaq law too shall have to be amended as soon as the better sense prevail the on ill of legislation. मतलब we need to reform the various law according to this one. कोई डाउट किसी को यहाँ पे? किसी को कोई डाउट यहाँ पे? जल्दी बताइए। मैम हम भी बड़े होके एक लॉ बनाएँगे जिसका नाम रहेगा ब्रेकअप ब्रेकअप ब्रेकअप। ठीक है शमशेरा, बनाना लॉ, ठीक है, डन क्लास, बढ़िया। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन, आपको इस पैराग्राफ से क्या कंक्लूजन यहाँ पे मिल रहा है, बताइए क्लास। इस पैराग्राफ से क्या कंक्लूजन हमें मिल रहा है? और आपको पता है ये जो ट्रिपल तलाक है कामिनी बेटा, आसमा बेटा, ट्रिपल तलाक सिर्फ मैन को अलाउड है, नॉट वुमेन। ट्रिपल तलाक आप लोगों का सिर्फ मैन को अलाउड है बेटा, नॉट वुमेन। जल्दी बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर, इससे क्या कंक्लूजन आप लोगों का यहाँ पे आ रहा है, बताइए। What conclusion is coming? Excellent, जल्दी जल्दी बताइए इसका exact answer. Excellent class, A is the right answer. Before enactment of the law banning triple talaq, only Muslim man had right of triple talaq against their wife.
Exactly exactly. तभी तो ये हट ही गया, तभी तो ट्रिपल तलाक हट ही गया बेटा। अब जो ट्रिपल तलाक देगा तीन साल का पनिशमेंट होगा, समझे? जो कस्टम अनरीजनेबल हो गए ना, वो कस्टम को हम रिमूव कर देंगे, ये हमारा लॉ बोलता है। In Shah Bano, husband of Shah Bano what, बताइए क्लास सेवेंथ। एक ये भी रीज़न था, मुस्लिम मैन ट्रिपल तलाक जल्दी से दे देते ताकि भाई मेंटेनेंस ज़्यादा ना देना पड़े, ये भी एक ज़रिया था। ट्रिपल तलाक दो, मेंटेनेंस सिर्फ इद्दत पीरियड मतलब तीन महीना, फिर खल्लास। बताइए सेकंड का, सेवेंथ का, सेकंड का एग्जैक्ट आंसर बताइए। देखो करेक्टली वर्ड तो बिल्कुल नहीं होगा, इसको तो रॉन्ग कर दो। करेक्टली वर्ड तो, अरे रुचि देखो इसको अभी मैं बोली correctly, correctly exercise the right of triple talaq, इसके पति ने सही किया, कैसा आंसर दे रही हो तुम अर्चना? अरे तुम लोग बी क्यों बोल रहे हो यार, करेक्टली कैसे हो सकता है बेटा? राम तुम भी बिल्कुल वही निकले। आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी का मतलब अपना मनमाना शासन। Arbitrary exercise the right of triple talaq only to avoid the liability to pay the maintenance. A is the right answer. यार कैसे आप लोगों ने करेक्टली बोला जरा बताइए मुझे, कैसे आप लोगों ने करेक्टली बोला जरा बताइए, बताइए कैसे करेक्टली बोला। So A is the right answer. In Muslim Women Act 2019 is a central act which can be amended only by the Indian Parliament. In this context, phrase <coughs> enough legislator used by author means, बताइए, बताओ क्लास इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, बताइए क्लास थर्ड का एग्जैक्ट आंसर। आप जानते हैं ना हमारा इंडियन पार्लियामेंट लॉ बनाता है, हमारा इंडियन पार्लियामेंट क्लास लॉ बनाता है और लॉ को अमेंड भी करता है। अमेंडमेंट कई तरह के होते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि सिंपल मेजोरिटी हो आप लोग का।
Legislature of each Indian state. B. That is not the right answer. That is not the भाई majority of member of legislature of each Indian state, such majority of members of both houses of Indian Parliament as is sufficient under law to approve the amendment. This is the right answer. This is the right answer. What is author opinion? Is that what? Author opinion is that, बताइए क्या? Author opinion. चार ऑप्शंस हैं। ऑथर का ओपिनियन बताइए, what will be the author opinion? क्या मुस्लिम जो हम लोग का कम्युनिटी है, क्या सारा चीज़ अब डन हो चुका है? क्या जो सारे हम लोगों के एक्ट हैं, जो सारे अनरीजनेबल कस्टम है, क्या उन सब पे रोक लग चुकी है कि अभी लगना बाकी है? बताइए, क्या सब पे रोक आप लोगों का लग चुकी है? The answer is absolutely no. भाई अभी भी आप लोग का निकाह हलाला हो गया, पॉलीगेमी हो गया, जिसके ऊपर हमारा लॉ बनना बाकी है। तो यहाँ पे सेवेंथ का, फोर्थ का क्या आंसर होगा आप लोग का? This is C will be the right answer है। दिशा बेटा आपने बी क्यों बोला? Muslim women does not address all grievance should be scrapped and replaced by new law. नहीं बेटा, हटाना नहीं, it should be amended suitably. देखो बेटा, किसी भी कम्युनिटी के जो कस्टम होता है ना, याद रखिएगा, किसी भी कस्टम को हम ऐसे ही स्क्रैप नहीं कर सकते हैं, दंगा हो जाएगा। इसीलिए according to the situation we have to just make a new law. समझे? हम तुरंत भाई उसको हटा नहीं सकते हैं, we can not scrap it. समझ में आया? We can not remove it, that's it. ठीक है, C is the right answer. अच्छा जी, किसके आए full out of full marks? किसके क्लास आए full out of full marks? जल्दी बताइए। How many of you got full out of full marks? Tell me.
बिल्कुल बेटा, वरना भाई कस्टम, आप किसी भी कम्युनिटी के कस्टम को ना इजीली ऐसे हटा नहीं सकते हैं, ठीक है। एग्जैक्टली बाबा, दंगा हो जाएगा अगर India में ऐसा हो गया तो, दंगा हो जाएगा आप लोग के India में, ठीक है। डन, बहुत बढ़िया। अभी भाई पिक्चर बाकी है, <clears throat> अभी तो खूब सारे हम लोगों को सेशंस यहाँ पे करने हैं, अभी हम लोगों को खूब सारे सेशंस यहाँ पे करने हैं, ठीक है। फटाफट सेशन को लाइक करते रहिए। मैम कहाँ से लाए हो ये पैराग्राफ? तुम पैराग्राफ करो ना यार, आम खाओ ना, गुठलियाँ गिनने में क्यों तुम आतुर हो? Oh my God, euthanasia, ये क्या नया वर्ड है कोई class? Guys, euthanasia is a new word for you people. Euthanasia, what is euthanasia? मरने की गुहार करना। What is euthanasia? मरने की गुहार करना, that is called euthanasia, right? So different countries have a different euthanasia law. भाई डिफरेंट कंट्रीज के डिफरेंट डिफरेंट लॉ है। हमारे India का बता दूं, India में हमारा passive euthanasia is allowed. India में पैसिव यूथनेशिया इज अलाउड, मतलब अरुणा शानबाग केस सबसे फेमस केस आप लोग का, जहां पे इसको क्या है, मरने का आज़ादी दिया गया, because right to die now also comes under the fundamental right under article 21 of the Indian Constitution, ठीक है। तो यहाँ पे class, the British House of Lords Select Committee on Medical Ethics defined euthanasia. Euthanasia का मतलब क्या है? Deliberate intervention and undertake with the express intention of ending a life to relieve intractable suffering. मतलब कोई ऐसा पर्सन जो कि बहुत सालों से क्या है, सफ़र कर रहा है। जैसे अरुणा शानबाग केस अगर आपको याद है, 45 ईयर से वो बंदी कोमा में थी, ना खुद के कभी काम कुछ करना, कोमा मतलब सिंपली बेड में लेटी थी, ठीक है। In the Netherlands and Belgium, euthanasia is understood as termination of life by doctor at the request of patient. मतलब क्लास आप लोगों का यहाँ पे देख सकते हैं, नीदरलैंड और बेल्जियम में एथोनेशिया का मतलब क्या होता है? Termination of life by doctor, जब पेशेंट रिक्वेस्ट करेगा, this is called euthanasia.
This is called euthanasia. In Dutch law, मतलब अलग-अलग लॉ है। In Dutch law however does not use the term euthanasia but includes the concept under border definition of assisted suicide. मतलब डच लॉ में इसको सुसाइड में मदद करना and termination of life on request, ये डेफिनेशन है। Euthanasia is categorized in different way which include voluntarily, non-voluntarily और इनवॉलेंटरीली। कोई दिक्कत किसी को यहाँ पे क्लास? क्या बात है बच्चे, मतलब बच्चे लग रहा है मुझे थक गए हैं, ठीक है, बच्चे लग रहे हैं धीरे धीरे जा रहे हैं बिकॉज बस अब हम रिकॉर्डेड सेशन देख लेंगे। यार लाइव रहो ना, मैम भी तो खड़ी हैं, आप तो अपने पूरे बेड में लेट के मम्मी से खाना पानी चाय सब मंगा के आप लोग सेशन को देख रहे हैं। इतना हिम्मत नहीं है कि भाई छः घंटा तक हम लॉ पढ़ सके। हाँ, लॉ जिसे अपना, आपको अपना फ्यूचर बनाना है, करियर बनाना है, हाँ ठीक है, सबको समझ में आ गया। बहुत आप लोग का ये इजी पैराग्राफ है, ठीक है। मैम एग्जाम में शीट पर बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। टेक आर्ट बेटा, जैसे पेंसिल या पेन अलाउ होता है, रफ शीट मिलेगा, रफ शीट में कुछ लिख सकते हो, अदरवाइज बुकलेट में मना किया जाता है लिखने को, बुकलेट में मना किया जाता है लिखने को। Most recent case of euthanasia in India was a Mumbai couple who approached court to seek medical termination of pregnancy after legally permissible abortion time had been crossed. अच्छा, एक आप लोगों का इंडिया का ध्यान से देखिए, एथोनेशिया का केस आया था जहाँ पे मुंबई कपल, एक कपल था हस्बैंड वाइफ, कोर्ट के पास पहुँचा to seek the medical termination of pregnancy after legally permissible abortion time limit and has been crossed. मतलब एबॉर्शन का टाइम लिमिट होता है, जैसे 26 वीक के बाद एबॉर्शन इज नॉट अलाउड, लेकिन ये कपल एबॉर्शन मतलब भाई हम एक बच्चे को मार रहे हैं ना, पेट के अंदर, हमारा पेट के अंदर बच्चा है, उसको मारा जा रहा है, दैट इज कॉल्ड व्हाट, ये भी तो एक आप लोग की हत्या है। तो एक कपल कोर्ट में गया इस चीज़ के लिए कि अबॉर्शन अलाउ किया जाए, हम लोग का टाइम भले ही ख़त्म हो गया है, ठीक है। According to the parents, the fetus has been detected in serious disability which would be affect the quality of life of the child. अच्छा, कपल का कहना था कि जो हमारा बच्चा है पेट के अंदर डॉक्टर ने बता दिया है कि वो मतलब कुछ फिजिकली डिसेबल है, मतलब दिख जाता है स्कैन में हमारा बच्चा ऐसा है, so that's why we need a, हम इस बच्चे को मारना चाहते हैं। The court denied them permission, giving its own logic underlying the unborn baby right to life despite disability. गजब, कोर्ट का डिसीजन क्या आया है? कोर्ट का डिसीजन आया है कि भाई जो बच्चा पैदा नहीं हुआ है उसका भी तो हक है जीने का, भले ही वो डिसेबल है, उसका हक है जीने का। Fortunately or unfortunately, the issue was resolved in a different way when the mother suffered the miscarriage a little later and lost the baby.
मतलब ये इशू आप लोगों का एक डिफरेंट वे में सॉल्व हुआ जब मदर को मिसकैरेज हो गया। मिसकैरेज का मतलब अपने आप बच्चा मर गया, ठीक है। Globally in a landmark case a British teenage girl, ये दूसरा केस है, एक British teenage girl who won the right to die the way she want. मतलब ब्रिटिश कोर्ट में, ठीक है, एग्जैक्टली बेटा, ब्रिटिश कोर्ट में एक लेडी ने भाई राइट टू डाई का मांगा कि मैं जिस तरह से मरना चाहती हूँ मुझे प्लीज़ परमिशन दिया जाए। Terminally ill Hannah Jones, just 13 year old, had spent much of past 8 year in the hospital ward undergoing treatment of leukemia. ये क्या होता है बीमारी जिसमें आप लोग का शायद खून हर आई थिंक, अ, हफ्ते में खून चढ़ता है, मतलब इंसान के अंदर ब्लड नहीं बनता, तो वो उस बीमारी से पीड़ित थी। Euthanasia is very complex because the issue of attach is ending the life voluntary. मतलब ये एथोनेशिया एक बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक हो गया बिकॉज इससे भाई इंसान का हम लाइफ का एंड मांगते हैं। Surprisingly today it has been legalise only in the handful countries. आज की रेट में ये लीगलाइज किस कंट्रीज में है? जो थोड़ी कंट्रीज डेवलप है, but here too elsewhere that many forms euthanasia have been taken into consideration. मतलब जस्ट एथोनेशिया के बारे में आप लोग का है। एग्जैक्टली बेटा, लो खत्म। कुछ दिक्कत इस पैराग्राफ में? <clears throat> हाँ रंजन बेटा, सॉरी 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 सॉरी, आपका जो एबॉर्शन है 24 वीक तक है, बिल्कुल। जैसे अभी एक डिसीजन आया था ना, उसमें एक, एक रेप विक्टिम थी, तो रेप विक्टिम को आई थिंक 26 वीक हो गया था, उसको अलाउ किया गया। 24 वीक है आपका, 24 वीक है आप लोगों का इसमें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं session. Which of these definition euthanasia is understood by the law of various nation? बताइए फर्स्ट का एग्जैक्ट आंसर बताओ ध्यान से क्लास। हमारे पैराग्राफ में डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज का, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज का डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशन था, ध्यान से, बहुत बढ़िया। इसमें चेंजर है क्या मैम? मैरिड और अनमैरिड भी एक क्राइटेरिया है ना? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है एथोनेशिया में, ऐसा कुछ नहीं है, अ, भूमि एथोनेशिया में। That is not true, that is not true. <clears throat> बताइए क्लास, बहुत इजी है। डेफिनेशन देखिए आप लोगों का डेफिनेशन क्या लिखा हुआ है, you have to study the definition. तो यहाँ पे ये सारा सेगमेंट आप लोगों का क्या है, दैट इज राइट, ये सब डेफिनेशन आप लोगों में गिवन था। So D is the right answer. शाबाश। The court in India have authority to sanction euthanasia.
<coughs> बताइए सेकंड का एग्जैक्ट आंसर, सेकंड का exact answer. The court in India have authority to sanction the euthanasia. If you think that the answer is a true, if you think the answer is probably true, probably मतलब कोई गुंजाइश है क्या? If the data provide inadequate to answer the question, if the answer is definitely false, क्यों भाई? हमारे India में अलाउ तो है। सैंक्शन का मतलब होता है पावर देना, सैंक्शन that is verified. तो हमारे India में <clears throat> Ram that is allowed, <coughs> euthanasia is allowed. The court considered the age of fetus before granting permission for an abortion. अच्छा क्वेश्चन है ये सब, ये सब क्वेश्चन अच्छे हैं। बताइए क्या एथनेशिया में जो पेट में पल रहा बच्चा है उसके ऊपर भी क्या परमिशन ये सब चीज़ लॉ बना है? क्या उसके ऊपर भी परमिशन या सब चीज़ लॉ बना है? जल्दी बताइए। प्रॉब्ली का मतलब होता है गुंजाइश रह जाना, प्रॉब्ली मीन्स कुछ गुंजाइश रह जाना। बहुत बढ़िया, this is absolute true. अभी हमने फैक्ट में भी पढ़ा, that is right. It is fortunate that Mumbai couple lost baby. Fourth, Mumbai couple lost baby. It is fortunate. Fortunate मतलब क्या मतलब? एवे ही बेबी उनका लॉस्ट हो गया था, एवे ही बेबी उनका मर गया था। बेटा फ्यूटस मतलब समीर, जो पेट में जब बच्चा अंदर रहता है ना, that is called foetus. Sameer Singh, <clears throat> that is called foetus, ठीक है। So it is fortunate the Mumbai couple, fortunate का नहीं बेटा, भाई मुंबई कपल का जो बेबी लॉस्ट हुआ था वो मिसकैरेज से हुआ था, फॉर्चुनेट थोड़ी ना था कि हो गया, नहीं बाय लक थोड़ी ना, दिस इज फॉल्स भाई। मिसकैरेज दिया था ना कि मिसकैरेज हुआ था, कुछ भी है, ए आंसर सबके सब दे रहे हैं भाई, D is the right answer. The answer is definitely false, गलत है ये, मिसकैरेज से हुआ था तो भाई by luck, D is the right answer. बताओ किस किस का सही आंसर, किस किस का full out of full marks हैं, जल्दी बताइए। किस किस के full out of full marks हैं, जल्दी बताओ।
किस किस के फुल आउट ऑफ फुल मार्क्स हैं जल्दी बताइए। सोच समझ के आंसर, ठीक है, सोच समझ के आंसर को दीजिए। <clears throat> डन, बहुत बढ़िया, <clears throat> एक्सेलेंट, गुड। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। ओके, एक नया कॉन्सेप्ट, लेकिन घबराना मत, इजी कॉन्सेप्ट है, पढ़ेंगे मेरे साथ आप लोग, ठीक है Akhil। The builder buyer agreement, सबसे पहले देखो क्या है ये। सपोज ये बिल्डर है, बिल्डर का नाम क्या है, यूनिटेक। बिल्डर का नाम क्या है, दैट इज यूनिटेक, ठीक है। सपोज Nikkita Mam फ्लैट को, ये फ्लैट है, इसमें यूनिटेक फ्लैट है सारे, Nikkita Mam एक फ्लैट लेना चाहती हैं, तो ये बिल्डर और ये बायर, Nikkita Mam क्या है, बायर। तो builder buyer agreement is signed by the seller whenever a person invest in immovable property. Suppose class इस यूनिटेक फ्लैट को खरीदा है राम ने, सपोज क्लास ये यूनिटेक का प्रोजेक्ट है, इस फ्लैट को राम ने खरीदा, अब राम इस फ्लैट को बेच रहा है Nikkita Mam को, तो Nikkita Mam क्या है, बायर, राम क्या है, सेलर। आया समझ में? मैम मेरा आंसर दीजिएगा प्लीज। हाँ बेटा बिल्कुल, कोई नहीं, कोई नहीं, ठीक है, ध्यान से देखो क्लास। तो ये यूनिटेक प्रोजेक्ट है, मान लो फ्लैट्स बने हैं, इस फ्लैट को राम ने खरीद लिया है, अब राम बेचना चाहता है, तो Ram is seller, Nikita ma'am is buyer. Nikita ma'am को फ्लैट खरीदना है, ठीक है। So a builder buyer agreement is signed by the seller whenever a person invest in the immovable property. This agreement stipulates certain date on which possession of property shall be handed over the buyer. But every now then it has been observed that some cunning builder, cunning का मतलब कुछ जो चालाक बिल्डर होते हैं, do not give possession of property at a mentioned time because of malpractice like shortage of fund, financial hiccup. मतलब इसमें क्या घपला होता है आप यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत सिंपल वे में मैंने आपको पैराग्राफ समझाने का यहाँ पे कोशिश किया है, ध्यान से देखिए। Builder sometime even alter the plan, design the property without consent of knowledge of the buyer if there is some genuine reason. आपको मालूम है ना, सपोज प्राची यहाँ पे बिल्डिंग बनने वाली है, जैसे आजकल के डेट में क्या होता है, सपोज यहाँ पे बिल्डिंग बनने वाली है, किसका, यूनिटेक का।
और बिल्डिंग के पोजेशन अभी से क्या है, दे दिए गए। तो Nikkita Mam ने भी क्या किया, एक फ्लैट का पोजेशन ले लिया। अभी तक बिल्डिंग बना नहीं है, लेकिन Nikkita Mam ने सपोज 50 लाख पे कर दिया। अब यूनिटेक वाले को बहुत सारे, अ, बायर का पैसा आ गया। अब यूनिटेक क्या किया, भाग गया। ऐसा भी होता है, मालूम है आप लोग को? एग्जैक्टली, ऐसा भी आप लोग का प्रैक्टिकली होता है। सारा पैसा ले लिया बिल्ड इसने, बिल्डर ने, और पैसा लेके भाग गया। <laughs> समझे क्लास? ऐसा भी हमारा होता है, ठीक है। कोई दिक्कत क्लास इसमें किसी को जल्दी बताइए, किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे जल्दी बताओ, किसी को कोई दिक्कत क्लास जल्दी बताइए, कोई दिक्कत आया समझ में? ठीक है। If there is some genuine reason for the delay in completion, the builder can ask a limited time period extension. मतलब अगर कोई genuine reason है कि बिल्डिंग तैयार नहीं हो रही है, the builder can ask for limited time period extension. If the residential property is not delivered to the buyer even after the extension period, it account a delay in possession of the property. बिल्कुल भाई, मैंने पैसा दे दिया है तो मुझे अब रहने का ठिकाना चाहिए ना, और आप पैसा लेके भाग गए, that is your fault, that is your fault. Excellent. <coughs> Prachi अभी से स्टार्ट करो, बाद में अपना करना। The liability is accounted for only when the delay is caused due to his fault. In the case of natural calamity, अच्छा क्लास, कभी कभार क्या होता है, मान लीजिए भूकंप आ गया, राइट? सो कभी कभार सपोज क्लास नेचुरल क्लैमिटी आ गई और any situation beyond human control, या कोई ऐसा सिचुएशन जो बिल्डर्स के कंट्रोल में नहीं है, right, then the buyer isn't liable to act against the builder. बिल्कुल, मान लीजिए अर्थक्वेक आ गया, जो बिल्डर का प्रॉपर्टी था उसका ज़मीन खिसक गया, तो भाई अब बायर प्रेशर नहीं कर सकता, क्योंकि ये तो भाई एक जेन्युइन रीज़न है, बिल्डर बच सकता है। बहुत सिंपल आप लोग का है। With the introduction of RERA class, एक बहुत इंपॉर्टेंट आप लोग का act RERA. What is RERA? Real Estate Regulation Act. Some stringent provision and laws have come up to assist the property buyer and discipline real estate development. मतलब इस एक्ट के आने से ना कुछ डिसिप्लिन आया इस सिचुएशन में।
<clears throat> बताइए अभी तक किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे? तो रेरा क्या इंश्योर करता है? रेरा इंश्योर करता है transparency in all property transaction. The developer must provide all information concerning their project. जो डेवलपर्स होते हैं, बिल्डर्स होते हैं, उनको रेरा के अंतर्गत हर एक चीज़ को दिखाना पड़ता है, from the foundation till its completion on the RERA information portal. मतलब अगर आप भी फ्यूचर में, अगर आप भी कोई फ्यूचर में बिल्डिंग परचेज करना चाहते हैं तो देखिएगा क्या वो बिल्डिंग, क्या वो बिल्डर ने इसे रेरा सर्टिफाइड किया है कि नहीं। रेरा सर्टिफाइड है तो आप लोग आंख बंद करके बिल्डिंग्स को खरीद सकते हैं, आंख बंद करके। कोई दिक्कत किसी को? जब आप लोग संजना मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में जाना, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में ना ये सब चीज़ बहुत होता है, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में ये सब चीज़ें बहुत होता है। मैम मैम सिटी में क्वेश्चन आ जाए अगर हमने ना पढ़ा हो तो टॉपिक्स तो कैसे क्लियर? तुम प्राची बेटा पहले तुम यहाँ पे ध्यान दो पढ़ाई पे, ठीक है। मेहंदी बेटा दैट इज क्लियर ना, बहुत इजी पैराग्राफ है आप लोग का। Next, the real estate regulatory act has also authorized the Consumer Dispute Redressal Commission. अब देखो क्लास, इस एक्ट के अंतर्गत आप चाहें तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट होता है, मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, उसके अंतर्गत भी आप केस फाइल कर सकते हो, ठीक है। At different level to address the complaint of property, मतलब आप यहाँ भी ये जो आप लोग का कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है इसके अंतर्गत भी आप कंप्लेंट को क्या कर सकते हो, फाइल कर सकते हो, ठीक है, कंज्यूमर फोरम में, ठीक है। The district commission will handle the dispute involving up to the value of 20 lakh. Class ध्यान से, जो देखो तीन लेवल पे फोरम बने रहते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जहां पे कंप्लेंट जाएगा, स्टेट लेवल पे बना रहता है और आप लोग का नेशनल लेवल पे बना रहता है। तो जो स्टेट लेवल का होगा वो 20 लाख तक के मामले को सॉल्व करेगा, या मतलब मेरी प्रॉपर्टी अगर 10 लाख 15 लाख की है तो मैं डायरेक्टली अगर कुछ भी मेरे साथ होता है डिस्प्यूट तो मैं कहाँ पे केस फाइल करूंगी, डिस्ट्रिक्ट कमीशन में।
मैम रेरा क्या होता है? रे संजना यार, ये क्या मैंने तुम्हें बताया बेटा, रेरा एक एक्ट का नाम है, रियल एस्टेट रेगुलेटरी एक्ट। जो बिल्डर्स अपनी बिल्डिंग बनाते हैं तो उनको कौन सा रूल रेगुलेशंस को फॉलो करना है, दैट इज रेरा। इसको शॉर्ट फॉर्म में रेरा बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म आप लोगों का रियल एस्टेट रेगुलेटरी, कैसे रेगुलेट किया जाता है ये आप लोग का एक्ट है। यार अभी तो बताया, तुम लोग, तुम लोग सुनते क्यों नहीं हो? ये क्या नहीं रेरा का फुल फॉर्म है? आप लोग को लग रहा है नींद आ रही है, जिसको नींद आ रही है जाके सो जाइए, जब नींद खुल जाए तब आए यहाँ पे आ जाना। समझ में आ गया? नींद खुल जाए तो आप लोग यहाँ पे आ जाइएगा। The state commission, class district commission का दिया है 20 लाख तक के मामले, और स्टेट कमीशन में दिया है आप लोगों का value more than 20 lakh, okay, more than 20 lakh तक के मामले स्टेट कमीशन में, and national commission will handle more than 1 crore. Class ये आप लोग का है, तो आप लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हो, स्टेट कमीशन 20 लाख से लेकर 1 करोड़ तक के मामले सॉल्व करेगा। बताओ ये किसको डाउट है इसमें, किसको क्लास इसमें डाउट है? बिल्कुल बेटा कामिनी, ये सब मैं पढ़ा चुकी हूँ। अब वही है ना, जो बच्चा भाई सिंसियरली क्लास को अटेंड करता है उसके लिए कुछ है ही नहीं, ये सब चीज़ें सब हम लोग पढ़ चुके हैं। Everything we have just done it. बताइए, अगर कोई प्रॉपर्टी मेरा 1 करोड़ से ज़्यादा है, कुछ डिस्प्यूट हो जाता है, मैं डायरेक्टली नेशनल कमीशन में केस फाइल कर सकती हूँ। डन, ठीक है बेटा। चलिए next, to prevent buyer from exploitation of real estate developer, मतलब बायर जो भाई एक्सप्लॉइट होता है किसके वजह से, बिल्डर के वजह से, कि भाई पैसा दे दिया उसको, उसका प्रॉपर्टी नहीं मिल रहा, तो हमारा ये RERA mandate them to register on their website and share all the pertinent information in relation to the work in progress of the project. मतलब रेरा का एक पर्टिकुलर वेबसाइट भी है जहाँ पे जो आप लोग का बिल्डर है उसको पूरा इंफॉर्मेशन अपडेट करना पड़ेगा कि कहाँ तक आपका प्रॉपर्टी बन चुका है। क्योंकि लोग क्या करते हैं ना, लोग प्रॉपर्टी बनने से पहले ही परचेज कर लेते हैं घर।
पूरा आपका सैंपल उनके पास रहता है तो प्रॉपर्टी परचेज कर लेते हैं और, और एक्चुअल में भी काम शुरू नहीं हुआ है तो रेरा के अंतर्गत बिल्डर्स को ए टू जेड इंफॉर्मेशन को अपडेट करना है इसमें। ठीक है समीर बेटा, स्टेट कमीशन में 20 लाख से ज़्यादा 1 करोड़ से कम तक के मामले जाएंगे। This empower the buyer to claim the interest on the payment made to the developer till the last date in case of any delay. Through this, <clears throat> the buyer is also entitled to claim compensation for damages suffered by him due to deficiency in service. मतलब अगर सेलर ने कुछ भी चीज़ डेफिशिएंसी दिखाया तो बायर कंपनसेशन मांग सकता है। In some state, according to RERA, the builder is liable to refund the funds invested by property the buyer along with the interest in the case of he couldn't justify the delay. मतलब कुछ कुछ स्टेट में क्लास अगर बिल्डर्स ने समय पे प्रॉपर्टी नहीं बनाया या डिले किया तो वो जो बिल्डर्स हैं, वो जिन्होंने बायर्स जिन्होंने पैसे दिए हैं उनको उनका पूरा पैसा वापस लौटाएंगे प्लस इंटरेस्ट भी देंगे। मैंडेट का मतलब होता है प्राची दैट इज कंपल्सरी। मैंडेट का मतलब होता है दैट इज कंपल्सरी। ठीक है बेटा, mandate means that is compulsory, that's it, done. सबको क्लियर हो गया क्लास? जल्दी बताइए सबको क्लियर? ठीक है, अंडर द डोमेस्टिक, देखो एक और एक्ट आप लोग का है, एक और एक्ट है domestic building contract act 1955। The property buyer is legally entitled to take, मतलब इस एक्ट के अकॉर्डिंग जो आप लोगों का प्रॉपर्टी बायर है, मतलब जो प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहा है, legally entitled to take strict action against the builder और developer for delay caused by them if they have included any warranties pertaining to the completion of project in the signed contract. मतलब बायर केस फाइल कर सकते हैं किस पे? बिल्डर्स पे। Also, as per Consumer Protection Act, buyer can file complaint against builder stating the deficiency in service in the case of delayed purchase. मतलब जो हमारे बायर हैं, दो एक्ट हैं, या तो इस एक्ट के अंतर्गत केस फाइल करेंगे या तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत केस फाइल करेंगे। कोई डाउट किसी को? बेटा नया एक्ट है, कंपटीशन एग्जाम में हमेशा सरप्राइजेस के लिए हमेशा रेडी रहा करो। किसी को कोई डाउट क्लास यहाँ पे जल्दी बताइए, किसी को कोई डाउट यहाँ पे जल्दी बताइए।
किसी को कोई डाउट यहाँ पे जल्दी बताओ, बहुत इजी है बेटा, नया एक्ट है लेकिन यार I think meaning is so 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 much easy, right. The buyer can also file a regular suit before court. अरे वाह, मतलब देखो यार बायर के पास कितने सारे राइट हैं यार। बायर चाहे तो, सॉरी, बायर चाहे तो यहाँ केस फाइल कर सकता है, यहाँ केस फाइल कर सकता है, और बायर चाहे तो रेगुलर कोर्ट में भी, मतलब जो नॉर्मल कोर्ट होते हैं वहां भी केस फाइल कर सकता है। वाह, ठीक है, under the Indian Contract Act, मतलब इस एक्ट के according. In the case there is a chance for fraud and cheating involve, तो ये भी आप लोगों का मतलब अगर फ्रॉड है, चीटिंग इन्वॉल्व है, तो सिविल या क्रिमिनल केस भी फाइल हो सकता है। तो देख लो आप भी जब घर खरीदने जाओ, इतने सारे आप लोगों के पास राइट्स हैं किस चीज़ को लेके यहाँ पे। बताओ कोई किसी को दिक्कत यहाँ पे, किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे क्लास जल्दी बताइए, किसी को कोई दिक्कत यहाँ पे, कोई डाउट किसी को यहाँ पे, कोई डाउट जल्दी बताओ, कोई डाउट किसी को, एनी डाउट? ध्रुव, चलिए मजा आएगा समीर क्वेश्चन करने में। What is the advan-, what is not an advantage of real estate regulatory this one? बताइए। Ninth, what is not an advantage of RERA? बताइए, बोलो बोलो बोलो। Right to information not an advantage, मतलब भाई we can ask question, yes we can ask question, ठीक है, we can ask question. Risk reduction of builder insolvency and bankruptcy, बिल्कुल। More than 30% of advance payment to the builder, ये हमने कहीं पढ़ा था क्या? 30% वाला हम लोगों ने कहीं पढ़ा? दिस इज नॉट. हो गया, हो गया class. B, who will handle the dispute, जहां पे अप टू 20 लाख तक के मामले, बहुत इजी है, अप टू 20 लाख तक के मामले कहां पे फाइल होंगे?
अप टू 20 लाख तक के मामले कहाँ पे फाइल होंगे बताओ? मैंने आपको डायग्राम बताया है। आसमा, 20 लाख, अप टू 20 लाख, 20 लाख से 1 करोड़, अबव 1 करोड़, तो 20 लाख डिस्ट्रिक्ट। इसमें भी आप लोग को डाउट है? हाँ, इसमें भी आप लोग को डाउट है क्लास? नेशनल कमीशन, वाह, जल्दी बता दो। नेशनल कमीशन थर्ड का, नेशनल कमीशन में कितने तक के मामले आएँगे? नेशनल कमीशन, नेशनल कमीशन में एक्सेलेंट अंजलि, बहुत बढ़िया Mahi, Mehndi, Sheenu, Dhruv. Why RERA mandates builder to register on their website, share all the information in relation to the work in progress? ऐसा क्यों चाहता है रेरा, बताइए। Why? Why RERA wants कि बिल्डर हर एक इंफॉर्मेशन हमारे यहाँ साइट पे अपलोड करे? Why class? जल्दी बताइए, जल्दी। क्यों, क्यों, क्यों करना चाहता है? Why? बहुत बढ़िया। To prevent the buyer from exploitation of real estate developer, to prevent the real estate developer from the exploitation of buyer, this is absolutely the right answer. ठीक है, ए आप लोगों का यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर होगा। बायर को क्या है? To prevent the buyers, not real estate. This one, ये आप लोगों का गलत है, ये बी पार्ट है। तो भाई किसको प्रिवेंट करना? बायर को प्रिवेंट करना। खत्म। बताओ कैसा लगा paragraph? Is that okay Gauri? How is that paragraph? मजा आया पैराग्राफ में? मजा आया पैराग्राफ में? जल्दी बताइए क्लास, इज दैट क्लियर?
जल्दी। मजा आया? <laughs> माही आज सोचो इतने नए नए एक्ट जो कि आप लोगों के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए हैं। फुल मार्क्स फुल, बहुत बढ़िया। लास्ट पैराग्राफ आते आते तक ना तुम लोग को फुल मार्क्स मिलेंगे, डोंट वरी। देखो सबके फुल हैं, सबके फुल मार्क्स हैं। तो भाई legal is nothing but a common sense and logic, so please apply your common sense and logic. Okay, let's start next one. एक दो पैराग्राफ में आप लोग खुद देख के आंसर दोगे मुझे, अभी तो मैं समझा रही हूँ, बट एक दो पैराग्राफ ऐसा होगा जस्ट लाइक एग्जाम की तरह, आप लोग खुद पढ़ोगे खुद आंसर दोगे, ठीक है। अभी मैं पढ़ा रही हूँ। सबसे पहले देख लो, ये आप लोगों का दसवां पैराग्राफ है। दसवां मतलब हर में पांच पांच क्वेश्चन, पचास क्वेश्चंस आप लोगों ने कर लिए, पचास क्वेश्चंस आप लोगों ने कर लिए, ठीक है। चलिए next, the consumer protection act bill 2019, वाह, was introduced in Lok Sabha under the Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Mister Ram Vilas Paswan on 2019। मतलब क्लास देखो, आप लोग का जो एक्चुअल कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट था ना, एक्चुअल, ठीक है, तो एक्चुअल आप लोग का 1986 का है, लेकिन 2019 में आप लोगों का ये बिल अमेंड हुआ। द बिल रिप्लेसेस, देखो मैंने मतलब देखा भी नहीं सेकेंड लाइन और वही लिखा है, इस 19 के बिल ने 1987 के एक्ट को रिप्लेस कर दिया, ठीक है। अ कंज्यूमर इज डिफाइंड, क्लास ये मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये CLAT का पिछले साल का पैराग्राफ है, लेकिन वैसा नहीं होगा। कंज्यूमर का डेफिनेशन क्या है? Consumer is a person who buys any good, avail any services for consideration. मतलब कंज्यूमर का मतलब है जो सामान खरीदता है, सर्विस लेता है, इसके बदले में पैसा देता है। इट डज नॉट इंक्लूड, आप लोग याद रखिएगा, कंज्यूमर अगर कोई सामान रीसेल कर रहा है या कोई कमर्शियल पर्पस के लिए यूज़ करता है, तब वो कंज्यूमर नहीं कहलाता, ठीक है, तब वो कंज्यूमर नहीं कहलाता। मैम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में up to 20 lakh, it means 20 lakh से ऊपर या फिर, अरे बाबा अप टू 20 का मतलब होता है 20 लाख के अंदर तक, 20 लाख के अंदर तक का, पगली पगले। It's cover transaction through all mode including offline, online through electronic means, tele shopping, multi level marketing, direct selling. मतलब क्लास कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में चाहे आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, ऑफलाइन करते हैं या कैसे भी करते हैं, अगर कोई गुड्स में डिफेक्ट निकला, कोई सर्विस में डिफेक्ट निकला, आप कंप्लेन कर सकते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में।
<clears throat> समझ में आ गया? For instance, despite the fact that real estate already exist. अच्छा देखो क्लास, देखो रियल स्टेट में भी कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट था, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में भी रियल स्टेट का कुछ लिखा हुआ है। Despite the fact that Real Estate Regulation Development Act 2016 already exists, 2019 bill includes housing construction within the definition of service. मतलब क्लास जो रेरा के अंतर्गत जो हाउसिंग कंस्ट्रक्शन होते हैं उसके सर्विसेज के मैटर भी, डिस्प्यूट्स भी कंज्यूमर प्रोटेक्शन में फाइल हो सकता है। देखिए ध्यान से, ठीक है। The RERA was brought in as a special act to primarily achieve the dual purpose of regulating the real estate sector and for establishing the adjudicatory mechanism for speedy redressal grievances. All dispute relate, relating to the real estate project in question must be lie before authority under RERA. This will help in achieving the uniformity in decision and better regulation of the real estate project, noted lawyer Shobhit Butela ने ये चीज़ कहा आपका। Where consumer forum could still be approached for the cases just also fall within the RERA purview is a question that is pending before Delhi High Court. मतलब क्लास दिल्ली हाई कोर्ट में ये क्वेश्चन पेंडिंग है कि क्या रेरा के मैटर कंज्यूमर फोरम में आ सकते हैं। देखिए ध्यान से। Phutela points out the mere inclusion of housing construction in definition of service cannot be interpreted as being derogation of provision of RERA. मतलब क्लास देखो, कई लोग बोल रहे हैं रेरा के सारे प्रोविजंस अगर, बिकॉज रेरा भी सर्विस प्रोवाइड करता है तो सर्विस भी हमारे डेफिनेशन में आता है, लेकिन कईयों का मानना है कि जब रेरा का पर्टिकुलर एक्ट है सो रेरा के कोई भी डिस्प्यूट्स हो, we have to go in the go in this act, that's it. Experts said even if RERA is complete code of dispute relating to real estate project, there still would be dispute relating to the housing and construction where RERA is not applicable. मतलब क्लास ऐसे कई सारे चीजें हैं, डिस्प्यूट्स हैं जैसे हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन जहाँ पे रेरा एप्लीकेबल नहीं है। एग्जाम्पल आप लोग का दिया है, an issue with the architect और contractor who is carrying out construction. मतलब कोई आर्किटेक्चर है, कॉन्ट्रैक्टर है जो घर बना रहा है, रिपेयर कर रहा है, रिनोवेट कर रहा है, in one's personal property is not real estate project. बिल्कुल, जो बंदा, Nikkita Mam ने घर खरीद लिया, मैम ने अब आर्किटेक्चर बुलाया अपने घर को पूरा डेकोरेट करने के लिए, कॉन्ट्रैक्टर बुलाया, तो ये सब मैटर थोड़ा रेरा में जाएँगे भाई। ये लोग मुझे सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, सर्विस में जहाँ डिफेक्ट हुआ मैं जाऊँगी कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में, दैट्स इट।
Such dispute will invariably fall within the jurisdiction of consumer, मतलब ये सब डिस्प्यूट हैं वो कंज्यूमर फोरम में ही जाएंगे। Another conflict may arise with respect to the e-commerce marketplace like Amazon, Flipkart, which has been brought. मतलब क्लास जो आप लोगों के अमेजन से सामान खरीदते हो, फ्लिपकार्ट से सामान खरीदते हो, ये भी आप लोगों का 2019 एक्ट के अंतर्गत आएगा। ठीक है। E commerce matter should be dealt with the IT act. अब देखो मतलब कॉन्ट्रास्ट देखो, अब क्या बोला जा रहा है, जो ई कॉमर्स के मैटर होते हैं वो आईटी एक्ट सॉल्व करेगा, और वैसे भी आईटी एक्ट के जो क्वेश्चंस, सॉरी जो ई कॉमर्स के चीज़ें होती हैं वो आईटी एक्ट ही डील करता है, देख लो। ठीक है। उसके बाद I don't think consumer protection bill should be supersede the IT act, said Kazim Rizvi. Kazim Rizvi ने क्या कहा है कि मुझे नहीं लगता कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट सुपरसीड करेगा आईटी एक्ट को। ठीक है, मतलब ये सब इश्यूज आप मतलब ओवरलैपिंग हो रहा है सारा चीज, क्या हो रहा है, overlapping. RERA, consumer protection act, consumer protection act, IT act, overlapping. कौन सुपरसीड करेगा, बिकॉज दोनों में दोनों चीज हैंडल हो सकता है। ठीक है, हो गया। कोई दिक्कत किसी को बताइए। मोहम्मद आमिर बेटा तुम 10 बार क्वेश्चन ये पूछ चुके हो, मैम पीडीएफ कहाँ मिलेगा? Law with Nikkita Mam Telegram ID है, आ जाइएगा, इसमें आप लोगों को मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए इसको। ठीक है, क्लास कोई दिक्कत किसी को, किसी को कोई दिक्कत इस पैराग्राफ में जल्दी बताइए। बाबा सेशन को फटाफट लाइक कर दीजिए, सेशन को फटाफट लाइक कर दीजिए। बिल्कुल अच्छा पैराग्राफ लगा। आज marathon लेने का बस यही पर्पस था कि जितना हो सके आपके पास नया पैराग्राफ आए, जितना हो सके। ठीक है, इंस्पायर स्पीक, बताओ, देखो मजा आने वाला है सब क्वेश्चन में। ठीक है, बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन, शिवम ने ऑर्डर किया एक स्मार्टफोन, ध्यान से क्लास, शिवम ने ऑर्डर किया एक smartphone from Telmart's Great India sale, एक सेल से किया। Unfortunately, he received his order. He was shocked to see that there was a dishwashing bar packed inside the <laughs> parcel rather than new phone. मतलब शिवम ने जो ऑर्डर किया था फोन, फोन के बदले उसे डिश वॉश मिला। He planned to approach authority for redressal his grievances. मतलब जो उसको डिफेक्ट निकला उसके लिए उसे कहीं जाना था। Based on the information principle, on the assumption, consumer protection bill आप लोगों का बना, सो डिसाइड करिए legality of the case, that is very important. जल्दी बताओ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है आप लोग का, बहुत बढ़िया है। सेशन को फटाफट पहले लाइक कर दीजिए भाई, बहुत इजी क्वेश्चन है क्लास ये, ये ऐसा होता भी है, ये आप लोगों का आई थिंक ऐसा होता भी है, ये आप लोगों का होता भी है। आप लोगों ने स्मार्टफोन खरीदा, अभी जैसे सेल चल रहा है राइट सोनू, अभी सेल चल रहा है और स्मार्टफोन की जगह आ गया साबुन की टिकिया। तो भाई ऐसे अगर कुछ भी हो तो आप लोग आँख बंद करके कंज्यूमर फोरम कोर्ट में जा सकते हैं। A will be the right answer. ठीक है, बढ़िया। रोशन ने परचेज किया घर, ध्यान से क्लास, रोशन ने परचेज किया घर फ्रॉम एक्स वाई जेड प्रॉपर्टी 2020 में। Within the month he start noticing, मतलब एक ही मंथ हुआ नहीं, उसने नोटिस किया उसके घर में क्रैक आ गया, शिपेज problem, seepage problem, material defect in the building. He brought up the matter with the proprietor of the company but was given a cold shoulder in response. मतलब वो गया जिस कंपनी का उसने प्रॉपर्टी खरीदा था वहाँ पे गया, लेकिन उसको वहाँ से रिस्पॉन्स ढंग का नहीं मिला। फिर उसने डिसाइड किया कोर्ट जाने का। Based on the information and principle consumer protection act, what is the legality of the case, बताइए, बताओ क्लास। अच्छा आपके साथ हो रखा है मैम, आपने वन शॉट में ही बताया, बहुत बढ़िया। सो बताओ क्लास, इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। देखो क्लास, बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में दिक्कत था, ध्यान से सुनिए, बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में दिक्कत था, बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में दिक्कत था, बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में दिक्कत था। मैं आपको हिंट दे रही हूं, जब बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में, बेटा कोल्ड शोल्डर का मतलब होता है फरहान खान, ढंग का रिप्लाई ना देना। कोल्ड शोल्डर मीन्स ढंग का रिप्लाई ना देना। तो बताओ सेकंड का एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। सेकंड का एग्जैक्ट आंसर है भाई, जब प्रॉपर्टी में डिफेक्ट तो रेरा एक्ट अप्लाई होगा। घर में कुछ बनवा रही हूं, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। एक्सीलेंट।
Inconsistent with what was laid down in passage, which of the following legal inference can be deduced regarding Consumer Protection Act? Inconsistent का मतलब है जो चीज़ आप लोगों का मेल नहीं खाता, जो चीज़ आप लोगों का मेल नहीं खाता। बताइए, inconsistent with what was laid down in the passage, which of the following legal inference can be deduced regarding the Consumer Protection Bill 2019? बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर, बताइए इसका exact answer. This is very important one. Inconsistent क्या क्या चीज हो रहा है यहाँ पे आप लोगों का थर्ड का एग्जैक्ट आंसर डी है। जो आईटी एक्ट है और जो आप लोगों का रेरा एक्ट है, इसमें भी प्रोविजंस आप लोगों के क्या हो रहे हैं, इनकंसिस्टेंट हो रहे हैं। ठीक है, excellent. Which of the following views can be said to be correctly matched with the view of author? बताइए ऑथर के साथ कौन सा व्यू आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट मैच कर रहा है, बताइए। फोर्थ का exact answer. Which of the following views can be said to be correctly match with the views of author? जो रेरा है पर्टिकुलर प्रॉपर्टी के मैटर, राइट, आईटी एक्ट है सारे ऑनलाइन मैटर, लेकिन जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं, क्योंकि ये भी सर्विस है ये भी सर्विस है, तो भाई इसका दायरा बड़ा हुआ थोड़ा, इसका दायरा थोड़ा बड़ा हुआ। तो बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है? तो इसका दायरा बड़ा हुआ, सारे गुड्स जो भी खरीदे उसमें डिफेक्ट निकला, सारा सर्विसेज जो आपने लिया डिफेक्ट निकला, तो दोनों में आप लोगों का क्या है, तो इसका एग्जैक्ट आंसर है Consumer Protection Bill will lead to increase the litigation due to overlapping jurisdiction with the other enactment. So इसका एग्जैक्ट आंसर डी है। एक्सीलेंट, खत्म। बताइए किसके फुल आउट ऑफ फुल मार्क्स आए यहाँ पे, किसके फुल आउट ऑफ फुल यहाँ पे मार्क्स आए हैं, जल्दी बताइए।
जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, सेशन को फटाफट आप लोग यहाँ पे लाइक कर दीजिए। और अब I will keep quiet, you have to read the question, you have to read the paragraph and you have to give me the answer, that's it. Paragraph मैं भी पढ़ूँगी, आप भी पढ़ेंगे, बट जस्ट इमेजिन कि आप लोगों का ये एग्जाम चल रहा है। खुद ही अपने आप में आप लोग अपना परफॉर्मेंस देख लीजिए। अब आप लोग के full out of full marks यहाँ पे आ रहे हैं। That's great, that's great बेटा। तो सबको समझ में आ गया? I will show you the paragraph, you have to read, you have to read the paragraph and then you have to give the answer. Done, excellent. अरे खुशी करते रहो यार, ठीक है महक, ठीक है, डन। जस्ट लाइक एग्जाम में मैम अब समझाएगी नहीं बिकॉज वो नोन एक्ट है, नोन एक्ट है, ठीक है। चलिए, ये पैराग्राफ है पगली, ये पैराग्राफ है आपका, this is your paragraph, this is your paragraph. Fundamental right, habeas corpus, these are the, these are the crux of this paragraph. Habeas corpus, mandamus. Next, जस्ट इमेजिन ये आप लोगों का एग्ज़ाम का पैराग्राफ है। जब भी पैराग्राफ बड़ा आए घबराइए मत, क्वेश्चंस बहुत इजी होते हैं, क्वेश्चंस बहुत इजी होते हैं इसके। डन। थोड़ा बड़ा पैराग्राफ है बट इस पैराग्राफ का मैंने आपको क्रक्स बता दिया है। Writ habeas corpus, habeas corpus comes under the article 32 of the Indian Constitution in the writ one. ठीक है, बहुत इजी इसके क्वेश्चंस हैं, घबराइए मत बिल्कुल। पैराग्राफ अच्छे से पढ़िए, बहुत इजी इसके क्वेश्चंस हैं। आर्टिकल 21।
जल्दी बताइए क्लास, इज दैट क्लियर? सबको क्लियर हुआ ये? सबको क्लियर हुआ? सबको क्लियर हुआ क्लास ये? ठीक है, क्वेश्चंस बहुत इसके इजी हैं। बताइए, सबसे पहला क्वेश्चन, क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, you will enjoy the session. बताओ, which writ in a court order demanding that public official deliver the im-, imprisoned individual to the court and show the valid reason for the person detention. बहुत इजी क्वेश्चन है। अब जिस बच्चे को पाँचों रिट्स के बारे में मालूम है, मैं पढ़ा भी चुकी हूँ, बच्चों वाला क्वेश्चन है ये। Excellent. Habeas corpus. What should the court done rather as protector of citizen fundamental right? बताइए कोर्ट क्या करेगा? What should be the court have done rather than protector of citizen fundamental right? बहुत इजी है, जल्दी जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स है जल्दी बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर। मंगल रॉब, बहुत बढ़िया। It should be have organise the security of detainee. Detainee का मतलब जिसको डिटेन किया गया है, कैद किया गया है। एक्सीलेंट। द सुप्रीम कोर्ट, ये तीसरा क्वेश्चन है, must have its vested interest in the protection of what? Third, किसका प्रोटेक्शन करना है, स्टेट, जुडिशरी सर्विस या सिटीजन? किसके राइट्स को प्रोटेक्ट करना है जल्दी बताइए। किसके राइट्स को प्रोटेक्ट करना है जल्दी बताइए।
किसके राइट्स को प्रोटेक्ट करना है, जल्दी बताइए, किसके राइट्स को? एक्सेलेंट गौरी, महक, सिटीजन के राइट्स को। Why the Supreme Court is being criticise? Supreme Court क्यों भाई क्रिटिसाइज किया जा रहा है? Fourth one, why Supreme Court has been criticised, जल्दी बताइए। सुप्रीम कोर्ट क्यों क्रिटिसाइज हो रहा है, जल्दी बताओ। Why? Excellent. Which article no person shall be deprived of his life and personal liberty except according to the procedure established by law, कौन सा आर्टिकल बोलता है ये? इतना बड़ा क्वेश्चन देख के बच्चे डर गए, बट डर के आगे जीत है, राइट राम? डर के आगे जीत है। अब लास्ट क्वेश्चन का आंसर बता दो, कौन सा ये आप लोगों का है? एक्सेलेंट, आर्टिकल 21 का ये वर्डिंग्स है, हो गया। बताओ किसके फुल आउट ऑफ फुल यहाँ पे मार्क्स आए, किसके फुल आउट ऑफ फुल यहाँ पे मार्क्स आए, जल्दी बताइए। एक्सेलेंट। तो इसी तरह जब एग्जाम में ये सब चीज़ें आए तो घबराइएगा मत, आपको हर चीज़ का आंसर मिल जाएगा, ठीक है, हर चीज़ का आंसर मिल जाएगा। डन, एक्सेलेंट। तो चलिए सिर्फ 2-3 मिनट का ब्रेक, आप लोग यहाँ पे लगे रहिएगा, I am just coming, okay? 2-3 minute का ब्रेक है बस, तब तक चलो पैराग्राफ करो, आप लोग पैराग्राफ पढ़िएगा। बट पैराग्राफ से पहले बता दूँ अगेन, आज जिसने क्रैश कोर्स परचेज किया जो कि कल से शुरू हो रहा है, 80% का डिस्काउंट है। और एक बार मैं बता दूँ, that is very important guys, जो भी यहाँ पे CLAT का कल से भी जो बंदा ज्वाइन करेगा ना, तो आप लोग भी अच्छा खासा कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर सकते हैं। adda247 ओपन करना, <coughs> ऑल कोर्सेज पे जाइए, अंडर ग्रेजुएट पे जाइए, ये आप लोग का लॉ एंट्रेंस है CLAT. ये बेटा आप लोगों का क्या है, आप देख सकते हो, ये आप लोगों का क्रैश कोर्स है। यहाँ पे क्लिक करिए, आज 80% का डिस्काउंट है, आपको कूपन कोड Y391P use करो, 80%, सिर्फ 5000 में ये आप लोगों को बैच मिल जाएगा, 5000 में।
ठीक है, 5000 में आप लोगों को ये बैच मिलेगा जहाँ पे 20 मॉक पेपर हैं, ई बुक्स हैं, लाइव क्लास चलेगा, रिकॉर्डेड सेशन मिलेगा, ई बुक्स मिलेगा, एटसेट्रा। ठीक है, तो चलिए तब तक आप लोग, अच्छा आप लोगों को ब्रेक चाहिए, चलो भाई 2-3 मिनट का ब्रेक है, उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करेंगे यहाँ पे क्लास। बहुत ही मज़ेदार आप लोगों का क्या है, इसके बाद पैराग्राफ है, मज़ेदार पैराग्राफ है। Coupon code Y three nine one P for the maximum discount. जल्दी से 2 मिनट में आइए सब लोग।
चलिए क्लास जल्दी आ जाइए, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जल्दी आ जाइए। तुम लोग ब्रेक बहुत लेते हो, तुम लोग ब्रेक बहुत लेते हो। आइए क्लास यहाँ पे जल्दी से। The Sabarimala temple, the Sabarimala temple, I think ये केस सबको ही जानता होगा। इस पे आप लोगों का लैंडमार्क डिसीजन आया था, सबरीमाला टेम्पल, सबको याद है सबरीमाला टेम्पल, ठीक है। So it is one of the Kerala most famous temple and it is dedicated to the worship of Lord Ayyappa, भगवान का नाम, who is also referred as a Dharma Shastra or Lord of Dharma and is worshipped as a, it's a Nashtika Brahmachari or a celibate for life. मतलब ये भगवान के बारे में आप लोगों का क्या है, गिवन है, ठीक है। चलिए, therefore as per notification by Devaswom board that manage the temple, मतलब ये बोर्ड है जो टेम्पल को मैनेज करता है। Women belonging to the menstruation age are not permitted to enter into the temple. मतलब जो लड़की, जैसे लड़कियों को मेंस्ट्रुएशन तेरह साल के बाद से कभी भी आ सकता है, तो जो लेडी को मेंस्ट्रुएशन होता है that is not allowed to enter into the temple. The Sabarimala temple is managed by Travancore Devaswom board. The century old restriction that restrict women of menstruating age from temple entering has been challenged now then. इस चीज़ को चैलेंज किया गया कि क्यों जब लड़कियां बड़ी हो जाएंगी, जब उनको मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट हो जाता है, so why they are not allowed to enter into the temple. ये आप लोगों का चैलेंज हो गया, ठीक है class, this is challenged. This exclusion of women from the Sabarimala temple was justified on the basis of ancient custom, which was sanctioned by Rule 3 framed by the government under the authority of 1965 Kerala Hindu, uh, Place of Worship Act. मतलब क्लास, ये जो आप लोग का एक्ट का नेम गिवन है ना, अरे बिल्कुल अंजलि रॉन्ग है, तभी तो हमने क्लेम किया, तो ये जो आप लोग का एक्ट है, इस एक्ट के अकॉर्डिंग मेंसुरेशन जिनको होता है लड़कियों को, उनको मना है यहाँ पे जाना, ठीक है। Section 3 of the act require that the places of public worship be open to all section and the class of Hindu subject to the special rule of religious denomination. Rule 3 भी बताता है, however, provided for the exclusion of women at such a time during which they do not, they are not by custom and urge allowed to enter the place of public worship. These pieces of legislation in turn was juxtaposed against the constitutional provision. भाई एक बात बताओ, एक तरफ हम बात करते हैं राइट टू इक्वालिटी का, राइट क्लास, एक तरफ हम बात करते हैं राइट टू इक्वालिटी का और एक तरफ बोल रहे हैं you are not allowed to enter into this one. भाई लॉ भी बन गया है, लॉ भी कहता है that womens are not allowed. तो ये हम लोगों का साफ साफ आर्टिकल 26, आर्टिकल 25, आर्टिकल 14, आर्टिकल 15 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को क्या कर रहा है, वायलेट कर रहा है। मैम वॉइस लो हो गई थोड़ी, क्यों? हेलो हेलो हेलो, अब सही है? नीचे हो गया माइक लग रहा है, ठीक है class, now it is okay, ठीक है अर्चना। तो ये भाई हम लोगों का बात है। चलो जी नेक्स्ट देखते हैं क्या है। In response to the PIL, भाई पीआईएल फाइल हो गया 1991 में। Kerala High Court had जज that restrictions of women at the age of 10 से लेकर 50, मतलब क्लास अब यहाँ पे 10 साल दिया है कि 10 साल के बाद मेंस्ट्रुएशन जिस लड़की को होता है 50 साल तक, to the temple was in accordance with the uses. Uses का मतलब होता है कस्टम, ठीक है, prevalent from the time immemorial, मतलब ये जो कस्टम है वुमेन्स के ना एंट्री का, ये ये हमारा कस्टम है और हमें नहीं मालूम। देखो कस्टम क्या होता है, जिस चीज़ का टाइम हमें नहीं मालूम कि कब से शुरू हुआ है। It directed the Devaswom Board to uphold the customary tradition of temple. However, on 28 September 2018, the Supreme Court of India overturned, अब देखो क्लास, लैंडमार्क जजमेंट। 28 सितंबर 2018 में Supreme Court of India overturn the restrictions on the entry of women, declaring it is unconstitutional and discriminatory. अब सही है ना मैम? अभी इरेलीवेंट वॉइस आया था कुछ देर पहले, I don't know, चलो कोई नहीं क्लास।
ठीक है, अब तो सही ना आवाज। The Supreme Court had ruled that women at all age groups can enter into Sabarimala temple. बिल्कुल भाई, वुमेन हर एक ग्रुप की जा सकती हैं सबरीमाला टेम्पल में। द अपेक्स कोर्ट इन, इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल जज बैठा था जिसमें चार रेशियो एक से डिसीजन आया दैट जो टेम्पल का ये जो प्रैक्टिस हो रहा था, कस्टम हो रहा था, that violate the rights of Hindu women and banning into women shrine the gender discrimination. भाई साफ साफ दिख रहा है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है। क्या है? जेंडर आप लोगों का डिस्क्रिमिनेशन है। Only 2 January two women under the age of 50 finally entered the shrine. अब क्लास जब ये जजमेंट आया तो जनवरी 2019 में दो लेडीज 50 साल के अंदर के थी, गई पहली बार डिसीजन आने के बाद। After attempt by many other failed due to protest by devotees. मतलब जो भी जाती थी उनको रोक लिया जाता था, जो भी जाती थी उनको रोक लिया जाता था। देखो ध्यान से, किसी को कोई डाउट यहाँ पे क्लास? किसी को कोई डाउट यहाँ पे जल्दी बताइए। किसी को कोई डाउट क्लास यहाँ पे जल्दी बताइए। Good afternoon ma'am. Ma'am my legal passage are completely left out for CLAT preparation. I just watched this class will cover all the legal. Uh, Manpreet Bindra beta, it is better if you just focus on the mock paper. These are the only legal passage that will help you in the analysis of your legal reasoning part. But for everything, you have to do the mock paper. Just do the mock paper as much as possible. That's it. Yes, yes, Asma beta, yes. Yes, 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 yes. खत्म। कोई डाउट किसी को? Shall we start? सोचो ये रियल का केस है। कई बच्चे बोलते हैं ना कि मैम क्या ये सब चीज़ें सही का है? बेटा सही का है। मैंने आपको क्या बोला, आप लोगों के इसमें जजमेंट बहुत आते हैं, तो ये आप लोगों का जजमेंट है सबरीमाला टेम्पल का। यस आसमा बेटा, यस, ठीक है, यस। चलो स्टार्ट करते हैं सेशन। बताओ, what was sanction by rule three B frame by government under authority in 1965 Kerala Hindu place of worship? बताइए फर्स्ट का एग्जैक्ट आंसर बताओ। What was sanction, मतलब इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या बताइए मनाही था?
मैम आपको कोल्ड हो रखा है? नहीं यार, I am absolutely fine, I am absolutely fine. जल्दी बताओ। अब देखो इसी बात पे गुस्सा आता है आप लोगों पे, इसी बात पे गुस्सा आता है यार, इतना इजी क्वेश्चन को आप गलत कर रहे हो, इतने इजी क्वेश्चन को आसमा बेटा, मृणाली बेटा, आप लोग गलत कर रहे हो। क्या किसी भी एज की वुमेन को मना ही था? क्या पर्टिकुलर एज था? 10 से 50 साल? भूल गए सबके सब, भूल जाओ तुम लोग सबके सब। The right answer will be B, the right answer will be B. Kriti बेटा कैसे हो गया सी यार, कैसे सी हो गया? जब 10 से 50 का दिया था, इसके अंदर तक की लेडीज को नहीं जाना, तो सी क्यों बोला आप लोगों ने? नहीं, जिसने सी बोला है मेरा उससे है। मैम ऑनलाइन मॉक पेपर कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं बेटा? Gun, I have no idea. Gun, in my opinion if you just purchase the CLAT book ना, in which the various mock papers are given, so that will help you to clear the exam. Okay? Exactly. तब भी देखो कई लोगों का आंसर गलत आया है। Why did Supreme Court overturn the Kerala court decision in 1991? बताइए सुप्रीम कोर्ट ने क्यों ओवरटर्न कर दिया केरला हाई कोर्ट का डिसीजन? सेकंड का एग्जैक्ट आंसर बताओ क्लास, सेकंड का एग्जैक्ट आंसर जल्दी बताइए क्लास का एग्जैक्ट आंसर। बहुत बढ़िया, सेकंड का A is the right answer, because ये जो आप लोग का गिवन था unconstitutional and discriminatory, A is the right answer. What article are cited by the Supreme Court? This is being violated. According to the passage, कौन कौन सा आर्टिकल आप लोग का वायलेटेड हो रहा था? अरे पीडीएफ मिल जाएगा ना, जो आप लोग का ग्रुप है लॉ विथ Nikkita Mam, उसमें मैं पीडीएफ दे दूंगी।
and don't waste your time now. बताइए कौन कौन सा आर्टिकल? बहुत बढ़िया Mrinali, Mangal. Which article give provision freedom of worship? बताइए कौन सा आर्टिकल हमें फ्रीडम ऑफ वर्शिप का राइट देता है? बताओ कौन सा article give provision for freedom of worship? 25, 14, 15, all of the above. 25 religion, 14 equality, 15 discrimination. बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर। बहुत बढ़िया, 25 is the right answer. Which article provision against the discrimination? मतलब इतना बच्चों वाले क्वेश्चन है, इसीलिए मैम का वर्डिंग्स मानिएगा, कभी भी पैराग्राफ देख के घबराना नहीं है आप लोग को, ठीक है। बताओ which article give provision against the discrimination? मैंने क्या बोला था, जो आर्टिकल्स है CLAT के बच्चे पूछते थे ना कि मैम क्या ये आर्टिकल्स हमें याद करने हैं, तो आप लोगों में इस वे में क्वेश्चंस आता है, आप लोगों में इस वे में क्वेश्चन आप लोग का आता है। किसके फुल मार्क्स, फुल मार्क्स आए, किसके full out of full marks आए, जल्दी बताओ, किसके full out of full marks आए? आया मजा पैराग्राफ करने में? इतना इजी क्वेश्चंस। <laughs> एक्सीलेंट, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। अच्छा जी, थोड़ा सा पैराग्राफ देख लो, अब टफ आ गया है। In 2007, the Ministry of Defense issued the tender for purchase of, मतलब Ministry of Defense जो हम लोग का डिफेंस है, Air Force, Navy, this one, उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया to purchase the 126 fighter aircraft in line with the procedure set out in the defense procurement procedure. आप भी जानते हो ना, India कभी कोई फाइटर जेट रशिया से, यूएसए से लेता रहता है, राइट ना? तो ये पैराग्राफ समझ लो, वैसा ही कुछ है। In particular, the union would purchase 18 from the abroad in the fly away condition, while 108 would be manufactured in India by, मतलब इसमें से the union would purchase, जो यूनियन है वो 18 परचेज करेगी कहाँ से? बाहर से। अब्रॉड का मतलब बाहर से। और 108 परचेज होंगी जो कि मैन्युफैक्चर्ड होती हैं India में एच एल ए के द्वारा, Hindustan Aeronautics Limited, via transfer of technology from the foreign company.
After an extensive selection process, the union selected the French company. मतलब यूनियन को जो 18 चाहिए थी प्लेन, तो यूनियन ने क्या सेलेक्ट किया? French company, that is Dassault. Dassault manufacture the Rafale twins engine fighter aircraft. जो आपका फ्रांस था, फ्रांस क्या बनाता है? फ्रांस का जो कंपनी है रफेल बनाता है। Rafale is a fighter plane. By 2015 price negotiation were in their final stage. तो भाई जब India को बाहर के कंट्री से कोई फाइटर प्लेन चाहिए तो भाई फ्री में तो मिलेगा नहीं, पैसा देना पड़ेगा। तो ये आप लोग का इसी वे में है। बताओ ये आपको पैराग्राफ समझ में आया? This paragraph is clear class. ये किस चीज की बात कर रहा है भाई? 18 प्लेन हमें खरीदना है बाहर से और 108 India से ही। जो 18 बाहर से खरीदना है तो यूनियन ने फ्रेंच कंपनी सेलेक्ट किया डसॉल्ट। डसॉल्ट क्या बनाता है? रफेल बनाता है। बताइए हम्म, कोई दिक्कत किसी को? कोई दिक्कत किसी को? जल्दी बताइए। नो? चलो जी बढ़िया। हाउएवर इन मार्च 2015, ये रियल का फैक्ट है, आज जो भी मैं आप लोग के सामने लेके आई हूँ ना वो सब सच्ची कहानी पे आधारित है। 2015 में Prime Minister Narendra Modi and President of France announce a new deal for purchase of only 36 Rafale fighter. मतलब India और फ्रांस गवर्नमेंट में अनाउंसमेंट हुआ नया डील का, जिसमें सिर्फ 36 राइफल फाइटर ही India को फ्रांस से खरीदना है। The Ministry of Defence subsequently announced that the tender for 126 has been withdrawn. जो पहले 126 मांग रहे थे वो सब खत्म, अभी सिर्फ कितना चाहिए? 36 चाहिए, seven thirty six. The new deal included 50% offset clause which required Dassault to invest 50% of the contract value back into India, the purchase of India good services. मतलब जो पहले का 126 प्लेन का जो एडवांस दिया था वापस मांगा जा रहा है। In October 2016, Dassault and Anil Ambani Reliance Group around announced a joint venture. जो डसॉल्ट कंपनी है और जो अनिल अंबानी रिलायंस ग्रुप है उन्होंने अनाउंस किया जॉइंट वेंचर, मतलब एक पार्टनरशिप का। डसॉल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड, नाम देखो क्या रखा गया, नाम भी रखा गया ये। With Dassault specify that intent to invest 115 million to partially fulfill its offset obligation. गजब।
मतलब India से जो नहीं हो पाया वो हमारे अंबानी सर ने किया। India से जो नहीं हो पाया वो हमारे अंबानी सर ने यहाँ पे किया। Is that okay? In 2018, multiple litigants advocate M L Sharma, the lawyer of Vineet Dhanda, AAP MP and politician, this filed a petition Supreme Court claiming that Rafale fighter jet deal suffered the serious procedural integrity. मतलब ये जब चीज़ें हुई तो कई लोगों ने केस फाइल किया regarding Rafale fighter jet deal suffer from serious procedural irregularities. मतलब राफेल के डील में कुछ घपला हुआ है, राफेल के डील में कुछ घपला हुआ है। दे ब्रॉट, मतलब इन एडवोकेट्स ने ये सब चीज़ें हाईलाइट करवाई। क्या है? Did Minister Modi make a decision to go ahead with the deal without the approval of cabinet committee? क्या मोदी ने कैबिनेट कमेटी का अप्रूवल लिया है? Was Reliance Defence was made Dassault Aviation Indian offset partner without approval of Minister of Defence? जो रिलायंस आप लोग का है भाई, कोई India का कंपनी बाहर के कंट्री से डील कर रहा है, so they have to first of all take the permission from the defence of India. क्या ये चीज़ हुआ है यहाँ पे? Is deal in the fact was intergovernmental deal between India and France? If it is, does this allow the central government to forgo the disclosing the detail of deal in violation of controller and this? क्या कैग को ये सब चीज़ें मालूम है? कैग का मतलब होता है जो पूरा ऑडिट करता है India का expenditure. Does the deal suffer from pricing irregularities? The price per aircraft was the first deal to second deal was approximately double. इतना सब घपला दिखा रहा है क्लास। <clears throat> नींद आ रही जाके सो जाइए, जिसको नींद आ रही है जाके सो जाइए। ये कुछ भी आप लोग का हार्ड पैराग्राफ नहीं है। जिसने न्यूज़ पढ़ा है राफेल डील का उसको ये चीज़ मालूम है। तभी तो बोलती हूँ न्यूज़पेपर पढ़ा करो, सुना करो। ऑन 14 नवंबर 2018 कोर्ट रिजर्व जजमेंट, कोर्ट का जजमेंट आ गया, उन्होंने अपना जजमेंट रिजर्व रखा। 1 month later 14 December court dismissed the plea for a court monitored investigation. The court observed that it is found no irregularity in the decision making process. मतलब कोर्ट ने क्या डिसीजन दिया? कोई इरेगुलरिटी नहीं हुई है इसमें, ना प्राइसिंग में ना सिलेक्शन में। The court reached its conclusion on the basis of evidence. Court ने एविडेंस के बेस्ड पे डिसीजन दिया।
कोर्ट ने एविडेंस के बेस पे डिसीजन दिया। ऑन 21 फरवरी 2019 the court agreed to hear the review petition challenging the judgment. मतलब किसी ने क्या किया, file by Yashwant Sinha, Arun Shourie and Prashant Bhushan. ये हम लोगों के जाने माने लॉयर्स हैं जिन्होंने 18 में जजमेंट आया, 19 में इन लोगों ने क्या किया, रिव्यू पिटीशन डाला कि इस जजमेंट का रिव्यू किया जाए। These review petition allege that the judgment rest on incorrect factual claims. इन्होंने क्लेम किया जो जजमेंट दिया गया है वो इनकरेक्ट फैक्ट के आधार पे दिया गया है जो कि गवर्नमेंट ने बोला है। मार्च 2019 में the court reserve an order on the review petition with regard to the limited questions of whether leaked document could be placed on the record. 10 अप्रैल 2019 को the court held that classified documents could be placed on the record, dismissing the union objection. 10 मई को court reserve judgment in the review petition. 14 नवंबर को it dismissed the review petition. Review petition को डिसमिस कर दिया, emphasis that it had limited scrutiny of defense contract with Article 32. गजब। एग्जैक्टली बेटा, ये कुछ मुश्किल पैराग्राफ नहीं है, सिंपल सा पैराग्राफ है। India कोई और कंट्री, India डील कर रहा है फाइटर जेट प्लेन खरीदने का। जिस समय डील किया उस समय नहीं हुआ, सारा प्रोसेस हो गया, India ने पैसा दे दिया। कुछ सालों बाद अब कम प्लेन मंगाना था उसे, पहले ज़्यादा प्लेन 126, उसके बाद अभी सिर्फ 36 फाइटर जेट चाहिए। अब जब ये सब चीज़ें हो रही थी तो भाई क्वेश्चन मार्क अराइज हुआ, क्या ये जो डील हुआ है क्या ये जेन्युइनली हुआ है, क्या ये बिल्कुल ट्रू हुआ है, कुछ पैसों का घपला तो नहीं है, कुछ करप्शन तो नहीं हुआ। बस यही चीज़ है आप लोग का। हो गया अर्चना। तो यहाँ पे कोर्ट का जजमेंट आया पहले 2018 में कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, डील बिल्कुल सही हुआ है। लेकिन 2019 में जो एडवोकेट्स थे उन्होंने रिव्यू पिटीशन का मतलब जजमेंट का रिव्यू होना चाहिए, तो रिव्यू पिटीशन का केस फाइल कर दिया। कितना बड़ा है ये, हो गया पैराग्राफ डन। कुछ है ही नहीं इस पैराग्राफ में, nothing is there. Shall we do the question? चलिए। How many jets were initially, मतलब इतने बच्चों वाले क्वेश्चन तुम लोग बोलोगे अरे मैम ये क्या है। इनिशियली कितने परचेज किए गए थे जेट सबसे पहले? तुम लोग बोलोगे अरे मैम हम तो डर गए थे। बच्चों वाले क्वेश्चन है आप लोगों के और आप लोग डर जाते हो क्वेश्चन देख के। इनिशियली कितना, अ, परचेज किया था गवर्नमेंट ने, बताओ कितना परचेज किया था?
लो सबने देखो, सब आंसर सही देंगे, मुझे मालूम है सब आंसर सही देंगे। 126, क्या कुछ हार्ड लगा? डर गए आप लोग? Why was petition filed by multiple litigants in Supreme Court regarding the Rafale deal? क्यों मल्टीपल पिटीशन फाइल किया गया बताओ? आपको आता है ये, you know that thing, you know that thing. You know that thing class, जल्दी बता दो, देख लो सबके सही आंसर है भाई। इरेगुलरिटीज हुआ था इसीलिए क्या हुआ ये आप लोग का दिस वन। घबरा रहे थे मैम कैसा पैराग्राफ है। Why did court dismiss the plea of court monitor the investigation? Court ने क्यों डिसमिस किया plea for a court monitor the investigation? बताइए। बहुत इजी है, बताओ बताओ। अब देख लो खुद पे खुद सब सही आंसर बोल रहे हो, लेकिन डर जाते हो कि मैम कितना भयंकर पैराग्राफ है ये। हाँ कितना भयंकर पैराग्राफ है। Excellent. If document is said to be leak, can it be admissible in court? अब थोड़ा इसमें कॉमन सेंस यूज करना, इसमें कॉमन सेंस यूज करना। अगर डॉक्यूमेंट आप लोगों का कहा जाता है कि लीक हो गया, मतलब किसी को मिल गया, क्या ये कोर्ट में एडमिसिबल है एविडेंस के रूप में? क्या ये कोर्ट में एडमिसिबल है एविडेंस के रूप में? एडमिसिबल का मतलब क्या इस चीज को हम एविडेंस के रूप में पेश कर सकते हैं? तो ये हम लोग एविडेंस के रूप में, जल्दी बताइए एविडेंस क्या होता है भाई, क्या चीज़ हम कोर्ट के सामने पेश करें जिससे वो हमारा प्रूफ हो जाए। यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन को आप लोग गलत करोगे, बट मैं आप लोगों को बता देती हूँ, दिस इज यस, ये चीज़ हमारा कोर्ट में एडमिट हो सकता है। भाई मैं अगर कोर्ट में प्रूव कर दूँ कि सर ये डॉक्यूमेंट था ये लीक हो गया बिकॉज ये इन्फॉर्मेशन किसी और को मिल गया, तो ये चीज़ मैं कर सकती हूँ। Yes. What is 50% offset clause? बताओ, what is 50% offset clause?
जल्दी। 50% ऑफसेट क्लॉज क्या था, जल्दी बताओ, बहुत इजी है। 50% ऑफसेट क्लॉज क्या था? That is very easy. India कुछ डिमांड कर रहा था, हमें हमारे पैसे वापस दो, हमें हमारे पैसे वापस दो, राइट क्लास, हमें हमारे पैसे वापस दो। एडवांस तो बिल्कुल नहीं, 50% फाइनल अमाउंट भी नहीं। सी, आपने बी क्यों बोला अंजलि? बी में है एडवांस क्यों भाई, जितना दिया था वो वापस मांग रहा था ना। Foreign party will have to invest 50% of the contract value back to India via the purchase of Indian goods and services. ये डील हुआ था ना, दैट्स ग्रेट। अब जल्दी बता दो किसके कितने मार्क्स आए, बताइए किसके कितने मार्क्स आए हैं, बताइए किसके कितने मार्क्स आए हैं, जल्दी बता दीजिए। फिर से फुल। <laughs> अब आप लोगों को एक परफेक्शन आने लगा है इसमें, दैट्स ग्रेट। ठीक है, लास्ट का जो पैराग्राफ होगा ना संजना गौरी, वो मैं आप लोगों को लास्ट का पैराग्राफ आप लोगों को मैं क्या करूंगी, होमवर्क दूंगी, ताकि और मजा आएगा। ठीक है, चलो good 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 good. अच्छा जी, अरे बाप रे, कॉन्ट्रैक्ट आ गया फिर से, चलो जाओ, कॉन्ट्रैक्ट आ गया, मस्ती करेंगे आप कॉन्ट्रैक्ट के साथ। जल्दी से क्लास ये लाइक्स को 200 तक पहुंचा दीजिए। जो भी यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, मैं बोल रही हूँ कॉन्ट्रैक्ट है, जो भी यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। The different kinds of agreement that, uh, Indian contract specifically declare can be understood. देखो ध्यान से, ये कोटेशन है, agreement without consideration is void. पढ़ा है ना आप लोगों ने? जाओ बाओ, जिसको जाना है भाई जाइए, जिसको सोना है सोइए। Agreement without consideration is class what? Void, right? Each party entertaining into agreement promises to do something for the other in return of something in turn. मतलब क्लास कॉन्ट्रैक्ट में कंसिडरेशन होना जरूरी है। अगर कंसिडरेशन नहीं हुआ तो हमारा कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा? वॉइड हो जाएगा। ठीक है, चलिए This is called, ये जो आप लोगों का कोटेशन है that is given in section 25 of the Indian Contract Act. ठीक है, क्या बोलता है? In the above example, example है A promises to give his car to B for free. A ने B से बोला कि वो अपना कार फ्री में देगा। सच एग्रीमेंट इज वॉइड, ये एग्रीमेंट वॉइड है because there is a no consideration for A to give car his B, due to which will be justified if A later refuses to give the car to B. बिल्कुल भाई, कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहे हो, अगर मैं अपनी कार गिफ्ट कर रही हूँ तब तो चलेगा, लेकिन अगर मैं और गिफ्ट भी कर रही हूँ तो रिटर्न वे में गिफ्ट भी कर रही हूँ तो मैं क्या कर रही हूँ, रिटर्न वे में करूंगी, तब जाके गिफ्ट माना जाएगा। वर्बली मैंने बोल दिया ये लो पुष्कर बेटा ये बीएमडब्ल्यू गाड़ी तुम्हारी, क्या पता दस दिन बाद मैं अपनी गाड़ी ले लूं, क्या पता दस दिन बाद ये मैं अपनी गाड़ी ले लूं, मेरी मर्जी। ठीक है, कंसिडरेशन बट अननोन। कंसिडरेशन का मतलब होता है समथिंग फॉर समथिंग। आप शॉप से सामान लेने गए, पैसा इज कंसिडरेशन, सामान इज कंसिडरेशन, किसके लिए क्या कंसिडरेशन है आप भी जानते हैं। तो कंसिडरेशन बोले तो समथिंग फॉर समथिंग। किसी को कोई डाउट यहाँ पे? जल्दी बताओ, किसी को कोई डाउट यहाँ पे? किसी को कोई डाउट यहाँ पे? जल्दी बताइए। Next, the said general rule is subject to certain exception. Class exception भी है। एक्सेप्शन का मतलब we are doing contract, consideration नहीं है, अभी तक वॉइड बोला लेकिन अब ये वैलिड भी हो सकता है, मतलब agreement without consideration is valid also. देखते हैं, सबसे पहला एग्जाम्पल गिफ्ट डीड। अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया गिफ्ट में does not involve consideration, the property is transfer in gift deed. Gift deed का मतलब क्या होता है, पूरा रिटर्न वे में मैं तुम्हें गिफ्ट दे रही हूँ, ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला अर्चना गिफ्ट नहीं है, रिटर्न वे में मैं गिफ्ट दे रही हूँ। Agreement having unlawful consideration, while each agreement in order to be valid must have some consideration, the consideration must also be the lawful and not illegal. Consideration हमेशा लॉफुल होना चाहिए, कंसिडरेशन हम आप लोगों का इलीगल नहीं होना चाहिए। ठीक है मैम, वॉइड वैलिड अवॉइडेबल में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। देवांशी बेटा इसको मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका है। Section 23 of Indian Contract state that an agreement having illegal consideration, जिस एग्रीमेंट में इलीगल कंसिडरेशन है वो आप लोग का वॉइड होगा। Hence such agreement shall be void and not enforceable in the court of law. बिल्कुल।
अब ये भी हम पढ़ चुके हैं व्हाट दैट एग्रीमेंट जिसमें हम किसी को शादी करने से रोक रहे हैं। क्या बोला मैंने? एग्रीमेंट जिसमें हम किसी को शादी करने से रोक रहे हैं वो भी क्या होता है? वॉइड होता है। लेकिन अगर किसी माइनर को रोक रहे हैं that is valid. Yes Gauri, yes Gauri, according to section 25 written में गिफ्ट डीड दोगी तब जाके वो वैलिड होगा। Agreement in restraint of trade. Class पता है ये सब हम क्या पढ़ रहे हैं? ये सब हम लोग वॉइड एग्रीमेंट के टाइप्स पढ़ रहे हैं। ये सब हम लोग वॉइड एग्रीमेंट के टाइप्स पढ़ रहे हैं। समझ में आ गया? एग्रीमेंट जो कि बिल्कुल अनसर्टेन है, क्लियर नहीं है, that is void. Agreement by way of wager, that is void. पूरा कॉन्ट्रैक्ट को छाप दिया है, पूरा कॉन्ट्रैक्ट को छाप दिया है। देखो, देख रहे हो, वेजर का मतलब जो मैंने आप लोगों को वेजरिंग समझाया था ना, वेजरिंग क्लास, देखो बैटिंग, बताओ ये आपके टाइप्स ऑफ वॉइड एग्रीमेंट है। आई होप सो आप लोग इसको पढ़े होंगे। टाइप्स ऑफ वॉइड एग्रीमेंट है। हाँ जी क्लास बताइए, कोई दिक्कत किसी को? आई थिंक आप लोगों का पैराग्राफ खत्म हो गया होगा, नहीं और भी है। फिर से types of void agreement, agreement to do impossible act, that is void. Agreement जिसमें हमारा ऑब्जेक्ट और कंसिडरेशन अपोज रहता है public policy, that is called void. सारे वॉइड एग्रीमेंट के आप लोगों के एग्जाम्पल्स हैं, देख रहे हो, सब वॉइड एग्रीमेंट के एग्जाम्पल्स हैं आप लोग के। So nothing we have to focus this point in a very serious way. सारे वॉइड एग्रीमेंट के पॉइंट्स हैं आप लोग के, समझ में आ गया? सब वॉइड एग्रीमेंट के टाइप्स हैं आप लोग के। डन क्लास, आपको बहुत अच्छे से मालूम होगा। तो चलो हो जाए क्वेश्चन, तभी तो हो जाए क्वेश्चन क्लास। पहला, ए बी ने कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया वेयर ए ने प्रॉमिस किया to sell the car to B for rupees 50,000। The payment of rupees this by B form the consideration for A to sell his car. The sale of the car is by A form the consideration for B to pay this to him. What is X in the statement? ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है। Class, what is X in the statement? Class क्या है? पेमेंट ऑफ क्या? कार, बाइक या नन ऑफ दिस? एग्जैक्टली बेटा, यस टेक्निकल, शाबाश। क्या है ये? एक्स पे एक्स।
जल्दी जल्दी, बहुत इजी है भाई। क्या पे करना है? फरहान खान एक्सेलेंट, इंस्पायर, तुम क्या कार पे करोगे? हैं? B is the right answer. कुछ भी आंसर बोलोगे, हैं? कुछ भी आंसर बोलोगे, कुछ भी आंसर बोलोगे, हाँ? B is the right answer. Ruchi यार पे कार क्यों होगा, पे रुपीज होगा ना, कार कब से होने लगा? A agree to pay rupees ten thousand to B for the murder of C. A ने बोला मैं तुम्हें दस हजार दूँगा बी को अगर तुम सी का मर्डर करोगे। The murder of C by A is unlawful consideration as what? 14 का जल्दी बता दो। सेकंड का जल्दी बता दो। मैम बी बोलकर फिर ए बोल दिया। अरे नहीं बेटा, मैंने, मैंने ये बोला कि कार थोड़ी ना पे होता है, मैंने कार को सर्कल किया, बोला थोड़ी ना। शाबाश class, excellent, A is the right answer. Excellent guys. If A promises to B rupees thousand if B remains unmarried till the age of 50 year. <laughs> A ने प्रॉमिस किया बी को कि वो उसे दस हजार देगा अगर बी शादी नहीं करेगा पचास साल तक। ये एग्रीमेंट क्या है आप लोग का? ये एग्रीमेंट क्या है क्लास? अरे मैम CLAT में ऐसे गजब बात करते हो, CLAT में अनसीन पैसेज आता है तो यही तो अनसीन पैसेज करा रहे तुम लोगों में। बताइए इसका एग्जैक्ट आंसर। शादी के लिए रोकना, शादी के लिए रोकना, Farhan Khan void. A agree to pay B a doctor rupees ten thousand if B does not practice. इसका ऑप्शन कहाँ गया? अच्छा हाँ ये रहा, इसको हटा दीजिए। 4, बताओ क्लास।
<laughs> बताओ कैसे एग्जैक्ट आंसर। मैम बी पक्का सलमान खान। अरे ऐसा मत बोलो आदर्श, <laughs> सुन लेगा तो मारेगा तुम्हें खींच के थप्पड़। <laughs> Class A agree to pay B doctor rupees ten thousand if B does not practice medicine anywhere in Kolkata for three year. मतलब ए ने बोला कि वो डॉक्टर को दस हजार देगा अगर डॉक्टर कोलकाता में तीन साल तक प्रैक्टिस नहीं करेगा। तो ये जो एग्रीमेंट है आप लोग का क्या है भाई? आप कौन होते हैं मुझे मेरा प्रोफेशन करने से रोकने के लिए? हु आर यू? मेरा प्रोफेशन करना मेरा फंडामेंटल राइट है अंडर आर्टिकल नाइनटीन का वन का जी क्लॉज। तो यहाँ पे इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है? This is totally void. A B enter into agreement for sale for a few apples by A to B for rupees hundred. Such agreement is by because पांचवे का एग्जैक्ट आंसर बताइए। Few apple, few is certain और अनसर्टेन? आंसर दीजिएगा। फ्यू इज सर्टेन और अनसर्टेन, जल्दी बताइए। फ्यू आप लोगों का सर्टेन है कि अनसर्टेन है? जल्दी बताइए। फ्यू आप लोग का सर्टेन है कि अनसर्टेन है? भाई फ्यू नहीं मालूम कितना, दस के जी, पाँच के जी, दो के जी, एक के जी, कुछ भी हो सकता है। सो इन दैट केस आप बताओ कितना कितना स्कोर आया आप लोग का, कितना कितना स्कोर आया आप लोग का, जल्दी बताइए। कितना कितना स्कोर आया जल्दी बता दीजिए इसका एग्जैक्ट आंसर, कितना कितना स्कोर आया। अब एक पैराग्राफ मेरे तरफ से होमवर्क, लेकिन उस पैराग्राफ में आप लोगों के लिए <laughs> दस क्वेश्चन हैं। Excellent, that's great. अब जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं आप लोगों को क्या करना है आई विल टेल यू। बहुत बढ़िया, excellent, keep it up guys. अब मेरे तरफ से बेटा एक होमवर्क, मेरे तरफ से अगेन क्लास कॉन्ट्रैक्ट का एक होमवर्क, मेरे तरफ से कॉन्ट्रैक्ट का एक होमवर्क आराम से रात में करना, रात में करिएगा। और इस पैराग्राफ में आप देख सकते हैं टोटल दस क्वेश्चन है, one two three four five six seven eight nine ten. इस पैराग्राफ में दस क्वेश्चन है आप लोगों के, दस क्वेश्चन। तो बहुत अच्छे से ये दस क्वेश्चन आप लोग करिएगा। कमेंट बॉक्स पे मैं आंसर चेक करूंगी।
<coughs> समझ में आ गया? मैं आप लोगों का आंसर चेक करूंगी इन द कमेंट बॉक्स, लेकिन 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 ठीक है, बिल्कुल। सो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, अगेन आई एम सेइंग, अगर आप लोगों को कॉन्सेप्ट पांचों सब्जेक्ट्स के पढ़ना है तो आज आप लोग यहाँ पे ये बैच ले सकते हैं। आप देख सकते हो ये बैच कल से शुरू हो रहा है 23 अक्टूबर से। <coughs> इंस्पायर स्पीक, इसका आंसर मैं तुम्हें कमेंट बॉक्स पे लिख दूंगी। कमेंट बॉक्स पे निकिता सिंह करके मैं सारा आंसर लिख दूंगी, you can check your answer. समझ में आ गया? So that's all for today's class. I hope so आप लोगों को क्लास अच्छा लगा होगा। बहुत सारे हम लोगों ने पैराग्राफ किए, लास्ट पैराग्राफ जरूर करिएगा रिलैक्स होके, ठीक है। So thank you so much for attending the session. और जो भी यहाँ पे <clears throat> कैंडिडेट्स हैं, आप लोग इस बैच को ले सकते हैं, क्रैश कोर्स जिनको लेना है, ये आपका क्रैश कोर्स है। और कूपन कोड आप लोग Y three nine one P यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल खुशी, जो कल से आप लोगों का स्प्रिंट 2.0 बैच शुरू हो रहा है, इसमें आप लोगों का रेगुलर क्लास होगा यहाँ पे, ठीक है। Thank you so much for attending the session. Okay, और जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जो भाई अगले साल का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप लोग अगले साल के लिए बेटा ये लॉ का महापैक ले सकते हैं, जिसमें आप लोगों को आज डिस्काउंट है अच्छा खासा, और आप लोगों को इसमें 15 महीने का वैलिडिटी मिलेगा, यानी कि अगले साल का CLAT आप लोगों का कवर हो जाएगा। सो Y three nine one P apply करिए। सिर्फ ये लॉ महापैक आप लोग का 14,800 रुपये का है, ठीक है। तो आई होप सो आप लोग को सेशन अच्छा लगा होगा। ऐसे ही हम लोग सेशन करेंगे, डोंट वरी, जब तक आप लोग का एग्जाम यहाँ पे कंप्लीट ना हो जाए। तब तक के लिए बाय बाय, गुड डे।